Hello dear learners, welcome to Prepp IAS। मेरा नाम है Mayuri Bhagwani एंड आज का ये जो लेक्चर है पूरा सेशन बेस्ड होने वाला है एक चीज़ पे, और ये चीज़ है सबसे ज़्यादा important for all those who are appearing for UPSC prelims. तो हम यहाँ पे आज के इस सेशन में करने क्या वाले हैं? करने ये वाले हैं कि science and tech से रिलेटेड जितने भी पाँच सालों में क्वेश्चंस पूछे गए हैं यूपीएससी के द्वारा in prelims, in civil services examination preliminary stage, वो सभी क्वेश्चंस को हम यहाँ पे एनालाइज करेंगे। और एनालाइज करते हुए ना सिर्फ हम क्वेश्चंस के सही आंसर जानेंगे, हम ये भी समझेंगे कि कौन-कौन सी थीम्स ऐसी हैं, कौन-कौन से टॉपिक्स ऐसे हैं जो बार-बार रिपीट होते हैं, कौन-कौन से ऐसे एरियाज हैं जहां से फ्रीक्वेंटली क्वेश्चंस आ रहे हैं, सो that आप अपनी प्रिपरेशन को प्रॉपरली अलाइन कर सको। तो शुरुआत करेंगे आज के इस सेशन की जिसमें हम प्रीवियस क्वेश्चंस को एनालाइज कर रहे हैं। लास्ट पांच सालों के प्रीवियस क्वेश्चंस को एनालाइज करेंगे, यानी कि 2018 से लेकर 2022 तक के सारे previous questions related to science and tech इस सेशन में हम एनालाइज करने वाले हैं। आपको आएगा काफी ज्यादा मजा क्योंकि आपको काफी सारी चीजें पता चलेंगी, डायरेक्शन भी मिलेगा और कंसेप्चुअल क्लैरिटी भी मिलेगी। ओके, तो शुरुआत करते हैं आज के सेशन की और हम शुरुआत करेंगे बैकवर्ड्स। ओके, तो 2022 से पीछे की तरफ चलेंगे। 2022 का पहला क्वेश्चन जो science and tech से पूछा गया, consider the following: Aarogya Setu, CoWIN, DigiLocker and Diksha. तो देखो, आप देखोगे 2021, 2022 ये दो साल ऐसे हैं, मेजरली ये दो साल ऐसे हैं जब कोविड से रिलेटेड कई सारे क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे यूपीएससी प्रीलिम्स में। अभी तो ये शुरुआत है, आगे देखना कितने सारे क्वेश्चन आपको कोविड से मिलते जुलते कोविड के आसपास के देखने को मिलेंगे। ओके, तो देखते हैं, चलो अम, ये बेसिकली क्यों बता रही हूँ क्योंकि देखो science and tech में आप जो स्टैटिक पढ़ते हो वो तो पढ़ना ही है, लेकिन साथ में करंट अफेयर्स का बहुत मेजर रोल होता है science and tech में। ओके, तो इसको जरूर कवर करना, इसको मिस आउट बिल्कुल मत करना। ऑलराइट, तो क्वेश्चन है, ये चार ऐप्स के बारे में दिया हुआ है, Aarogya Setu, CoWIN, DigiLocker and Diksha. पूछा गया है which of the above are built on the top of open source digital platforms. तो यहाँ पे ओपन सोर्स डिजिटल प्लेटफॉर्म्स के ऊपर कौन-कौन सी ऐप्स को बनाया गया है। अब अगर आपको ये क्वेश्चन को आंसर करना है, आपको पता होना चाहिए कि ओपन सोर्स डिजिटल प्लेटफॉर्म्स होते कौन से हैं। देखो, कुछ डिजिटल प्लेटफॉर्म्स ऐसे होते हैं कि जिसने उस उन उन प्लेटफॉर्म्स को बनाया है सिर्फ वही उसको एक्सेस कर सकता है, वही उसमें अपनी डिटेल्स मॉडिफाई कर सकता है, वही जो है उसको ऑपरेशनलाइज कर सकता है उस ऐप को। वो होते हैं closed source digital platforms. Open source digital platform वो होते हैं जिसमें जो बनाने वाला है, जो यहाँ पे जिसने प्रोड्यूस किया है उस ऐप को, उस प्लेटफॉर्म को, उसमें कोई भी चेंजेस, कोई भी एक्सेस करना, उसमें कुछ भी मॉडिफाई करना दूसरे यूजर्स भी कर सकते हैं, उसको बोलते हैं ओपन सोर्स डिजिटल प्लेटफॉर्म। तो जरा डिटेल में समझो, क्लोज्ड सोर्स सॉफ्टवेयर क्या होता है।
ये वो सोर्स कोड होता है that the that only the person, team और organisation who created it and maintains exclusive control over it. तो कोई ऐसी ऐप जिसको मान लो मैंने बनाया, तो उसमें जो भी चेंजेस है सिर्फ मैं कर सकती हूँ, जो भी उसमें इन्फॉर्मेशन डालनी है सिर्फ मैं डाल सकती हूँ। फॉर एग्जाम्पल जैसे मान लो हमारी Prepp IAS की वेबसाइट है, ओके, तो Prepp IAS की वेबसाइट पे जो भी चेंजेस करने हैं हमारी ऑर्गेनाइजेशन करेगी, ओके, हमारी ऑर्गेनाइजेशन उस पर करंट अफेयर्स डालेगी, उस पर क्विजेस डालेगी, तो ये हमारे पास एक्सक्लूसिव कंट्रोल है, ओके। अगर हम इस पे कोई ऐसी ऐप बनाएँ जिसपे सभी लोग कुछ ना कुछ डाटा डाल सकते हैं, वो फिर हो जाता है ओपन सोर्स। तो क्लोज्ड सोर्स कौन सा होता है, जिसमें जिसने उसको मैन्युफैक्चर किया, जिसने उसको बनाया है, उसी के पास फुल कंट्रोल, एक्सक्लूसिव कंट्रोल है उसका, ओके। तो open source software is the software with source code that anyone can inspect, modify and enhance. तो यहाँ पे कोई भी उसको इंस्पेक्ट कर सकता है, मॉडिफाई और इनहांस कर सकता है उस पर्टिकुलर सॉफ्टवेयर को, उसको बोलते हैं ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर। तो जो भी हम यहाँ पे देख रहे हैं ना, आधार का, जीएसटीएन का, डिजी लॉकर का, ये सारे के सारे ओपन सोर्स डिजिटल प्लेटफॉर्म्स हैं। तो आरोग्य सेतु आपने देखा होगा ऐप, उसमें आप देख पाते हो कि कहाँ पे, अ, क्या इन्फॉर्मेशन, बेसिकली आरोग्य सेतु हम स्टार्टिंग में यूज कर रहे थे ना कि कहाँ पे वैक्सीनेशन सेंटर्स हैं, कहाँ पे आपका अगर आपने वैक्सीन लगवा ली है तो आपका जो सर्टिफिकेट है वो आप यहाँ से आप, अ, अक्वायर कर सकते थे। तो आरोग्य सेतु ऐप सभी लोग यूज कर रहे थे, कोविन सभी लोग यूज कर रहे थे, डिजी लॉकर में बेसिकली आप अपने डॉक्यूमेंट स्टोर कर सकते हो। तो ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की ऐप है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का पोर्टल है और इस पर आप अपनी इन्फॉर्मेशन स्टोर कर सकते हो। Diksha is related to teachers and learners, okay. तो ये चारों के चारों जो है ये ओपन सोर्स डिजिटल प्लेटफॉर्म्स पे बनाए गए हैं। तो यहाँ पे इसका आंसर होगा डी। आई होप यहाँ पे कंसेप्ट भी आपके क्लियर होते जा रहे हैं, okay, that is very very important. And मैं फिर से कहूंगी प्लीज करंट अफेयर्स को मिस आउट मत करना in science and tech, okay. बढ़ते हैं आगे। तो नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है दैट इज वेब 3.0। तो वेब 3.0 के बारे में क्वेश्चन है, तीनों स्टेटमेंट्स पढ़ते हैं। Web 3.0 technology enables people to control their own data. दूसरा स्टेटमेंट बोलता है वेब 3.0 वर्ल्ड जो है there can be blockchain based social networks. And third statement says web 3.0 is operated by users collectively rather than the corporation. तो बेसिकली वेब 3.0 की बात हो रही है, जैसे आपने सुना होगा ना वर्ल्ड वाइड वेब के बारे में, इसमें हम धीरे-धीरे करके आगे बढ़ रहे हैं, इवोल्यूशन हो रहा है, हो रहा है। और अभी हम वेब 3.0 की बात करें, बहुत न्यूज में रहा है पूरे साल में, 2021-22 में बहुत न्यूज में रहा है, इसलिए क्वेश्चन भी है। तो वेब 3.0 के बारे में पहले जानते हैं, फिर आएंगे क्वेश्चन के ऊपर, ओके। तो देखो वेब 3.0 है क्या, इसे कहा जा रहा है ये इंटरनेट का थर्ड वर्जन है, ठीक है, तभी 3.0 लगाया ना, तो ये थर्ड वर्जन है। सिंपलिस्टिकली देखोगे तो it is internet on blockchain. I hope कि आप लोगों को ब्लॉकचेन के बारे में कुछ ना कुछ अंदाजा हो। ब्लॉकचेन क्या होता है, देखो ब्लॉकचेन का मतलब सिंपल सा क्या होता है, ब्लॉकचेन एक टेक्नोलॉजी है जिसमें डाटा स्टोर किया जाता है। एक तरह से ऐसे समझ सकते हो डाटा स्टोरेज की एक टेक्नोलॉजी है।
जो कि इस तरह से पैकेट्स के फॉर्म में, ब्लॉक्स के फॉर्म में डाटा को स्टोर करती है, और ये डाटा जो है एक चेन बनाता है अपनी, इसीलिए इसको ब्लॉकचेन कहते हैं। लेकिन इस चेन का कोई एक शुरुआत या कोई एक एंड नहीं होता, ये आपस में पूरा नेटवर्क बना हुआ है इस तरह से। ओके, ये बहुत सारे ब्लॉक्स जो हैं डाटा के कनेक्टेड हैं आपस में। और इसमें क्या होता है ना, इस ब्लॉकचेन की एक खासियत ये है कि इसमें कोई भी एक कंट्रोल करने वाला नहीं होता। ब्लॉकचेन जो है, सबसे पहली चीज आपको ब्लॉकचेन के बारे में पता होना चाहिए कि ये डिसेंट्रलाइज्ड टेक्नोलॉजी है, इसके ऊपर कोई भी एक अथॉरिटी नहीं होती, ठीक है। Blockchain is a decentralised technology जिसके ऊपर बहुत सारी अथॉरिटीज, बहुत सारे लोग इसको यूज करते हुए हो सकते हैं। तो ब्लॉकचेन के ऊपर इंटरनेट जो है दैट इज वेब 3.0, मतलब कि वेब 3.0 यूज करेगा ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी को, जिसका कोई एक ऑथराइजर नहीं है, उसको अलग-अलग यूजर्स यूज कर सकते हैं, अपने हिसाब से ऑपरेशनलाइज कर सकते हैं। तो मेन आइडिया है डिसेंट्रलाइज्ड ओनरशिप का, यानी कि इस पूरे डाटा पैकेट में, इस पूरे ब्लॉकचेन में, मान लो ये डाटा में मैंने कोई भी मॉडिफिकेशन किया तो ये मॉडिफिकेशन सभी को दिखेगा, ठीक है, ये मॉडिफिकेशन सभी को दिखेगा, लेकिन ये पता नहीं चलेगा कि मॉडिफिकेशन किसने किया। मान लो इस पर्सन, किसी एक्स पर्सन ने इस डाटा ब्लॉक में मॉडिफिकेशन किया तो मॉडिफिकेशन सबको दिखेगा लेकिन पता नहीं चलेगा किसने किया। तो मॉडिफिकेशन सभी लोग कर पा रहे हैं, मतलब डिसेंट्रलाइज हो गया ये, डिसेंट्रलाइज्ड ओनरशिप, डिसेंट्रलाइज्ड अथॉरिटी हो गई। And it requires complete overhaul in regulatory thinking. बहुत ज़्यादा रेगुलेशन की ज़रूरत पड़ेगी क्योंकि अब क्या हो गया, एक इंसान के पास में अथॉरिटी नहीं है, सभी को अथॉरिटी मिल गई है, तो ऐसे में रेगुलेशन की भी ज़रूरत ज़्यादा पड़ने वाली है। इसके साथ में ग्लोबल रिस्क जो है, ग्लोबल राइज जो है क्रिप्टो करेंसीज का, नॉन फंजिबल टोकन्स का, इसके कारण वेब 3.0 न्यूज़ में है। आप लोगों ने क्रिप्टो करेंसीज के बारे में सुना होगा, क्रिप्टो करेंसीज भी ब्लॉकचेन के ऊपर काम करती हैं, बेसिकली डिजिटल वर्चुअल करेंसीज हैं जिनके पीछे कोई बैकिंग नहीं है, लेकिन ये क्रिप्टो करेंसी काम करती है ब्लॉकचेन के ऊपर। एक नई टेक्नोलॉजी आ रही है एनएफटी, जिसको बोलते हैं non fungible token. Non fungible token मतलब मान लो मेरा कोई एक असेट है, फॉर एग्जांपल ये वीडियो हम बना रहे हैं, ये वीडियो Prepp IAS की प्रॉपर्टी है, ओके, इसको हम टोकन के फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं, नॉन फंजिबल टोकन के फॉर्म में, और इसका ट्रांजैक्शन किया जा सकता है ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के ऊपर। तो ब्लॉकचेन इसीलिए न्यूज में है। और आप देखोगे अगर आप science and tech के करंट अफेयर्स को फॉलो कर रहे हो तो आपने देखा होगा कि ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का यूज बहुत सारी जगह पे अब होने लगा है। शुरुआत जब हुई थी इसकी तब सिर्फ क्रिप्टो करेंसी में यूज होता था। अभी देखो धीरे धीरे हम पीछे जाएंगे ना 2018 के क्वेश्चंस की तरफ, तो वहां पे ऐसे ऐसे क्वेश्चंस पूछे हुए हैं कि आप सोचोगे कि ये क्या क्वेश्चन है। जैसे आपसे मैच द पेयर करने को बोला है और एक साइड लिखा है ब्लॉकचेन, दूसरी साइड लिखा है क्रिप्टो करेंसी, तो समझ पा रहे हो कि crypto currency is related to blockchain, ये ऑप्शन सही है, पेयर सही है। तो इस तरह के क्वेश्चंस भी है। तो आप जो भी पढ़ रहे हो ना आज, वो चीज आपको बहुत आगे तक ध्यान, आपको बहुत आगे तक फायदा देने वाली है, ये बेसिकली बताना चाह रही हूँ। तो क्रिप्टो करेंसीज, एनएफटी आज की डेट में बहुत न्यूज़ में है, इसीलिए ब्लॉकचेन भी न्यूज़ में है और इसीलिए वेब 3.0 की बात हो रही है। तो web 3.0 is the next version of internet where services will run on blockchain. It is a decentralized internet. I hope you understand what is decentralized internet, and it runs on a public blockchain. ये पब्लिक ब्लॉकचेन पे काम करेगा जिसपे कि क्रिप्टो करेंसी ट्रांजैक्शंस भी होते हैं। ओके, तो देखो अगर इस क्वेश्चन पे आए हम तो इसका मतलब पॉइंट वन जो है, statement one, web 3.0 technology enables people to control their own data, this is a correct statement. हर कोई अपना डाटा खुद से कंट्रोल कर सकता है। दूसरा स्टेटमेंट भी सही है कि वेब 3.0 ब्लॉकचेन के ऊपर काम करता है। और तीसरा स्टेटमेंट भी सही है कि कोई एक कॉर्पोरेशन इसको होल्ड नहीं करती, कोई एक कॉर्पोरेशन ऑपरेट नहीं करती इस वेब 3.0 को, सभी यूजर्स मिलके इसको ऑपरेट करते हैं। तो इसका सही आंसर होगा डी 1, 2 एंड 3। ओके, बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। With reference to SaaS, SaaS क्या software as a service, consider the following statement. तो सॉफ्टवेयर एज अ सर्विस के बारे में बात हो रही है। देखो भाई यहाँ पे तीन स्टेटमेंट आपको दी हुई हैं। कौन सी तीन स्टेटमेंट है? पहली स्टेटमेंट बोल रही है SaaS buyers can customize their user interface and can, uh, con-, and can change the data fields. Okay, तो जो SaaS, SaaS क्या है basically software as a service. अब इसका मतलब क्या है समझो इस चीज को। देखो SaaS का मतलब ये है, सॉफ्टवेयर एज अ सर्विस का मतलब क्या है, कुछ चीजें आपने देखी होगी। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको बताती हूँ, जीमेल, जीमेल आपने कभी ना कभी यूज किया होगा, ठीक है, गूगल का ईमेल सर्विस है। जीमेल का एक आती है ऐप जिसको आप इंस्टॉल करके उसके थ्रू जीमेल एक्सेस कर सकते हो, लेकिन मान लो आपके पास ऐप नहीं है तो आप इंटरनेट के थ्रू भी जीमेल को एक्सेस कर सकते हो। सेम चीज फेसबुक के साथ भी होती है। अगर फेसबुक आपके फोन में अलग से इंस्टॉल्ड नहीं है एप्लीकेशन तो आप उसको एज अ सॉफ्टवेयर गूगल पे जाके उसको सर्च करोगे, आप उसको यूज कर सकते हो। तो basically software as a service क्या बोलता है, ये एक सॉफ्टवेयर लाइसेंसिंग मॉडल है जिसमें बेसिकली अगर आपको कोई भी एक्सटर्नल सर्वर को यूज करना है तो आपको वहां पे सॉफ्टवेयर को एक्सेस देना पड़ता है। तो बेसिकली होता क्या है, देखो सॉफ्टवेयर एज अ सर्विस में क्या होता है, जैसे आप समझे ना जीमेल में क्या होता है, वैसे सेम चीज होती है यहाँ पे। तो basically software as a service is a software licensing model. Okay, software licensing model है जो कि आपको एक्सेस देता है किसी सॉफ्टवेयर का ऑन अ सब्सक्रिप्शन बेसिस, कि आप एक्सटर्नल सर्वर्स को यूज कर सकते हो उस पर्टिकुलर सॉफ्टवेयर को एक्सेस करने के लिए। तो today web based software is flexible, काफी सॉफ्टवेयर बेस्ड एप्लीकेशन आ गई हैं और ये इंडिविजुअल और बिजनेसेस के लिए भी यूज हो रही हैं। अब जैसे देखो आउटलुक हो गया, हॉटमेल हो गया, याहू मेल हो गया, ये सब सास के फॉर्म हैं। कैसे? क्योंकि इनके साथ देखो क्या होता है, with these services a user log in to the account over the internet often from a web browser. The email software is located on the service providers network and your messages are stored as well as. Okay, तो मतलब होता क्या है देखो समझो, अगर मान लो जीमेल को मैं अपने फोन के थ्रू एक्सेस कर रही हूँ तो वो तो अलग बात है, ठीक है, ऐप के थ्रू मैंने एक्सेस किया। लेकिन अगर जीमेल मेरे पास ऐप के फॉर्म में नहीं है, एप्लीकेशन नहीं है जीमेल की, उसको मैं गूगल पे या कोई भी सर्च इंजन पे सर्च करती हूँ जीमेल और वहां से मैं अपनी ईमेल आईडी डालती हूँ, मुझे अपने सारे मैसेजेस, सारा डाटा मिल जाता है।
That is service as a software as a service. Okay, तो इस पूरे सिस्टम को सॉफ्टवेयर एज अ सर्विस कहते हैं। सॉफ्टवेयर लाइसेंसिंग मॉडल है कि अगर आपको कोई, जैसे मान लो जीमेल की बात करें, जीमेल के सर्वर, सर्वर्स को एक्सेस करना है तो आप उसको किसी भी सर्च इंजन के थ्रू सर्च कर पा रहे हो, एक्सेस कर पा रहे हो, that is software as a service. Okay, तो देखो पहला स्टेटमेंट है SaaS buyers can customize the user interface and can change the data fields. दूसरा है SaaS users can access their data through their mobile devices. And तीसरा है Outlook, Hotmail and Yahoo Mail are the forms of SaaS. Okay, तो ये तीन स्टेटमेंट हैं। तीनों स्टेटमेंट देख के आपको ये समझ में आना चाहिए कि ये तीनों स्टेटमेंट सही हैं। क्यों? देखो सॉफ्टवेयर एज अ सर्विस में क्या होता है, जो बायर होता है वो यूजर इंटरफेस चेंज कर सकता है, डाटा फील्ड्स चेंज कर सकता है। सास यूजर जो है वो अपने डाटा को एक्सेस कर सकता है, मोबाइल हो कि मोबाइल ना हो, दोनों के थ्रू। और ये तीनों एग्जाम्पल हैं सास के, ठीक है। तो यहाँ पे वन टू थ्री तीनों सही होंगे। ओके, अच्छा सास के बारे में एक और चीज, सॉफ्टवेयर एज अ सर्विस को ऑन डिमांड सॉफ्टवेयर भी कहा जाता है, क्योंकि आपको जब डिमांड हो रही है तभी आप उस सॉफ्टवेयर पे जा रहे हो, अदरवाइज नहीं जा रहे हो। ओके, बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Next question is related to fractional orbital bombardment system. Now ये क्या है? Which one of the following statement best reflects the fractional orbital bombardment system often talked about in media? तो चार स्टेटमेंट हैं। A hypersonic missile is launched into space to counter the asteroid approaching the Earth and explode it in space. दूसरा है the spacecraft lands on another planet after making server, uh, several orbital motions. तीसरा है a missile is put in stable orbit around the Earth and deorbit over the target on Earth. And चौथा है a spacecraft moves along the comet with the same surface speed and places a probe on its surface. तो यहाँ चार ऑप्शन आपसे दिए गए हैं। नाम समझो कि टर्म क्या है, फ्रैक्शनल ऑर्बिटल बम्बार्डमेंट सिस्टम। तो बेसिकली बम्बार्डमेंट का मतलब है कि कोई ना कोई चीज को तो यहाँ पे बम्बार्ड किया जाएगा, अटैक किया जाएगा। तो अटैक करने के लिए कोई टारगेट आपके पास होना चाहिए। वैसे ये फॉस, फॉस जो है, ये फॉब्स सिस्टम जो था, ये न्यूज में क्यों था? ये न्यूज में इसीलिए था क्योंकि चाइना के ऊपर ये, अ, क्लेम किया जा रहा था, चाइना ने ये फॉब्स सिस्टम डेवलप कर लिया है। ओके, तो ये FOBS fractional orbital bombardment system है क्या? ये एक वॉरहेड डिलीवरी सिस्टम है। जैसे मैंने बोला ना बम्बार्डमेंट वर्ड आ गया तो उसका मतलब क्या कि आप किसी पे अटैक करने जा रहे हो, यानी कि वेपन डिलीवर करने जा रहे हो कहीं, तो, तो weapon delivery warhead delivery system है which uses a low earth orbit towards a target destination. तो बेस-, बेसिकली होता क्या है कि कोई भी जो, अ, फ्रैक्शनल ऑर्बिटल बम्बार्डमेंट सिस्टम है उसको पहले ऑर्बिट में डाला जाएगा, लो अर्थ ऑर्बिट से अब वो किसी भी टारगेट के ऊपर अपना निशाना लगाएगा, ठीक है। तो अगर वो रि-, अ, टारगेट तक रीच करे उससे पहले वो डी ऑर्बिट हो जाता है और खुद उसका इंजन जो है वो बर्न हो जाता है through a retrograde engine burn. Okay, तो फ्लाइट पाथ जो है वॉरहेड की from the system does not reveal the target location till the payload hits the destination. मतलब होता यूँ है कि सब गुपचुप तरीके से हो रहा है, किसी को समझ नहीं आ रहा कि ये जो वेपन आया, ये जो वॉरहेड आया, ये आया कहाँ से, और अगर ये वॉरहेड जा रहा है तो ये जा कहाँ रहा होगा, ये पता नहीं चलता। तो ये फॉब्स सिस्टम क्या है, फ्रैक्शनल ऑर्बिटल बम्बार्डमेंट सिस्टम, यानी कि पहले आपने अपना जो सिस्टम है उसको पहले लोअर अर्थ ऑर्बिट में भेज दिया, अब लो अर्थ ऑर्बिट से आप टारगेट कर रहे हो अपने, जैसे मान लो इसको समझते हैं ऐसे कि मान लो ये आपका सरफेस है, सरफेस से आपका ये जो फॉब्स सिस्टम है इसको आपने लो अर्थ ऑर्बिट पे भेज दिया, ठीक है, ये लो अर्थ ऑर्बिट पे पहुंच गया। अब यहाँ से ये टारगेट कर रहा है, इसका टारगेट मान लो ये है, तो इसने यहाँ से टारगेट किया, टारगेट करने के बाद यहाँ से जब ये टारगेट निकल चुका है, वॉरहेड निकल चुका है, वॉरहेड डिलीवरी की तरफ निकल चुका है, उसके बाद ये जो, अ, फॉब्स सिस्टम लो अर्थ ऑर्बिट में है ये डी ऑर्बिट हो जाता है, ठीक है। तो इससे क्या होता है कि टारगेट का टारगेट भी यहाँ पे हमने अटैक कर दिया और वो जो जिसने अटैक किया वो भी नहीं पता चल रहा कहाँ है। तो बेसिकली इसका सही आंसर क्या होगा, इसका सही आंसर है C. It is basically a missile which is put into a stable orbit. पहले इसको ऑर्बिट में डाला जाएगा और फिर जैसे ही ये टारगेट कर देता है अर्थ पे, उसके बाद इसको डी ऑर्बिट कर दिया जाएगा, मतलब ऑर्बिट में से हटा दिया जाएगा। ओके, देन देखते हैं next question, question number five, which is a easier question. Okay, बाकियों से कंपैरिजन में ईजी है ये। Uh, which of the following in, is, uh, basically the context in which the terms qubit is mentioned? तो क्यूबिट किससे रिलेटेड है, क्वेश्चन ये है। क्यूबिट क्लाउड सर्विस से रिलेटेड है, क्वांटम कंप्यूटिंग से रिलेटेड है, विजिबल लाइट कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी या वायरलेस कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी। ना देखो, आपने बिट्स के बारे में सुना होगा, ठीक है, बिट्स कहाँ यूज होती है, कंप्यूटर्स में यूज होती है। ओके, बिट्स बाइनरी सिस्टम के बारे में सुना होगा, है ना, जीरो एंड वन के बारे में सुना होगा जो ट्रेडिशनल कंप्यूटर होते हैं उसमें। क्यूबिट क्या होती है, क्यूबिट भी बिट्स के जैसे ही यूनिट्स होती हैं, लेकिन इसको यूज करते हैं हम क्वांटम कंप्यूटर्स में। ओके, तो क्यूबिट्स बेसिकली एक ऐसी स्टेज को दर्शाती है क्वांटम कंप्यूटर्स में जहां पे जीरो एंड वन साथ में साइमल्टेनियसली अकर कर सकते हैं। तो this basically qubit is related to quantum computing. Quantum computing में जो भी कंप्यूटेशन होता है वो क्यूबिट्स में होता है और इसमें जीरो और वन, जैसे जीरो और वन आप देखते हो ना कि जो आपका ट्रेडिशनल कंप्यूटर होता है वो बाइनरी सिस्टम पे चलता है कि भाई जो आउटपुट है वो जीरो हो सकता है या वन हो सकता है, ऑन हो सकता है या ऑफ हो सकता है, इस तरह की बात हम करते हैं। लेकिन क्वांटम कंप्यूटिंग इससे आगे की बात करता है, एडवांस बात करता है, बोलता है जीरो एंड वन आपस में अलग अलग स्टेजेस हो सकती हैं, लेकिन एक स्टेज ऐसी भी हो सकती है जहां जीरो एंड वन साथ में अकर करें, ये भी हो सकता है। ओके, तो basically classical computing and quantum computing में यही डिफरेंस है। इसके अलावा पावर देखो एक्सपोनेंशियली इंक्रीज होती है, जैसे जैसे आप क्यूबिट्स बढ़ाते हो वैसे वैसे पावर भी एक्सपोनेंशियली इंक्रीज होती है, ठीक है, जबकि क्लासिकल कंप्यूटिंग में ये धीरे धीरे करके लीनियर तरीके से बेसिकली इंक्रीज होती है। क्वांटम कंप्यूटर्स में हाई एरर रेट्स होते हैं क्योंकि इनको बहुत अल्ट्रासाउंड फैसिलिटी में, अल्ट्रा कोल्ड फैसिलिटी में रखना पड़ता है, जरा सा भी इनकी जो कंडीशन है उसमें छेड़छाड़ हुई तो यहाँ पे एरर्स आने लग जाते हैं। क्लासिकल कंप्यूटर्स में ऐसा नहीं होता। और क्वांटम कंप्यूटर्स को आप यूज करते हो for a higher kind of task, ठीक है, जैसे कि डाटा ऑप्टिमाइजेशन हो गया, ऑप्टिमाइजेशन प्रॉब्लम हो गए, डाटा एनालिसिस हो गया, सिमुलेशन हो गया, इन सब के लिए। जबकि क्लासिकल कंप्यूटर्स को तो हम हर रोज डेली बेसिस पे यूज करते ही हैं। ओके, तो इसका आंसर आई होप समझ में आया, बी है इसका आंसर। देन देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, consider the following communication technology. तीन टेक्नोलॉजीज की बात की है कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजीज की। क्लोज्ड सर्किट टेलीविजन जिसको आप सीसीटीवी के नाम से भी जानते हो, रेडियो फ्रीक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन जिसको आरएफआईडी के नाम से भी जानते हो, and wireless local area network जिसको डब्ल्यू लैन के नाम से आप जानते हो। तो सीसीटीवी, R F I D और डब्ल्यू लैन, इन सबको तीनों को आपने कभी ना कभी लाइफ में यूज किया होगा या यूज करते हुए लोगों को देखा होगा। देखो भाई ऐसा है, सीसीटीवी आप क्यों यूज करते हो? सीसीटीवी बेसिकली आपके रूम में कोई कैमरा लगा है, आप उसके वहां पे उस रूम में क्या-क्या चल रहा है उसको आप एक्सेस कर सकते हो। तो क्या ऐसा कर सकते हो क्या कि यहाँ कैमरा लगा के तीन चार हजार किलोमीटर दूर जाके इसको एक्सेस करो? नहीं, ओके। दूसरा है R F I D. R F I D भी क्या होता है, सीधा लाइन ऑफ साइट चाहिए होती है इसमें भी, ओके, लाइन ऑफ साइट। जैसे आपने देखा होगा आजकल टोल नाके जितने भी होते हैं ना, टोल नाके, ठीक है, वहां पे जो टैक्सेस कटते हैं, टोल टैक्स कटता है, उसमें आपको कैश देना अलाउड नहीं होता है। आपका टोल टैक्स जो है अब से आर एफ आई डी के थ्रू, जो रेडियो फ्रीक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन है उसके थ्रू कट जाता है। मतलब मान लो ये आपकी कार है, कार के कॉर्नर में आपने इस तरह से एक आर एफ आई डी अपना स्कैनर लगा हुआ है, जैसे ही टोल टैक्स, टोल नाके पे आप गए वहां पे ये आर एफ आई डी स्कैन हो जाता है और तुरंत आपके अकाउंट में से पैसे कट जाते हैं। तो ये क्या हो रहा है, ये शॉर्ट रेंज कम्युनिकेशन हुआ ना। इसके अलावा डब्ल्यू लैन वायरलेस जो लोकल एरिया नेटवर्क है, ये भी एक तरह का वाईफाई है, लेकिन ये भी बहुत दूर तक नहीं जाता, ओके। तो ये तीनों के तीनों शॉर्ट रेंज डिवाइसेज हैं, रेडियो डिवाइसेज हैं जो कि कम रिस्क ऑफ इंटरफेरेंस प्रोवाइड करते हैं और इनमें आपको ट्रांसमिटेड पावर देनी पड़ती है, अलग से पावर देनी पड़ती है, इसलिए ये शॉर्ट रेंज तक में ही काम करते हैं। तो इसका सही आंसर होगा वन टू थ्री। अब देखो यहाँ पे शॉर्ट रेंज डिवाइसेस के बारे में बात की है, देखना है इसके बारे में और क्वेश्चन आएंगे आगे, शॉर्ट रेंज है कि लॉन्ग रेंज डिवाइस है, ओके। बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है बायोफिल्म्स के बारे में। Consider the following statement. Biofilms can form on medical implants with human tissues. Biofilms can form on food and food processing surfaces and biofilms can exhibit antibiotic resistance. अब देखो एक चीज समझना, मान लो आपको कुछ नहीं पता बायोफिल्म्स के बारे में, कुछ नहीं पता, तो आपको मैं दे रही हूँ एक टिप। टिप ये है कि साइंस एंड टेक जो है, साइंस देखो, साइंस का कोई और या छोर है क्या, साइंस का कोई लिमिट्स है क्या? आपको मैं बोलूं कि भाई ये पेन, ये पेन से आप ब्लू कलर से ही लिख सकते हो, रेड कलर से नहीं लिख सकते, तो क्या ऐसा हो सकता है? ये तो डिजिटल पेन है, क्यों नहीं लिख सकते? मैं कहने का मतलब ये कि साइंस एंड टेक ने इतनी तरक्की कर दी कि आप ये नहीं बोल सकते कि ये चीज़ तो हो ही नहीं सकती, हर चीज़ पॉसिबल है, संभव सब कुछ है। और यहाँ पे आप देखोगे तीनों टर्म्स, तीनों सेंटेंसेस में वर्ड जो यूज हो रहा है that is can, can and can. मतलब बायोफिल्म्स ये कर सकती है, बायोफिल्म्स वो कर सकती हैं, बायोफिल्म्स ऐसा कर सकती हैं, वैसा कर सकती हैं एंड सो ऑन। जब तक स्टेटमेंट बहुत एक्सट्रीम नहीं है तब तक आपको ये समझ में आना चाहिए कि साइंस एंड टेक में अगर मान लो कोई आइडिया नहीं, कोई नॉलेज नहीं है, तो ऐसे में कॉमन सेंस लगाओ कि साइंस एंड टेक का दायरा बहुत बड़ा होता है और संभवता जो है, पॉसिबिलिटी जो है हर चीज की होती है। और ये जो कैन वर्ड आ रहा है ना, उससे सारी चीजें यहाँ पे पॉसिबल दिख रही हैं। तो अगर आपको कुछ नहीं पता है तो आप तीनों स्टेटमेंट्स को यहाँ सही लगा सकते हो, ओके। अब मैं बताती हूँ बायोफिल्म्स हैं क्या। तो देखो बायोफिल्म्स क्या होती हैं, पहले इसके बारे में बात करते हैं। Biofilms are the collective of collection of one or more types of microorganism that can grow on many different surfaces. तो आप बेसिकली देखते हो कोई भी सरफेस है, सरफेस के ऊपर कुछ माइक्रो ऑर्गेनिज्म की एक परत सी छा जाना, दैट इज बायोफिल्म। यानी कि जो ये माइक्रोबायोलॉजी के जो बेसिकली छोटे छोटे ऑर्गेनिज्म है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म, उनकी एक फिल्म बन जाना, दैट इज बायोफिल्म। ओके, तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म की जो ये बायोफिल्म्स है इसमें बैक्टीरिया, फंजाई, प्रोटिस्ट ये सब इन्वॉल्व हो सकते हैं। ओके, और ये जो बायोफिल्म होती हैं ये यूबिक्विशियस होती हैं, यानी कि ऑलमोस्ट हर सरफेस पे आपको देखने को मिलेगी ये बायोफिल्म। आप कई बार देखते हो पानी को अगर आप बहुत टाइम तक रख दोगे ना, ऐसा नहीं कि पानी खराब हुआ है, लेकिन उसके ऊपर आपको एक हल्की सी परत देखने को मिलती है, ठीक है, that is basically a kind of biofilm only. तो आप कोई भी चीज हो उसके ऊपर आपको कुछ टाइम में एक परत सी देखने को मिलती है, वो क्या है? वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म ने एक परत परत बनाई है, लेयर बनाई है, उसको बायोफिल्म कह रहे हैं। तो बायोफिल्म्स यूबिक्विशियस होती हैं, यानी कि हर जगह हर सरफेस पे आपको मिल सकती हैं। तो वाटर पाइप्स हो गए, लिविंग टिश्यू हो गए, टूथ सरफेस, इनफैक्ट लोगों के दांतों पे भी बायोफिल्म्स जनरेट हो जाती है। आप देखते हो ना, आप अपने दांतों को साफ कराने जाते हो, ठीक है, आपको कहा जाता है डॉक्टर के द्वारा या डेंटिस्ट के द्वारा कि रोज ब्रश किया करो। क्यों? क्योंकि आपके जो टीथ हैं उनके ऊपर भी एक बायोफिल्म जमा हो रही है, जो बैक्टीरियाज हो गए, जो भी आपके यहाँ पे माइक्रो ऑर्गेनिज्म मुंह में है, वो सारे एक फिल्म जमा कर रहे हैं। ओके, इसीलिए आप देखते हो कई सारे लोगों के दांत जो है वो येलो हो जाते हैं, पेल हो जाते हैं। Why? Because that is a biofilm. Okay, तो आप इसीलिए बार बार थोड़े थोड़े टाइम में डेंटिस्ट के पास जाते हो for the cleaning of your teeth. Okay, तो दैट इज द थिंग। तो यहाँ पे मेडिकल डिवाइसेस के ऊपर भी जम जाती है, डेंटल इम्प्लांट्स के ऊपर भी ये चीज परत सी जम जाती है। तो इसमें बेसिकली पहला जो यहाँ पे देखो, पहला स्टेटमेंट इसका मतलब सही हो जाता है, ठीक है। और मैंने बताया बायोफिल्म हर चीज के ऊपर हो सकती है, तो फूड प्रोसेसिंग सर्विसेज पे फूड के ऊपर भी जम सकती है। ओके, और तीसरा एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस भी इसका है, बिल्कुल सही है। तो इसका तीनों का तीनों जो स्टेटमेंट हैं वो सही हो जाते हैं यहाँ पे, ठीक है, कोई भी स्टेटमेंट गलत नहीं है। और जनरल नॉलेज से भी आप समझ सकते हो, जो आपका कॉमन सेंस है उससे भी समझ सकते हो कि तीनों स्टेटमेंट सही हैं। तो बेसिकली एक सेल्मोनेला एंटेरिका ये एक आती है, एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म होता है जो कि फूड पाइपलाइन के ऊपर बायोफिल्म्स बना देता है। ओके, और बैक्टीरियल बायोफिल्म्स जो होती है ना उसमें देखने को मिलता है कि एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट होती हैं। मतलब ऐसा नहीं कि आपने एंटीबायोटिक ले लिया तो खत्म हो गई वो बायोफिल्म, उसके बाद भी वो काम करती रहती है, ठीक है। तो डिसइंफेक्टेड केमिकल्स हो गए या एंटीबायोटिक्स हो गए, उसको लेकर टॉलरेंट होती है, उसका कोई असर नहीं पड़ता इन बायोफिल्म्स से। ओके, बढ़ते हैं आगे। Consider the following statement with respect to probiotics. Probiotics से रिलेटेड क्वेश्चन है। तो देखो आप देख रहे होगे बायोलॉजी से रिलेटेड काफी क्वेश्चन आ रहे हैं, तो अगर आप science and tech तैयार कर रहे हो तो इसमें बायोलॉजी पे थोड़ा स्पेशल ध्यान देना। ओके, प्रोबायोटिक्स के बारे में क्वेश्चन है, समझते हैं प्रोबायोटिक्स होते क्या हैं। Probiotic biotics are live micro organisms. Okay, ये वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं, ये वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म या वो बैक्टीरिया होते हैं जो आपकी बॉडी के लिए अच्छे हैं, ठीक है। जैसे हम यूजुअली बैक्टीरिया के बारे में बात करते हैं तो हमारे दिमाग में एक नेगेटिव इमेज बनती है, लेकिन कई सारे बैक्टीरिया या कई सारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म ऐसे होते हैं जो हमारी बॉडी के लिए अच्छे होते हैं, ठीक है, और ये हमको हेल्थ बेनिफिट्स देते हैं जब हम इनको कंज्यूम करेंगे तो। तो बेसिकली योगर्ट जो होता है, दही बोलते हैं ना, दही खाना चाहिए। क्यों? क्योंकि दही में ऐसे बैक्टीरियाज होते हैं जो हमारे लिए बहुत हेल्पफुल होते हैं, बहुत हेल्दी होते हैं हमारे लिए। तो यहाँ पे योगर्ट हो गया या दूसरे जो फर्मेंटेड फूड्स हैं, डाइटरी सप्लीमेंट्स हैं, ब्यूटी प्रोडक्ट्स हैं, उनमें भी आपको प्रोबायोटिक्स देखने को मिलते हैं।
तो प्रोबायोटिक्स हमारी बॉडी में नेचुरली रहते हैं, ठीक है, हमारी बॉडी में ऑलरेडी प्रोबायोटिक्स हैं, ऐसे बैक्टीरियाज हैं जो हमारी बॉडी को हेल्दी रखते हैं। ओके, तो बेसिकली जैसे एल एसिडोफिलस, ये एक प्रोबायोटिक बैक्टीरिया जो हमारे ह्यूमन गट में ऑलरेडी शामिल है। ओके, तो मोस्ट कॉमन प्लेस जहाँ पे हमको, अ, हमारे बॉडी में प्रोबायोटिक्स मिलेंगे वो क्या है, वो है हमारी लार्ज इंटेस्टाइन, हमारा माउथ, हमारा urinary tract, skin, lung etcetera. आप देखते हो आपके माउथ के अंदर भी कई सारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म रहते हैं, कई सारे बैक्टीरियाज रहते हैं, कुछ अच्छे कुछ बुरे। जैसे आपने देखा होगा, अपनी दादी नानी इन सबसे सुना होगा, मैंने तो बहुत सुना है कि अगर कुछ भी हो जाए ना, हमें कुछ भी लग जाए या कहीं पे पिंपल आ जाए या इस तरह का कुछ भी हो जाए, तो आप अपनी थूक से उसको ठीक कर सकते हो, सलाइवा से। तो your saliva is very rich in these micro organism, जो कि आपकी बॉडी के लिए काफी हेल्दी होती है। तो ये सलाइवा जो होती है, सलाइवा के अंदर जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, व्हाट आर दी, प्रोबायोटिक्स ही है। तो बेसिकली ये सर्टेन स्ट्रेन्स होते हैं बैक्टीरिया के, योगर्ट जिसमें योगर्ट में पाए जाते हैं ये बैक्टीरिया के सर्टेन स्ट्रेन जिसको बीटा डी गैलेक्टोसाइडेज कहा जाता है। ये बेसिकली एंजाइम्स होते हैं जो कि लैक्टोज को ब्रेक डाउन करते हैं, हमारे डेयरी प्रोडक्ट्स में लैक्टोज को ब्रेक डाउन करते हैं और शुगर, ग्लूकोज और गैलेक्टोज बनाते हैं। तो बेसिकली प्रोबायोटिक्स हेल्प करते हैं मिल्क शुगर्स के डाइजेशन में भी। ओके, तो प्रोबायोटिक एंड प्रीबायोटिक के बीच में डिफरेंस अगर जानना चाहो तो ये पढ़ सकते हो। बेसिकली डिफरेंस कुछ नहीं है, प्रोबायोटिक लाइव बैक्टीरिया है और प्रीबायोटिक कुछ खाने की चीजें हैं, ठीक है, प्लांट फाइबर हो गया, ये सारी चीजें हैं जो ईटेबल हैं, जिसके थ्रू प्रोबायोटिक्स हेल्दी रहते हैं। तो प्रोबायोटिक लाइव बैक्टीरिया है, प्रीबायोटिक उनको फीड किया जाने वाला खाना है जिनके थ्रू प्रोबायोटिक्स हेल्दी रहे। तो बेसिकली ये जो प्रोबायोटिक हैं ये हेल्दी डाइजेस्टिव सिस्टम को प्रमोट करते हैं। साथ में ये हीट और स्टमक एसिड को लेकर काफ़ी सेंसिटिव होते हैं। ज़्यादा हीट या ज़्यादा एसिडिटी आपके पेट में बन गई, ज़्यादा स्टमक एसिड बन गया तो इनको खतरा हो सकता है। ओके, और इसके अलावा they may help irritated irritable bowel movement. Okay, irritable bowel syndrome को ये हेल्प करते हैं। जैसे कि आपको बोलते हैं कि ना कि जब भी आपको कोई भी इशू है रिगार्डिंग द डाइजेशन सिस्टम तो आपको दही खानी चाहिए, योगर्ट खाना चाहिए, इस तरह की चीज़ें खानी चाहिए। क्यों? क्योंकि योगर्ट में ये प्रोबायोटिक्स होते हैं which are helpful in digestion. Okay, तो basically these help us. Okay, अच्छा, इसके अलावा प्रीबायोटिक्स क्या होते हैं? ये बेसिकली प्लांट फाइबर हो गए, ऐसी चीजें हो गई जिसको आप खाओगे तो आपके शरीर के अंदर जो प्रोबायोटिक्स है they will work better. Okay, इसके अलावा देखो ये डाइजेशन में मदद करेंगे और ये हेल्पफुल होंगे डाइजेस्टिव डिसऑर्डर्स को ट्रीट करने में एंड सो ऑन। तो प्रोबायोटिक्स के मैंने बारे में मैंने आपको सब समझाया। Probiotics are made up of bacteria and yeast, सही है कि नहीं? सही है, क्योंकि माइक्रो ऑर्गेनिज्म से बने होते हैं प्रोबायोटिक्स, तो मैंने आपको समझाया, तो ये सही है। Organism in probiotics are found in foods we ingest but they do not naturally occur in our gut. तो फूड में मिलता है ये प्रोबायोटिक, लेकिन क्या हमारे एक्चुअल में हमारी बॉडी में, हमारे ह्यूमन गट में क्या प्रेजेंट ही नहीं होता नेचुरली? ये गलत है, ये नेचुरली अकर करता है हमारी बॉडी में। और probiotics help in the digestion of milk sugar, ये सही है, हमारी बॉडी में जो मिल्क शुगर बनता है उसके डाइजेशन में हमको मदद करता है प्रोबायोटिक्स। तो बेसिकली इसका सही आंसर होगा 1 एंड 3 ओनली। ओके, बढ़ते हैं आगे। In the context of vaccines manufactured to prevent COVID-19 pandemic, consider the following. तो वैक्सीन से रिलेटेड क्वेश्चन है। Serum Institute of India produced COVID-19 vaccine named Covishield using mRNA platform. दूसरा है Sputnik 5 vaccine is manufactured using vector based platform and Covaxin is an inactivated pathogen based vaccine. तो ये तीन स्टेटमेंट्स आपके सामने हैं। आप देखो इन तीनों स्टेटमेंट्स को थोड़ा सा गेस करने की कोशिश करो, कौन सा स्टेटमेंट सही है कौन सा स्टेटमेंट गलत है। वैक्सीन्स के बारे में क्वेश्चन क्यों क्यों पूछा गया? क्योंकि इस टाइम पे वैक्सीन्स बहुत ज्यादा न्यूज में थी, नया नया कोविड अभी होकर गया था सेकेंड थर्ड वेव इसकी। ओके, तो बात करते हैं इसके बारे में। देखो सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने कोविशील्ड बनाई है, ठीक है, बिल्कुल बनाई है, सही बात है, लेकिन इन्होंने इसको एमआरएनए प्लेटफॉर्म पे नहीं बनाया है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट जो है ना हमारा गलत हो जाता है, एमआरएनए प्लेटफॉर्म पे इसको नहीं बनाया गया है। तो कैसे बनाया गया इसको? वायरल वेक्टर प्लेटफॉर्म पे बनाया गया है। वायरल वेक्टर प्लेटफॉर्म यानी कि इसमें एक वायरल यूज किया गया है। वायरल वेक्टर प्लेटफॉर्म का मतलब ये है, यानी कि इस वैक्सीन में चिंपैंजी, चिंपैंजी का एडेनो वायरस यूज किया गया है और इसको मॉडिफाई करके हमारे जो ये बेसिकली इस वैक्सीन में इस एडेनो वायरस को मॉडिफाई करके इसमें कोविड नाइनटीन का स्पाइक प्रोटीन डाला गया है, जो कि ह्यूमंस के सेल्स में जाए और ह्यूमंस के सेल्स को ये बताए कि देखो मेरा जो ये सेल आपको दिख रहा है वो कोविड नाइनटीन का सेल है, तो आपको अपनी इम्यूनिटी डेवलप करनी है इस तरह के सेल्स को लेकर। तो ये basically this cold virus is basically incapable of infecting the receiver. तो ये जो वायरस अभी डाला है ना कोविड नाइनटीन का, जो सार्स कोव टू का वायरस डाला गया इस वैक्सीन में, वो इतना स्ट्रांग नहीं है कि सामने वाले को इन्फेक्ट कर दे, लेकिन इतना स्ट्रांग जरूर है कि सामने वाले के इम्यून सिस्टम को अवेयर कर दे कि देखो भाई इस तरह का मैकेनिज्म काम करेगा तो तुम्हें इससे इम्यून होना है। ओके, इसके अलावा स्पुतनिक फाइव, स्पुतनिक फाइव जो है ये वर्ल्ड की फर्स्ट रजिस्टर्ड वैक्सीन बनी थी और ये human adenoviral vector based platform पे बनाई गई है। कोवैक्सीन भी हमारे इंडिया की वैक्सीन है और ये इनएक्टिवेटेड वायरल वैक्सीन है, यानी कि इसके अंदर जो वायरसेस डाले गए वो इनएक्टिवेटेड थे, आपकी बॉडी में जाएंगे जरूर लेकिन अपने आप को रेप्लिकेट नहीं कर पाएंगे, आपकी बॉडी को इन्फेक्ट नहीं कर पाएंगे, आपको बस इम्यून बनाएंगे। तो देखा जाए यहाँ पे तो सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने कोविड नाइनटीन की वैक्सीन कोविशील्ड प्रोड्यूस करी, बिल्कुल सही है, लेकिन ये एमआरएनए प्लेटफॉर्म पे नहीं करी, ये वेक्टर वायरल प्लेटफॉर्म पे इन्होंने बनाई। दूसरी चीज स्पुतनिक फाइव वैक्सीन के बारे में कि ये वेक्टर बेस्ड प्लेटफॉर्म पे बनी गई है, ये सही है। तीसरी चीज Covaxin inactivated pathogen based vaccine है, ये भी सही है। तो यहाँ पे इसका सही आंसर हो जाता है टू एंड थ्री। ओके, अगर कोई भी डाउट हो ना तो मुझे बताना कमेंट सेक्शन में। ओके, बढ़ते हैं आगे। If a major solar storm या solar flare reaches the earth, which of the following are the possible effects on earth? यानी कि हमारा जो हमारा अर्थ है, अर्थ के ऊपर अगर सोलर फ्लेयर या सोलर स्टॉर्म आता है और टच करता है अर्थ के एटमॉस्फेयर को, तो क्या-क्या इफेक्ट्स हमको देखने को मिल सकते हैं। पहला है GPS and navigational system fail हो सकते हैं, दूसरा है सुनामी आ सकती है इक्वेटोरियल रीजन्स में, तीसरा है पावर ग्रिड्स डैमेज हो सकती हैं, चौथा है इंटेंस ऑरोराज आ सकते हैं अर्थ के साइड्स पे, फॉरेस्ट फायर्स हो सकती हैं, सैटेलाइट्स की ऑर्बिट्स डिस्टर्ब हो सकती हैं और शॉर्ट वेव रेडियो कम्युनिकेशन जो है वो इंटरप्ट हो सकता है। ये सात ऑप्शन आपके पास हैं। इसका सही आंसर क्या है? इसका सही आंसर बता देती हूँ। जीपीएस नेविगेशन सिस्टम बिल्कुल डिस्टर्ब हो सकता है, पावर ग्रिड्स बिल्कुल डैमेज हो सकती हैं, ऑरोरास आपको देखने को मिल सकते हैं, सैटेलाइट के ऑर्बिट्स डिस्टर्ब हो सकते हैं, शॉर्ट वेव रेडियो कम्युनिकेशन भी यहाँ पे इंटरप्ट हो सकता है, लेकिन सुनामी और जो फॉरेस्ट फायर्स है उनसे डायरेक्ट लिंकेज नहीं है। तो अगर आप सेकेंड और फाइव हटा दो तो आपको आंसर मिल जाएगा। सेकेंड और फाइव हटाने के बाद आपको मिल रहा है answer C one three four six seven. Okay, अब क्या है ये सोलर फ्लेयर समझो। ये डायग्राम आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे ये देख रहे हो, ये अर्थ है, अर्थ के आसपास अपनी इनकी मैग्नेटिक फील्ड है, अर्थ की अपनी मैग्नेटिक फील्ड है और एक मैग्नेटोस्फीयर है। ये मैग्नेटोस्फीयर बेसिकली अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड को दिखाता है और ये बेसिकली अर्थ को प्रोटेक्ट करता है बाहर से, सोलर सिस्टम से आने वाली दूसरी मैग्नेटिक फील्ड से। ओके, तो ये एक बबल की तरह आपको देखने को मिल रहा है। अब यहाँ पे ये है सन, सन के सरफेस से कुछ यहाँ पे एनर्जीज और कुछ ना कुछ वेव्स यहाँ पे इजेक्ट होती हैं। तो सन आपको पता है हाइड्रोजन का बना हुआ है, यहाँ पे ये क्रोमोस्फीयर है, ये कोरोना है और यहाँ से ये सोलर विंड चालू होती है। ये कंटिन्यूस स्ट्रीम है इलेक्ट्रिकली चार्ज्ड गैस की, क्योंकि यहाँ प्लाज्मा रहता है तो प्लाज्मा के अंदर जो इलेक्ट्रिकली चार्ज्ड गैस है वो इस सोलर विंड में होती है और वो सन के सन से बाहर निकलती है हर डायरेक्शन में। और ये यहाँ पे अगर ये मान लो अंदर चली गई, इसके अर्थ के एनवायरनमेंट के अंदर चली गई, तो अर्थ के एनवायरनमेंट को तो बहुत आसानी से डिस्टर्ब कर सकती है, लेकिन मान लो अगर नहीं भी गई तो अर्थ के आसपास जो भी सैटेलाइट्स हैं, कम्युनिकेशन ग्रिड है, उसको डिस्टर्ब कर देती है। एवरेज स्पीड इसकी बहुत ज़्यादा है, चार सौ किलोमीटर पर सेकेंड की इसकी स्पीड है। टेम्परेचर वन मिलियन डिग्री सेल्सियस इसका टेम्परेचर है। ओके, तो इसीलिए बहुत खतरनाक होती है और इसको एल्फवेन वेव्स भी कहते हैं। ये मैग्नेटिक वेव्स होती है जो कि अपनी एनर्जी को ट्रांसफर करती है सन के सरफेस से सोलर विंड के अंतर्गत। ओके, तो ये बेसिकली सोलर फ्लेयर्स जो है ये इंटेंस बर्स्ट ऑफ रेडिएशन होता है जो सन से निकल कर आ रहा है और आसपास के सारे एनवायरनमेंट को इन्फ्लुएंस करता है। इसके चक्कर में जो अर्थ के ऊपर इलेक्ट्रॉनिक्स चलते हैं ना वो भी इन्फ्लुएंस होते हैं। तो basically these are often associated with coronal mass ejection. तो कोरोना जो लेयर है यहाँ से जब मास इजेक्शन होता है उसके कारण ये इस तरह की सोलर फ्लेयर आपको देखने को मिलती है। तो अगर आप देखोगे तो इसके कारण जीपीएस सिस्टम आपका खराब हो जाता है, आपकी पावर ग्रिड्स खराब हो जाती है, आपको जो आपका नॉर्थ पोल और साउथ पोल है यहाँ पे आपको ऑरोरा लाइट्स देखने को मिलती हैं, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे जो सोलर फ्लेयर्स हैं ये मैग्नेटिकली चार्ज्ड इसमें पार्टिकल्स हैं, इसीलिए ऑरोरा देखने को मिलता है। ऑर्बिट जो है सैटेलाइट्स की वो डिस्टर्ब हो सकती है और शॉर्ट वेव रेडियो कम्युनिकेशन भी डिस्टर्ब हो सकता है। तो इसका सही आंसर होगा one two three sorry one three four six seven. Okay, बढ़ते हैं आगे।
So the next question is, which one of the following statement best describes the role of B cell and T cells in the human body? Human body में B cell and T cell का रोल क्या है, ये क्वेश्चन आता है। तो देखो चार ऑप्शन हैं। They protect the environmental allergens from the body, तो हमारी बॉडी में जो एनवायरमेंटल एलर्जीज हैं उसको प्रोटेक्ट करता है। उसके अलावा they alleviate the body's pain and inflammation, तो बॉडी में जो पेन है इन्फ्लेमेशन है उसको कम करता है। They act as immunosuppressants of the body, immunosuppressant का काम करता है। या फिर they protect the body from diseases caused by pathogen, तो पैथोजन से हमारी बॉडी को बचाता है। क्या काम करता है? अब ये बी सेल और टी सेल बहुत न्यूज में थे कोविड के दौरान। क्यों न्यूज में थे? क्योंकि ये दोनों ही लिम्फोसाइट के टाइप्स हैं, लिम्फोसाइट्स के टाइप। अब ये लिम्फोसाइट्स क्या हैं? ये व्हाइट ब्लड सेल्स के टाइप्स हैं। आपने बचपन में पढ़ा होगा red blood corpuscles, white blood cells, इन सब के बारे में। तो ये रेड ब्लड सेल्स के ही टाइप्स हैं और इसमें जो टी सेल्स है वो प्रोटेक्ट करता है हमको इन्फेक्शन से। तो टी सेल जो है ये कोई भी ऐसा कोई कैंसरस सेल्स होते हैं या इन्फेक्टेड सेल्स होते हैं उनसे हमको प्रोटेक्ट करता है, उनसे हमको बचाता है और ये इम्यून रिस्पॉन्स डेवलप करवाता है हमारा टी सेल। ओके, वैसे बी सेल्स जो है वो एंटीबॉडीज क्रिएट करते हैं हमारी बॉडी में और ये जो एंटीबॉडीज होती हैं ये एक तरह का प्रोटीन ही होती हैं। इन्हीं एंटीबॉडीज के कारण क्या होता है कि हमारी बॉडी में अगर कोई भी पैथोजन या कोई भी फॉरेन सब्सटेंस, कोई भी टॉक्सिन्स आ जाते हैं तो उसको न्यूट्रलाइज करने का काम ये एंटीबॉडीज करती हैं। तो चाहे टी सेल हो कि बी सेल हो, हमारी बॉडी में अगर कोई पैथोजन, कोई भी फॉरेन सब्सटेंस आ रहा है, कोई भी टॉक्सिन्स आ रहे हैं तो उनसे हमें बचाने का काम करता है, उन डिसीजेस से हमको बचाने का काम करता है T cell and B cell. तो इसीलिए इसका आंसर होगा डी। ओके, बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 12 जो है 2022 का वो है कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट। आपको ये स्टेटमेंट्स कंसिडर करके बताना है कौन सा सही कौन सा गलत। तो देखो यहाँ पे नैनो पार्टिकल्स के बारे में क्वेश्चन है। Other than those made by humans, nanoparticles do not exist in nature. Now see, this is an extreme statement in itself, ठीक है, कि जो ह्यूमंस ने डेवलप करे हैं बस वही नैनो पार्टिकल्स हैं, उनके अलावा कोई नैनो पार्टिकल्स दुनिया में एग्जिस्ट ही नहीं करते। तो देखो ये बहुत एक्सट्रीम, बहुत टॉल क्लेम हो गया, इसीलिए इसके गलत होने के चांसेस ज्यादा हो जाते हैं। तो हमें लग रहा है कि ये गलत है। दूसरा है nano particles of some metallic oxides are used in the manufacture of some cosmetics. तो कुछ मेटेलिक ऑक्साइड्स का यूज हम करते हैं कुछ कॉस्मेटिक्स बनाने के लिए, कुछ मेटेलिक ऑक्साइड से निकलने वाले नैनो पार्टिकल्स का हम यूज करते हैं कुछ ऑक्साइड्स बनाने, कुछ कॉस्मेटिक्स बनाने के लिए। Then nano particles of some commercial products which enter the environment are unsafe for humans. तो अब समझना, यहाँ पे अगर मान लो आपको इसके बारे में नहीं पता, नैनो पार्टिकल्स के बारे में जो ये क्वेश्चन है उसका सही आंसर मान लो नहीं पता, लेकिन आप अपना कॉमन सेंस यूज करके, थोड़ा सा दिमाग यूज करके इसको सॉल्व कर सकते हो। देखो पहला स्टेटमेंट तो एक्सट्रीम हो गया, दूसरा और तीसरा स्टेटमेंट काफी कुछ पॉसिबल है। क्यों पॉसिबल है? क्योंकि यहाँ पे लिखा है किसी सम, सम मेटेलिक ऑक्साइड्स के नैनो पार्टिकल्स सम कॉस्मेटिक्स में यूज हो सकते हैं, तो किसी ना किसी में यूज हो सकते हैं, ये लिखा है। और दूसरा nano particles of some commercial products are not good for the humans. Okay, तो बेसिकली सम जब आ जाता है ना तो ये काफी कुछ सर्टेनिटी दिखती है, पॉसिबिलिटी दिखती है। तो अगर देखा जाए तो टू और थ्री सही दिख रहे हैं। ये तो हमने बात करी उस हिसाब से कि भाई उस हिसाब से आंसर आ रहा है हमारा डी, और सही आंसर भी डी ही है। क्यों? क्योंकि देखो नेचुरली अकरिंग नैनो पार्टिकल्स तो जो, अ, होते हैं, जैसे आप बोल रहे हो ना ह्यूमन बेस्ड पार्टिकल्स होते हैं, ह्यूमन बेस्ड नैनो पार्टिकल्स होते हैं, वो तो होते ही हैं जो आप अपने स्क्रब्स में देखते हो, ठीक है। आपने कभी ना कभी फेशियल स्क्रब्स यूज किए होंगे, टूथपेस्ट में बीड्स जैसे आते हैं, ये सब होते हैं नैनो पार्टिकल्स। ओके, जो पोल्यूशन हो रहा है उसके कारण। लेकिन इसके अलावा भी नैनो पार्टिकल्स होते हैं जो कि हमको नेचुरली अकरिंग, अ, होते हैं, जो दिखते हैं, जैसे एशेज में आपको दिखेंगे, ओशंस में दिखेंगे, ओशन स्प्रेज में, वॉल्केनिक एशेज में दिखेंगे, डस्ट में दिखेंगे, फाइन सैंड में दिखेंगे, और कई बार बायोलॉजिकल मैटर्स में भी होते हैं। तो ये ऐसा नहीं कि नैनो पार्टिकल सिर्फ ह्यूमन मेड है, नेचुरली भी अकर करते हैं, और इनका यूज मेटेलिक ऑक्साइड के कुछ नैनो पार्टिकल्स का यूज किया जाता है कॉस्मेटिक्स में, और कुछ नैनो पार्टिकल्स जो कमर्शियल प्रोडक्ट्स के लिए यूज होते हैं वो काफी बार ऐसा होता है कि एनवायरमेंट को हार्म पहुंचाते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा टू एंड थ्री। बढ़ते हैं आगे, question number thirteen which is related to DNA barcoding. देखते हैं क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन है कि डीएनए बारकोडिंग किस चीज के लिए यूज होता है। पहला तो प्लांट और एनिमल की एज को एक्सेस कर, असेस करने में, दूसरा है स्पीशीज जो आपस में एक जैसे दिख रहे हैं उनको डिस्टिंग्विश करने में, और तीसरा है अनडिजायरेबल एनिमल्स या प्लांट मटेरियल्स को आइडेंटिफाई करने में। तो देखो समझो डीएनए बारकोडिंग का मतलब क्या है कि कोई भी ऑर्गेनिज्म है, आप उसकी डीएनए प्रोफाइलिंग कर रहे हो, डीएनए सीक्वेंसिंग कर रहे हो कि भाई क्या उसके अंदर डीएनए, क्या जेनेटिक मटेरियल है। तो डीएनए बारकोडिंग एक मॉलिक्यूलर टेक्नोलॉजी है जिसके थ्रू आप यहाँ पे आइडेंटिफाई करते हो कि बायोलॉजिकल स्पीशीज जो है उनके अंदर किस तरह का जेनेटिक मैटर है। आप उसको एम्पलीफाई करते हो उस जेनेटिक मैटर को, उसको सीक्वेंस करते हो और उसके थ्रू इन्फॉर्मेशन निकालते हो कि बेसिकली ये जो पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म है उसके अंदर का जो कंपोजिशन है, जो जेनेटिक मटेरियल है, वो क्या किससे रिलेटेड है। तो जियोलॉजिस्ट जो है वो अलग-अलग चीजें यूज करते हैं, लेकिन जैसे अगर यहाँ पे लिखा है ना फर्स्ट ऑप्शन कि प्लांट्स और एनिमल्स की एज निकालने के लिए डीएनए बारकोडिंग की जाती है, ये ऑप्शन गलत है। क्यों? क्योंकि डीएनए बारकोडिंग को यहाँ पे प्लांट्स और एनिमल्स की एज निकालने के लिए नहीं यूज किया जाता, स्पीशीज वगैरह को आइडेंटिफाई करने में यूज कर सकते हो। एज निकाल के लिए तो कार्बन डेटिंग करते हैं, यूरेनियम के थ्रू हम निकालते हैं, ये सारी चीजें जो है ना उसके थ्रू हम पता करते हैं कि एज कितनी है। तो जियोलॉजिस्ट जो है वो यूरेनियम डेटिंग करते हैं, कार्बन डेटिंग करते हैं, उसके थ्रू हम पता लगाते हैं, कार्बन फोर्टीन वगैरह का यूज करते हैं, उसके थ्रू हम प्लांट और एनिमल की एज निकालते हैं। बाकी स्पीशी कौन सा है, दोनों स्पीशी में अलग अलग कौन सा है और कौन सा ऐसा एनिमल या प्लांट स्पीशी है जो हमारे लिए अच्छा नहीं होगा प्रोसेस्ड फूड में, ये सब हम डीएनए बारकोडिंग के थ्रू निकाल सकते हैं। तो इसका सही आंसर होगा क्या, टू एंड थ्री। ओके, बढ़ते हैं आगे 2021 के आंसर, 2021 के क्वेश्चंस को हम देखते हैं। तो देखो भाई ऐसा है, 2021 का पहला question, water can dissolve more substances than any other liquid because. Water बाकी लिक्विड्स के कंपैरिजन में बेटर सॉल्वेंट बनता है, बहुत अच्छे से किसी भी चीज को डिसॉल्व कर लेता है। ऐसा क्यों? It is dipolar in nature, it is good conductor of heat, it is high, uh, it has high value of, uh, specific heat, और ये ऑक्साइड है हाइड्रोजन की। क्या ऑप्शन इसका सही है? देखो इसका सही आंसर है डायपोलर इन नेचर। देखो वाटर जो है इसको यूनिवर्सल सॉल्वेंट कहा जाता है, क्यों? क्योंकि ये दुनिया भर के जितने भी सब्सटेंसेस है ना उनको सबको डिसॉल्व करने के लिए केपेबल होता है। क्यों ऐसा होता है? क्योंकि वाटर की एक केमिकल कंपोजिशन ऐसी है। वाटर का फॉर्मूला क्या होता है? H two O, H two O, ठीक है, जिसमें एच ओ एच इस तरह से यहाँ पे बॉन्डिंग की जाती है, आपने बचपन में पढ़ा होगा। तो ओ जो होता है वो नेगेटिव होता है और एच पॉजिटिव होता है, इस तरह से। तो आप एक इनका बॉन्ड देखोगे ना, उसमें एक तरफ एच पॉजिटिव है, दूसरी तरफ ओ नेगेटिव है। तो यहाँ पे जितने भी आसपास के एटम हैं, जितने भी सब्सटेंसेज हैं, चाहे वो पॉजिटिव वाले हैं कि नेगेटिव वाले हैं, सभी के सभी यहाँ पे अट्रैक्ट होंगे, ठीक है, क्योंकि पॉजिटिव जो है वो नेगेटिव पे अट्रैक्ट होगा, नेगेटिव जो है वो पॉजिटिव पे अट्रैक्ट होगा। तो ये डायपोलर नेचर जो है वाटर का, वाटर के केमिकल कंपोजिशन में, वो यहाँ पे इसको इस हिसाब से अट्रैक्टिव बनाता है कि कोई भी सब्सटेंस, चाहे वो पॉजिटिव हो या नेगेटिव हो, कोई भी पोल का हो, वो इस पे आके अट्रैक्ट होता है। तो वाटर मॉलिक्यूल्स का polar arrangement oxygen and hydrogen atoms का लेकर ऐसे है कि एक साइड पे हाइड्रोजन है जो पॉजिटिवली चार्ज है और एक साइड पे ऑक्सीजन है जो नेगेटिवली चार्ज है, और इनके कारण जो भी मॉलिक्यूल्स आसपास दिखते हैं, चाहे वो पॉजिटिव हो या नेगेटिव हो, वो इनसे अट्रैक्ट होते हैं। तो इसीलिए डायपोलर होने के कारण ये बाकी सारे सब्सटेंसेस को अट्रैक्ट करता है और ये इतना स्ट्रांग होता है। आपने देखा होगा सॉल्ट जब आप मिलाते हो वाटर में, सॉल्ट का फॉर्मूला क्या होता है? NaCl, यानी कि सोडियम और क्लोरीन यहाँ पे होता है, सोडियम क्लोराइड बेसिकली बनता है NaCl, अ, जो कि सॉल्ट का फॉर्मूला है। ये इनके बीच में बहुत स्ट्रांग बॉन्ड होता है, लेकिन सोचो वाटर का ये डायपोलर नेचर इतना स्ट्रांग होता है कि वो इनके बॉन्ड को भी तोड़ देता है। ओके, इनके बॉन्ड को तोड़ के अलग-अलग कर देता है और इसीलिए ये सॉल्ट डिजोल्व होता है वाटर में। ओके, बढ़ते हैं आगे। Uh, with reference to street lighting, street lighting से रिलेटेड क्वेश्चन है, uh, how do sodium lamps refer to LED lamps? तो, uh, सोडियम लैम्प्स और एलईडी लैम्प्स में क्या डिफरेंस है? तो आपने सुना होगा उजाला स्कीम के बारे में, उजाला स्कीम आई थी, हमारी सरकार लेकर आई और एलईडी लैम्प्स के ऊपर जोर दिया गया। तो बेसिकली एप्लीकेशन बेस्ड आपको यहाँ पे क्वेश्चन देखने को ज्यादा मिल रहे हैं science and tech में, इसका भी ध्यान रखना। नाउ देखो पहला स्टेटमेंट बोल रहा है sodium lamps produce a 360 degree light but not so in the case of LED lamp. Sodium lamp कैसे होते हैं? सोडियम लैंप ऐसे होते हैं कि 360 डिग्री लाइट्स जाती है, जैसे बल्ब होता है ना, बल्ब, बल्ब में कैसा होता है 360 डिग्री लाइट्स आती है। लेकिन एलईडी लैंप्स कैसे होते हैं? एलईडी लैंप्स में आप टारगेटेड कर सकते हो, यानी कि जैसे यहाँ पे मान लो ये आपने एलईडी लैंप लगाया तो ये सिर्फ इसी डायरेक्शन में लाइट देगा, 180 डिग्री इसका एंगल सेट किया जाता है, जबकि इसका एंगल 360 डिग्री होता है। तो एलईडी लैंप्स ज्यादा बेटर टारगेटिंग करते हैं लाइट की। ओके, तो पहला स्टेटमेंट सही। दूसरा statement, as the street light sodium lamps have longer life span than LED light lamps, ये गलत है।
देखो जब आप यहाँ पे पूरी इलेक्ट्रिसिटी, पूरा सारी एनर्जी लगा रहे हो और वो एनर्जी वेस्ट भी हो रही है, ठीक है। जैसे आप देखते हो बल्ब जो आप लगाते हो, बल्ब का जो लाइट नीचे आ रही है वो तो काम की है, लेकिन जो बल्ब की लाइट ऊपर जा रही है वो कोई काम की नहीं है। ओके, आप स्ट्रीट लाइट में ऐसे लगा दो, ये स्ट्रीट लाइट में आपने ये बल्ब लगा दी, जो बल्ब की लाइट नीचे आ रही है वो तो काम की है, लेकिन जो ऊपर जा रही है वो किसी काम की नहीं है, लेकिन एनर्जी तो यूज हो रही है। तो इस चक्कर में जो सोडियम लैंप है वो जल्दी खराब होगा, जल्दी उसकी लाइफ खत्म होगी then the LED lamp. Okay, तो सेकंड स्टेटमेंट गलत हो जाता है। तीसरा स्टेटमेंट है the spectrum of visible light from sodium lamp is almost monochromatic while LED lamps offer different colours advantages in street lighting. ये सही है कि सोडियम लैंप जो होता है ना, ये जनरली वार्म येलो लाइट आपको देता है, warm white warm yellow light देता है, मोनोक्रोमैटिक होता है, लेकिन एलईडी में आपको आपके पास कई सारे कलर ऑप्शंस होते हैं। ओके, तो उस हिसाब से देखा जाए तो वन एंड थ्री इसके सही आंसर्स हैं। Okay, one and three statements are correct. बढ़ते हैं आगे एंड नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है रिगार्डिंग एस टू। एस टू क्या है, एस टू टर्म किससे लिंक्ड है? ये भी न्यूज में थी कोविड के दौरान। तो what is it? Is this the gene introduced in genetically modified plants, development of India's own satellite navigation system, radio collars for wildlife tracking और स्प्रेड ऑफ वायरल डिसीज? ये किससे रिलेटेड है? तो देखो ये जो है ना, ये इस डी ऑप्शन से रिलेटेड है, वायरल डिसीज के स्प्रेड से। एस टू बेसिकली प्रोटीन है, ये एक ऐसा प्रोटीन है जिससे आकर, ये एक ऐसा प्रोटीन है जिसपे आकर हमारा कोविड नाइनटीन का जो स्पाइक प्रोटीन है ना वो आके चिपक जाता है और हमारे ह्यूमंस के अंदर एंटर कर जाता है और ह्यूमंस एक तरह से होस्ट बन जाते हैं because of this ACE two protein. और इस एस टू प्रोटीन बेसिकली एक रिसेप्टर का काम करता है जिसपे कोविड नाइनटीन के जो सार्स कोव टू वायरस का स्पाइक है वो आके चिपक जाता है और हमारी बॉडी में एंटर कर जाता है और अपने आप को रेप्लिकेट करने लगता है। तो ACE two is related to the spread of viral disease. Okay, बढ़ते हैं आगे। Next question is bisphenol A, the cause of concern is a structural or key component in the manufacture of which of the following kind of plastics? तो बिस्फेनॉल ए का यूज कहाँ पे, कौन से तरीके के प्लास्टिक्स में ज्यादा होता है? देखो low density polyethylene, polycarbonate, polyethylene, terephthalate या फिर पॉली पॉलीविनाइल क्लोराइड, ये चार ऑप्शन हैं। तो इसका सही आंसर है पॉलीकार्बोनेट। पॉलीकार्बोनेट में बिस्फेनॉल ए जो है उसका यूज सबसे ज्यादा होता है। बिस्फेनॉल ए से उस तरह के polycarbonate plastic kind of plastic बनते हैं जो कि हार्ड प्लास्टिक आइटम्स होते हैं, ठीक है। हार्ड प्लास्टिक आइटम जैसे कि आप देखते हो ना बेबी बॉटल्स बनती हैं या फिर रीयूजेबल वाटर बॉटल्स हो गई, फूड कंटेनर्स हो गए, जो थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग, थोड़ा सा हार्ड काइंड ऑफ प्लास्टिक होता है ना, उसको बोलते हैं पॉलीकार्बोनेट प्लास्टिक। इसको बनाने के लिए बिस्फेनॉल ए का यूज किया जाता है। ओके, और बिस्फेनॉल ए से एपॉक्सी रेजिन्स भी बनते हैं। एपॉक्सी रेजिन्स बेसिकली इस तरह का एक मटेरियल है जिसको आप बेसिकली लेयर करते हो on any kind of plastics और एनी काइंड ऑफ मेटल्स। जैसे आप देखते हो ना बॉटल्स जो होती है, कैन्स जो होती है जो इसमें आप कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह पीते हो, उनके अंदर इसकी लेयरिंग होती है बिस्फेनॉल ए के एपॉक्सी रेजिन्स की, सो दैट वो जो मेटल है या वो जो एलिमेंट है उस वो फूड में ना मिले और फूड का अडल्ट्रेशन ना हो, फूड कंटेमिनेट ना हो, इसके लिए भी एपॉक्सी रेजिन्स यहाँ पे बनाए जाते हैं, बिस्फेनॉल ए से ही बनते हैं। लेकिन इसका सबसे बड़ा इशू ये है कि बिस्फेनॉल ए जो है कई बार रिलीज हो जाता है फूड मटेरियल्स में और ये उनको टॉक्सिक बना देता है। इसीलिए इस तरह के बिस्फेनॉल ए के जो प्रोडक्ट्स हैं, प्लास्टिक है, उसमें आप ज़्यादा हॉट बेवरेजेस या ज़्यादा कोल्ड बेवरेजेस नहीं रख सकते, ठीक है, अल्कोहल वगैरह भी आप नहीं रख सकते। ऑलराइट, बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है triclosan considered harmful when exposed to high levels of high levels for a long time is most likely present in which one of the following। तो ट्राइक्लोसन किसके अंदर पाया जाता है? अगर आप इसमें बहुत ज़्यादा टाइम तक इसका एक्सपोजर लेते हो तो काफ़ी खतरनाक ये हो सकता है, ठीक है। तो ट्राइक्लोसन आपको फूड प्रिजर्वेटिव्स में मिलता है, फ्रूट राइपनिंग सब्सटेंसेस में मिलता है, रीयूज्ड प्लास्टिक कंटेनर्स में या टॉयलेटरीज में। इसका सही आंसर है टॉयलेटरीज में। कोविड नाइन्टीन जब आया था तो सैनिटाइजर्स बहुत यूज हो रहे थे और इस सैनिटाइजर्स के कारण कुछ प्रॉब्लम्स भी हो रही थी लोगों को। आपने देखा होगा डॉक्टर्स वगैरह बहुत ज़्यादा सैनिटाइजर्स का यूज़ करने के चक्कर में उनके हाथ वगैरह थोड़े से गलने से लग गए थे, उनकी बॉडी पे रैशेज होने लग गए थे। ये क्यों? क्योंकि इनके अंदर ट्राइक्लोसन होता है जो कि हमारी बॉडी को अगर आप बहुत लंबे टाइम तक इसको एक्सपोज करके रखोगे तो बहुत खतरनाक हो सकता है। तो ये ट्राइक्लोसन हमारे टॉयलेटरीज में, सैनिटरी सैनिटरी प्रोडक्ट्स में आपको मिलता है। ओके, सोप वगैरह में बेसिकली देखने को मिलता है। Question number six is which one of the following is the reason why astronomical distances are measured in light years? तो आप देखते हो कि हम जैसे अर्थ से सन का हमको डिस्टेंस निकालना है या अर्थ से मून का अगर डिस्टेंस निकालना है तो हम इसकी बात करते हैं लाइट ईयर्स में। हम किलोमीटर्स में बात नहीं करते, हम मीटर्स में बात नहीं करते, लाइट ईयर्स में बात करते हैं। ओके, तो लाइट ईयर्स क्या है बेसिकली समझना ये चीज। लाइट ईयर क्या होता है कि भाई कोई भी लाइट की बीम एक साल में, वन ईयर में कितना डिस्टेंस ट्रैवल करी, that is light year. Okay, तो वन लाइट ईयर उसको कहते हैं। तो जब भी हम एस्ट्रोनॉमिकल मेजरमेंट्स करते हैं उसमें हम लाइट ईयर को यूज करते हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि पहला पहला स्टेटमेंट देखो, distance among stellar body do not change. तो स्टेलर बॉडीज के अंदर डिस्टेंस चेंज नहीं होता, क्या ऐसा होता है? ऐसा नहीं होता। देखो डिस्टेंस जो है दोनों के बीच में चेंज हो सकता है। अर्थ और मून के बीच में क्या डिस्टेंस हमेशा सेम रहता है? नहीं, ये अर्थ है और यहाँ पे ये मून है। कभी मून यहाँ है तो ज्यादा डिस्टेंस पे है, कभी मून यहाँ है तो कम डिस्टेंस पे है। वैसे ही अर्थ जो सोलर सिस्टम में रिवॉल्व कर रहा है सन के आसपास, उसमें भी सेलेस्टियल बॉडीज के बीच में डिफरेंस आ रहा है डिस्टेंस के बीच में। तो पहला तो ऑप्शन ही गलत है, ठीक है। दूसरा, ग्रेविटी जो है स्टेलर बॉडीज की चेंज नहीं होती, ये भी गलत है। ग्रेविटी भी चेंज होती रहती है। आप देखोगे अर्थ पे ही देखोगे तो इक्वेटर पे अलग ग्रेविटी है, पोल्स पे अलग ग्रेविटी है, ठीक है। इसके अलावा light always travels in straight line, ये सही है, लेकिन इसमें भी अभी देखना है कि क्या इसके लिए हम लाइट ईयर्स यूज करते हैं। और चौथा है speed of light is always same. देखो इसका सही आंसर है डी।
लाइट ईयर्स हम यूज इसीलिए करते हैं क्योंकि हमें एक स्टैंडर्ड चाहिए कि जो कभी बदले ना, उस बेसिस पे हम मेजर कर पाएंगे किसी भी चीज को। और ऐसा मेजर हमको मिलता है स्पीड ऑफ लाइट से। स्पीड ऑफ लाइट क्या है? Three into ten to the power eight metre per second, ये स्पीड है लाइट की, और ये लाइट की स्पीड कभी भी चेंज नहीं होती। इसीलिए आप जो एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेशंस करते हो उसमें मेजरमेंट्स डिस्टेंस के फॉर्म में अगर करनी है तो लाइट ईयर के फॉर्म में करते हो कि कोई लाइट एक साल में कितना ट्रैवल कर रही है। ओके, अगर मैं ये कहती हूँ कि अर्थ से मून की जो मून है वो एक लाइट ईयर दूर है, मतलब अर्थ पे अभी हम जो देख रहे हैं ना वो मून पे एक साल पहले ही घट, घट चुका है, घटित हो चुका है, पहले ही हो चुका है, ठीक है। तो ये बेसिकली सिस्टम होता है। ऑलराइट, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। Question number 7 is, with reference to recent developments regarding recombinant vector vaccines, consider the following statements. तो recombinant vector vaccines के बारे में क्वेश्चन है। Genetic engineering is applied in the development of these vaccines and bacteria and viruses are used as vectors. तो दोनों आपको समझ पा रहे हो कि यहाँ पे एक तो जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्लाई की जा रही है रिकॉम्बिनेंट वेक्टर वैक्सीन में, और दूसरा बैक्टीरिया और वायरस को भी आप यूज कर रहे हो एज वेक्टर्स। तो सही स्टेटमेंट कौन सा है समझते हैं। देखो, रिकॉम्बिनेंट वेक्टर वैक्सीन्स के बारे में अगर जानना चाहो तो उसमें समझो कि ये जेनेटिक इंजीनियरिंग के थ्रू ही बनती है। जेनेटिक इंजीनियरिंग इसमें लगती है रिकॉम्बिनेंट वैक्सीन्स बनाने के लिए, वेक्टर वैक्सीन्स। और इसमें जेनेटिक इंजीनियरिंग जो है उसमें ऐसी टेक्निक्स लगती है जो कि आपके जेनेटिक मटेरियल को बेसिकली अल्टर कर सके। तो basically it involves the techniques to alter the chemistry of genetic material, चाहे वो डीएनए हो कि आरएनए हो, and this is done to introduce the host organism and thus changes the phenotype and phenotype of the host organism. तो बेसिकली होता क्या है कि इस टेक्निक के थ्रू, जेनेटिक इंजीनियरिंग के थ्रू आपके अंदर बेसिकली एक रिकॉम्बिनेंट डीएनए को क्रिएट किया जाता है, जीन क्लोनिंग की जाती है, जीन ट्रांसफर किया जाता है। तो वैक्सीन्स क्या करती है, समझना इस चीज को, वैक्सीन्स क्या करती हैं, आपको इम्यून बनाती हैं किसी भी डिसीज से। तो मान लो कोई कोविड का ही डिसीज है, कोविड के डिसीज में कोविड नाइनटीन का ही इशू है और कोविड के नाइनटीन से ही रिलेटेड रिकॉम्बिनेंट जीन्स हमने बनाए, रिकॉम्बिनेंट डीएनए बनाए, और उसको अगर मैं आपकी बॉडी में इनएक्टिव फॉर्म में या अटेनुएटेड फॉर्म में एंटर करवा दूं तो आपकी बॉडी को पता भी चल जाएगा कि देखो ये ऐसा, अ, जीन आने वाला है तो उसके लिए हमको पहले से सतर्क होना है और आपकी बॉडी इन्फेक्ट भी नहीं होगी। तो वही चीज़ की जाती है जेनेटिक इंजीनियरिंग के थ्रू। और रिकॉम्बिनेंट वैक्सीन में वायरल या बैक्टीरियल वेक्टर्स दोनों डाले जा सकते हैं, दोनों चीज़ों के थ्रू आपको ये इम्यूनिटी दी जा सकती है। तो होस्ट ऑर्गेनिज्म में ये बेसिकली डाला जाता है। तो दोनों स्टेटमेंट इसीलिए सही हो जाते हैं क्योंकि जेनेटिक इंजीनियरिंग भी हो रही है यहाँ पे और बैक्टीरिया वायरस दोनों यूज हो रहे हैं वेक्टर्स के फॉर्म में। तो इसका आंसर होगा सी, ओके, बोथ वन एंड टू। बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। हेरिडिटरी डिसीजेस से रिलेटेड क्वेश्चन है। अब देखो ये एक ऐसा टॉपिक है जो यूपीएससी ने एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन से चार बार पूछा है लास्ट के पांच सालों में, ठीक है। तो देखना ये माइटोकॉन्ड्रियल डिसीज से रिलेटेड, हेरिडिटरी डिसीज से रिलेटेड ये क्वेश्चन है। Passing on the mitochondrial disease from parent to child can be prevented by mitochondrial replacement therapy either before or after in vitro fertilization of the eggs.
उसके अलावा a child inherits mitochondrial disease entirely from the mother and not from the father. तो देखो समझना ये क्या है, क्वेश्चन क्या है समझाती हूँ। देखो ऐसा है कि मान लो ये है मेल और ये है फीमेल, ठीक है। ये मेल और फीमेल जो है, जब इन दोनों के अलग-अलग, जैसे इनका स्पर्म और इनका एग सेल मिला, ठीक है, स्पर्म और एग सेल मिला तो बनता है क्या, जाइगोट। और जाइगोट ऐसा बनता है कि ये एक सेल बना, ठीक है, ये सेल में जो न्यूक्लियस होता है, न्यूक्लियस में दोनों का, मदर एंड फादर दोनों के जेनेटिक मटेरियल्स आते हैं, ठीक है, दोनों के जेनेटिक मटेरियल आते हैं न्यूक्लियस में। और इसके अलावा एक माइटोकॉन्ड्रिया होता है जिसको आप जनरली पावर, पावर ऑर्गन भी कहते हो या पावर सेंटर भी कहते हो अपने सेल का, ठीक है। तो यहाँ पे ये माइटोकॉन्ड्रिया होता है। इस माइटोकॉन्ड्रिया में जो भी जेनेटिक मटेरियल होता है, जो भी माइटोकॉन्ड्रिया आता है वो फीमेल्स यानी कि मदर से आता है, जो बच्चे का सेल है उसमें, जाइगोट में जो mitochondria that is completely female और मदर ड्रिवन। न्यूक्लियस में जेनेटिक मटेरियल मदर और फादर दोनों का होता है। अब मान लो कि ये फीमेल जो है, इस फीमेल को कुछ ना कुछ जेनेटिक डिसऑर्डर है। अब चांसेस ये हैं कि क्योंकि इस फीमेल को जेनेटिक डिसऑर्डर है इसीलिए इसके बच्चे में भी जेनेटिक डिसऑर्डर आ सकता है, ठीक है, माइटोकॉन्ड्रिया से रिलेटेड जेनेटिक डिसऑर्डर है तो इस बच्चे में भी आ सकता है। तो ऐसे में क्या किया जाता है, इस बच्चे का जो ये जाइगोट बना, जाइगोट सेल बना, इस जाइगोट सेल में से जो न्यूक्लियस है, ये न्यूक्लियाई जो है इसको अलग कर दिया जाता है और इसको, इस न्यूक्लियस को एक डोनर सेल, एक दूसरी फीमेल का एग सेल लिया जाता है, दूसरी फीमेल का एग सेल लेकर उस, इस फीमेल के एग सेल में, इस फीमेल के एग सेल को ये स्पर्म के साथ एंटर करवाया जाता है, बेसिकली यहाँ पे इसको मर्ज कराया जाता है और इसमें जो न्यूक्लियस है वो न्यूक्लियस इस सेल का डाला जाता है और बाकी माइटोकॉन्ड्रिया जो है वो इस फीमेल से मिलेगा, इस सेल को। तो इसमें क्या होता है कि ये जो माइटोकॉन्ड्रिया, ये जो ओरिजिनल मदर है उसका नाम मिलकर किसी तीसरी फीमेल का यहाँ पे माइटोकॉन्ड्रिया मिला है। तो यहाँ पे दोनों का, मदर और फादर जो भी है, मदर और मेल और फीमेल जो भी हैं, दोनों के जो जीन्स हैं वो इस बेबी में गए, उस जाइगोट में गए, लेकिन माइटोकॉन्ड्रिया मदर का नहीं गया, ओरिजिनल मदर का माइटोकॉन्ड्रिया नहीं गया, वो डोनर मदर का माइटोकॉन्ड्रिया गया है। तो ऐसे जाइगोट से, ऐसे जाइगोट को फिर वापस से इस मदर में, मदर के यूटेरस में इंजेक्ट किया जाता है और फिर ये मदर ही एक्चुअल में अपने बेबी को जन्म देती है, डिलीवर करती है। लेकिन इसके बेबी में एक खासियत ये होगी कि इसके बेबी में जो जेनेटिक मटेरियल है वो मदर और फादर का ही है, मेल और फीमेल का ही है ओरिजिनल, लेकिन माइटोकॉन्ड्रिया जो है वो डोनर फीमेल का आता है, ठीक है, सो that ये उस डिसीज से बच सके बच्चा, ओके। और इसीलिए इस बेबी को थ्री पेरेंट बेबी की भी, भी कहा जाता है, ठीक है, थ्री पेरेंट बेबी, ओके। तो ये टेक्निक है, तो माइटोकॉन्ड्रिया रिप्लेसमेंट थेरेपी इसको कहते हैं। और आप देखोगे जितने भी माइटोकॉन्ड्रियल डिसीजेज हैं वो किसी भी बच्चे को अपनी मदर से ही मिल सकते हैं, फादर से नहीं मिल सकते, क्योंकि फादर का माइटोकॉन्ड्रिया बच्चे में आता ही नहीं है, सिर्फ मदर का ही आता है। तो ऐसे में अगर देखोगे तो माइटोकॉन्ड्रियल डिसीजेस को पास करना, अगर पेरेंट टू चाइल्ड अगर पास हो रहे हैं माइटोकॉन्ड्रियल डिसीजेस, तो उसको प्रिवेंट किया जा सकता है माइटोकॉन्ड्रियल रिप्लेसमेंट थेरेपी से।
चाहे आईवीएफ के पहले हो या बाद में हो, दोनों टाइम में ये किया जा सकता है। और इसके लिए भी अलग अलग टेक्निक्स हैं जो मैंने आपको बताया ना, ये है प्रो न्यूक्लियर ट्रांसफर। ओके, ऐसे कई सारी टेक्निक्स हैं। इसके अलावा child inherits mitochondrial diseases entirely from the mother and not from the father, ये सही बात है। तो बिल्कुल मदर से ही सिर्फ माइटोकॉन्ड्रियल डिसीज मिल सकता है बच्चे को। तो यहाँ पे दोनों ऑप्शन सही हो जाते हैं, बोथ वन एंड टू। अब देखो जरा समझना इस चीज को, माइटोकॉन्ड्रियल रिप्लेसमेंट थेरेपी ये क्या है? ये एक ऐसी थेरेपी है जिसमें कि रिप्रोडक्टिव आईवीएफ यानी कि इन विट्रो फर्टिलाइजेशन करवाया जाता है। और इसमें क्या होता है, जो विमेन है, जो मदर है, एक्चुअल मदर जो है, उसका माइटोकॉन्ड्रिया हटा के, उसको माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए को हटा के किसी थर्ड वुमेन का माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए एंटर करवाया जाता है उस बेबी सेल में। तो डोनर का यानी कि जो हेल्दी विमेन है, थर्ड विमेन है, उसका जो माइटोकॉन्ड्रिया जो हेल्दी है वो एंटर करवाया जाता है इस जाइगोट में, इस एग सेल में। ओके, तो यहाँ पे spindles transfer, pro nuclear transfer, polar body transfer, ये सारे मेथड्स हैं जिसके थ्रू आप ये ट्रांसफर्स कर सकते हो, माइटोकॉन्ड्रिया को रिप्लेस कर सकते हो। तो प्रो न्यूक्लियर ट्रांसफर जो हमने देखा ना, इसमें क्या होता है, फर्टिलाइजेशन के बाद यानी कि जब मदर और फादर यानी कि मेल और फीमेल मान लो, मेल और फीमेल आपस में यहाँ पे फर्टिलाइज कर चुके हैं एग को, उसके बाद यहाँ पे ये आईवीएफ में इस तरह के चेंजेस होते हैं जिसमें डोनर जो है, डोनर से माइटोकॉन्ड्रिया लेकर, डोनर का सेल लेकर उसमें ये न्यूक्लियस डाला जाता है। ओके, तो ये आईवीएफ में फर्टिलाइजेशन के बाद की प्रोसेस है प्रो न्यूक्लियर ट्रांसफर में। वैसे मैटरनल स्पिंडल ट्रांसफर होता है जिसमें कि बिफोर फर्टिलाइजेशन ही इसको एग्जीक्यूट कर दिया जाता है, ये माइटोकॉन्ड्रियल थेरेपी जो है, रिप्लेसमेंट थेरेपी एग्जीक्यूट कर दी जाती है। ओके, और माइटोकॉन्ड्रिया की अगर बात करें तो माइटोकॉन्ड्रिया में डीएनए होता है। ठीक है, देखो दो जगह पर डीएनए मिलता है आपके सेल में, एक होता है न्यूक्लियस, दूसरा होता है माइटोकॉन्ड्रिया। तो माइटोकॉन्ड्रिया में डीएनए होता है और इसी माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए से बच्चे के पास माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए जाता है मदर का। ओके, तो इसीलिए अगर ऑफस्प्रिंग को माइटोकॉन्ड्रियल जीन्स अगर कहीं से मिल रहे हैं तो वो मदर साइड से मिलते हैं, ना कि फादर साइड से। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन की। क्वेश्चन नाइन है, Bollgard one and Bollgard two technologies are mentioned in the context of. तो Bollgard one and Bollgard two किससे रिलेटेड है? Clonal propagation of crop plants, developing genetically modified crop plants, production of plant growth system and production of biofertilizer. सही आंसर है बी। देखो जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स जो है उसमें ये बॉलगार्ड वन और बॉलगार्ड टू टेक्नोलॉजीज ऐड की गई है। ये बॉलगार्ड कॉटन, जो बीटी कॉटन का आपने नाम सुना होगा, ये BT cotton genetically modified cotton है। पहले इस कॉटन में कई सारे तरीके के डिसीजेस होते थे, ठीक है। अब उन डिसीजेस से प्रोटेक्ट करने के लिए ये BT cotton genetically modified cotton बनाया गया, जो कि बॉलवर्म, ये एक डिसीज हुआ करता था, डिस्ट्रक्टिव डिसीज हुआ करता था बॉलवर्म, उससे प्रोटेक्ट करने के लिए कॉटन को जेनेटिक मॉडिफिकेशन किया गया और बॉलगार्ड कॉटन बनाया गया। ये बेसिकली जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप है जो कि किसी भी कॉटन के क्रॉप को या किसी भी क्रॉप को इंसेक्टिसाइडल प्रोटीन से, बेसिकली इसमें इंसेक्टिसाइडल प्रोटीन होता है, ओके, और इससे बचाता है। ये सॉइल माइक्रो जो ऑर्गेनिज्म है जो बेसिकली क्रॉप को खराब करते हैं उससे बचाता है। तो बॉलगार्ड बीटी कॉटन जो है ये इंडिया का पहला बायोटेक क्रॉप टेक्नोलॉजी है जिसको अप्रूव किया गया कमर्शियलाइजेशन के लिए। तो आज की डेट में कमर्शियली ये क्रॉप बिकता है, खरीदा जाता है। और बॉलगार्ड टू टेक्नोलॉजी सुपीरियर है, डबल जीन टेक्नोलॉजी है जिसमें बॉलवर्म्स के अगेंस्ट प्रोटेक्शन दिया गया है कॉटन क्रॉप को। ओके, बात करते हैं next in question number ten. In a pressure cooker, temperature at which food is cooked depends mainly upon which of the following. देखो ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग सा क्वेश्चन है, इसके अलग अलग आंसर्स आपको देखने को मिलेंगे। जो क्वेश्चन नंबर टेन है ये बोलता है कि प्रेशर कुकर में जो खाना अंदर पक रहा है उसका जो टेम्परेचर है वो किन किन बातों पे बेसिकली डिपेंड करेगा। टेम्परेचर अंदर के जो फूड का है जो कुक किया जा रहा है उसका जो टेम्परेचर वो किन किन बातों पे डिपेंड करेगा। पहला है area of the hole in lid. तो आप देखते हो मान लो ये कुकर है और ये कुकर के ऊपर ये लिड है, ओके, इस तरह से लिड होती है और यहाँ पे होल होता है। तो ये होल कितना बड़ा है उस पर भी डिपेंड करेगा कि अंदर का जो फूड है वो कितना कुक हो रहा है। अगर ये बहुत बड़ा होल होगा तो जो सारी स्टीम जनरेट हो रही है अंदर वो बाहर ही निकल जाएगी, तो फूड बहुत धीरे धीरे कुक होगा, फूड का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं रहेगा, कम होता जाएगा, क्योंकि अगर होल बड़ा है तो उसको एस्केप मिल रहा है। तो अगर एरिया जो है होल का वो कितना बड़ा या छोटा है उसके ऊपर फूड का टेम्परेचर डिपेंड करता है। पहला ऑप्शन तो सही है। तीसरा weight of the lid, lid का वेट कितना है उसके ऊपर भी, क्योंकि अगर लिड का वेट ज्यादा है तो अंदर कुक होने वाले फूड के अंदर प्रेशर बढ़ेगा और जैसे जैसे प्रेशर बढ़ेगा वैसे वैसे अंदर कुक होने वाले फूड का टेम्परेचर भी बढ़ेगा, इसीलिए वेट जो है लिड का वो भी इंपॉर्टेंट है। तीसरा है टेम्परेचर ऑफ द फ्लेम। अब देखो फूड का जो टेम्परेचर है वो टेम्परेचर ऑफ द फ्लेम पे भी कुछ कुछ तक कुछ हद तक यहाँ पे डिपेंड करेगा, लेकिन समझना कि प्रेशर कुकर में हम क्या बनाते हैं। प्रेशर कुकर में हम ऐसा फूड बनाते हैं जिसमें वाटर यूज होता है या वाटर बेस्ड लिक्विड यूज होते हैं, बॉईल बेसिकली हम उसमें कर सकें, इस तरह का कोई फूड कुक करते हैं। तो ये फ्लेम का टेम्परेचर अंदर के फूड को सिर्फ तब तक इम्पैक्ट डालेगा जब तक ये अंदर का टेम्परेचर हंड्रेड डिग्री सेल्सियस ना हो जाए। ये बॉइलिंग टेम्परेचर है वाटर का, तो यहाँ तक ही डालेगा असर फ्लेम का जो टेम्परेचर है वो इस पे। लेकिन ओवरऑल यहाँ पे आप देखते हो प्रेशर कुकर के अंदर 121 डिग्री सेल्सियस तक टेम्परेचर जाता है। ओके, तो ये फ्लेम का जो टेम्परेचर अगर आप 100 डिग्री सेल्सियस से बढ़ाते हो तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा अंदर के टेम्परेचर पे, क्योंकि वो ऑलरेडी बॉयल हो रहा है। तो कई जगह पे आप इसका आंसर देखोगे कि वन एंड थ्री दिया है और कई जगह पे इसका आंसर वन टू एंड थ्री दोनों दिया हुआ है। ओके, बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इलेवन की। Consider the following bacteria, fungi and virus. तो इनमें से कौन सा ऐसा है माइक्रो ऑर्गेनिज्म जिसको आप आर्टिफिशियल या सिंथेटिक मीडियम मीडियम के थ्रू कल्चर कर सकते हो, बना सकते हो। तो बेसिकली ये तीनों ही ऐसे हैं, तीनों नहीं सॉरी, ये दोनों ऐसे हैं बैक्टीरिया एंड फंजाई जिनको आप सिंथेटिकली कल्चर कर सकते हो, आर्टिफिशियली कल्चर कर सकते हो, वायरस को नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि वायरस के अंदर मेटाबॉलिक मशीनरी नहीं होती है, ये खुद से नहीं बन पाता, खुद से काम नहीं कर पाता।
वायरस। वायरस जब किसी होस्ट में जाता है, जैसे मान लो ये कोई पर्सन है, इस पर्सन ने इस वायरस को टच किया और ये पहले इनएक्टिव था ये वायरस, लेकिन जैसे ही इस पर्सन ने इसको टच किया ये बॉडी के अंदर गया और ये होस्ट के अंदर जाते ही एक्टिवेट होता है और अपने आप को मल्टीप्लाई करने लगता है। तो मेटाबॉलिक एक्टिविटी खुद से इसकी बंद रहती है, ये जब किसी होस्ट में जाता है तब खुद को मल्टीप्लाई करता है। तो यहाँ पे वायरस जो है वो टोटली डिपेंडेंट होता है होस्ट सेल के ऊपर, जबकि बैक्टीरिया और फंजाई में ये इशू नहीं है। इसीलिए बैक्टीरिया और फंजाई को तो आप सिंथेटिकली कल्चर कर सकते हो, वायरस को नहीं कर सकते। तो इसके हिसाब से सही आंसर हुआ one and two only. Okay, बढ़ते हैं आगे। Next question is about adenovirus. Adenovirus have single stranded DNA genomes, whereas retrovirus have double stranded DNA, DNA genomes. Okay, तो बेसिकली ये जो क्वेश्चन है एडेनोवायरस रेट्रोवायरस क्यों है आप समझ सकते हो, कोविड चल रहा था तो वायरसेस के बारे में क्वेश्चन ज्यादा देखने को मिलेंगे आपको। तो एडेनोवायरस और रेट्रोवायरस का जो स्टेटमेंट ये बेसिकली स्विच कर दिया गया है। एडेनोवायरस में डबल स्ट्रैंडेड डीएनए मिलता है, जबकि रेट्रोवायरस में सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए मिलता है। पहला ऑप्शन गलत है। दूसरा, कॉमन कोल्ड जो है कई बार एडेनोवायरस के कारण होता है और एड्स कई बार रेट्रोवायरस के कारण होता है, ये सही है, ठीक है, बिल्कुल सही है ये स्टेटमेंट सेकंड वाला। तो इसका सही स्टेटमेंट होगा टू। अब एडेनोवायरस के बारे में अगर आप जानना चाहो तो जो नॉर्मल वायरल फीवर होता है ना हमको, वो जनरली एडेनोवायरस के कारण ही होता है। तो एडेनोवायरस एक ग्रुप है, ग्रुप ऑफ कॉमन वायरसेस है, जो कि जनरली आपको वायरल फीवर होता है, कोल्ड, कफ, ये सारी चीजों के पीछे एडेनोवायरस फैमिली रहती है। ओके, तो इसके चक्कर में आपकी आईज की लाइनिंग हो गई, एयरवेज हो गए, लंग्स हो गए, intestine, urinary tract, nervous system, इन सबको इन्फेक्ट कर सकता है एडेनोवायरस। ठीक है, तो कॉमन कॉज होता है फीवर का, कफ का, सोर थ्रोट का, डायरिया का, पिंक आई का, इन सब का जो कॉमन कॉज है एडेनोवायरस होता है। इन्फेक्शन जनरली बच्चों में ज्यादा होते हैं अडल्ट से। ओके, और एडेनोवायरस जीनोम जो होता है ये सिंगल लीनियर मॉलिक्यूल होता है डबल स्ट्रैंडेड डीएनए का। तो डबल स्ट्रैंडेड डीएनए का ये बेसिकली मॉलिक्यूल होता है एडेनोवायरस, जबकि रेट्रोवायरस में सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए आपको देखने को मिलता है। एडेनोवायरस के कारण कॉमन कोल्ड होता है, जबकि एचआईवी का कारण होता है रेट्रोवायरस। ठीक है, तो एचआईवी रेट्रोवायरस के तौर पे क्लासिफाइड है क्योंकि इसमें रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज होता है। ओके, बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन नंबर थर्टीन की तरफ। Which one of the following is used in preparing natural mosquito repellent? तो नेचुरल मॉस्किटो रेपेलेंट आप किससे बना सकते हो? तो इसका सिंपल सा आंसर है, सिंपल क्वेश्चन था, थोड़ा इजियर था। ये दिख रही है ये ग्रास, इसको बोलते हैं लेमन ग्रास। ये लेमन ग्रास बहुत यूजफुल है मॉस्किटो रेपेलेंट बनाने में। तो इसका सही आंसर होगा C. Lemon grass is a tall herb that is abundantly found in tropical and subtropical areas of Asia, Africa and Australia. तो चाइना और इंडिया में मैक्सिमम प्रोडक्शन होता है लेमन ग्रास का, और ये लेमन ग्रास से मच्छर नहीं आते आसपास, ओके, मॉस्किटो रेपेलेंट का काम करता है। ऑलराइट, बात करते हैं आगे क्वेश्चन नंबर वन की बात करेंगे, ट्वेंटी ट्वेंटी ईयर की बात कर रहे हैं। तो which of the following statements are correct regarding general difference between plant and animal cell? Plant cell और एनिमल सेल में क्या क्या डिफरेंस है, इसके बारे में क्वेश्चन है। तो देखो, plant cells have cellulose cell walls while animal cells do not have that. तो सेल वॉल के बारे में बात हो रही है पहली तो।
दूसरे है plant cells do not have plasma membrane unlike animal cells which do. तो दूसरे में प्लाज्मा मेम्ब्रेन की बात हो रही है। तीसरा है mature plant cells have one large vacuole while animal cells have small vacuoles, many small vacuoles. Okay, तो बेसिकली बायोलॉजी से रिलेटेड फिर से एक क्वेश्चन है, बड़ा ही बेसिक क्वेश्चन। बायोलॉजी जब आप पढ़ रहे हो साइंस में तो कम से कम इतना तो करना है। अच्छा, मैंने कई सारे स्टूडेंट्स को देखा जो सिर्फ science and tech में सिर्फ और सिर्फ करंट अफेयर्स पर डिपेंड करते हैं। That is not a right right strategy. देखो बहुत सारे, देखो जैसे ये वाला क्वेश्चन है, ये स्टैटिक में से, ये करंट में आपको नहीं देखने को मिलेगा, ये स्टैटिक में से, तो कुछ बेसिक स्टैटिक जो नॉलेज है आपका साइंस का, science and tech का, वो होना चाहिए। ओके, बढ़ते हैं आगे। तो देखो यहाँ पे प्लांट और एनिमल सेल का मैं आपको जरा जरा डायग्राम दिखाती हूँ। ये देखो, ये है प्लांट सेल और ये है एनिमल सेल। ओके, अब देखो सेल वॉल की बात हो रही थी, ये रही सेल वॉल। प्लांट सेल में सेल वॉल है, एनिमल सेल में सेल वॉल नहीं है, ठीक है, एनिमल सेल में सेल वॉल नहीं है, तो उस हिसाब से पहला स्टेटमेंट सही हो जाता है। दूसरा प्लाज्मा मेम्ब्रेन की बात है कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बारे में कहा गया कि प्लांट सेल में प्लाज्मा मेम्ब्रेन नहीं है, एनिमल सेल में है, ये गलत है। देखो जरा, ये है आपका एनिमल सेल और इस एनिमल सेल में आप देखते हो ये है प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ठीक है, जो बाहर की आउटिंग आउटर लेयर है उसको बोलते हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन, जबकि प्लांट सेल में भी है, ये सेल मेम्ब्रेन को ही प्लाज्मा मेम्ब्रेन कहते हैं, तो दोनों में है ये, ठीक है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन दोनों में देखने को मिलती है। सेकंड स्टेटमेंट गलत है। थर्ड स्टेटमेंट सही है, जो प्लांट सेल है उसमें एक बहुत बड़ा सा वैक्यूल, ये देखो ये बहुत बड़ा सा वैक्यूल आपको देखने को मिलता है प्लांट सेल में, जबकि एनिमल सेल में छोटे छोटे वैक्यूल्स आपको देखने को मिलते हैं। ओके, तो ये छोटे छोटे वैक्यूल्स जो है ये आपको प्लांट सेल में, एनिमल सेल में देखने को मिलते हैं, जबकि बड़ा सा एक वैक्यूल देखने को मिलता है प्लांट सेल में। थर्ड स्टेटमेंट सही है, तो इसका सही आंसर होगा वन एंड थ्री। आप चाहो तो इसको जरा सा इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो एनिमल एंड प्लांट सेल के डायग्राम का, और इसको थोड़ा ऑब्जर्व करना कि किस में क्या मिलता है किस में क्या नहीं मिलता है। जैसे साइटोप्लाज्म क्या एनिमल सेल में मिलता है, चेक करना। ओके, राइबोसोम्स कैसे कैसे मिलते हैं दोनों जगह पे, ये सब चीजें चेक करना। ओके, बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। In the context of recent advances in human reproductive technology, pro nuclear transfer is used for. मैंने कहा था ना ये टॉपिक यूपीएससी का फेवरेट है science and tech में। प्रो न्यूक्लियर ट्रांसफर के बारे में फिर से क्वेश्चन आ गया। याद है अभी हमने थोड़ी देर पहले बात करी माइटोकॉन्ड्रियल रिप्लेसमेंट थेरेपी की, ठीक है, माइटोकॉन्ड्रियल रिप्लेसमेंट थेरेपी की हमने बात करी थी, जिसमें हमने देखा था कि जो बेबी है, ठीक है, जो बेबी है, सेल है, जाइगोट है, उसको माइटोकॉन्ड्रिया अपनी मदर से मिलता है, और अगर मदर में कोई जेनेटिक डिसऑर्डर है और वो नहीं चाहती कि बच्चे में भी डिसऑर्डर हो, तो वो अपना माइटोकॉन्ड्रिया हटा के किसी तीसरी वुमेन का माइटोकॉन्ड्रिया रख सकती है। इसी को कहते हैं प्रो न्यूक्लियर ट्रांसफर। तो बेसिकली होता क्या है कि मान लो ये है मदर का एग, ठीक है, मदर का एग है और मदर का एग इस तरह का ये जाइगोट है बेसिकली, ठीक है, मदर का एग है, जाइगोट है, ठीक है। इसमें देखो ये माइटोकॉन्ड्रिया डैमेज्ड है लेकिन न्यूक्लियस हेल्दी है, तो न्यूक्लियस के थ्रू डीएनए मिलता है और माइटोकॉन्ड्रिया के थ्रू भी डीएनए मिलता है। न्यूक्लियस हेल्दी है तो न्यूक्लियस को हम रखेंगे। डोनर का एग जो है, ये जो तीसरी विमेन है उसका एग है, उसके एग में से हमने जो न्यूक्लियस है उसको हटा दिया और माइटोकॉन्ड्रिया को रखा। तो ऐसे में ये वाला एग बना, ये वाला एग सेल बना, जिसमें जो न्यूक्लियस है वो ओरिजिनल मदर का है और जो यहाँ पे माइटोकॉन्ड्रिया है वो डोनर का है, तो इसको हम फर्टिलाइज कराएंगे अगर स्पर्म के साथ, तो हमारा जो फाइनल जाइगोट बनेगा उसमें कोई भी माइटोकॉन्ड्रियल डिसीज नहीं होगा, माइटोकॉन्ड्रिया क्योंकि हमने डोनर से लिया हुआ है। तो ये पूरा प्रो न्यूक्लियर टेक्निक जो है, प्रो न्यूक्लियर ट्रांसफर वाली टेक्निक जो है, ये किससे रिलेटेड है? ये रिलेटेड है prevention of mitochondrial diseases in offspring से रिलेटेड, ठीक है, याद रखना। चारों ऑप्शन देख लो कि पहला ऑप्शन बोल रहा है कि इन विट्रो फर्टिलाइजेशन में डोनर स्पर्म के फर्टिलाइजेशन से रिलेटेड है, तो स्पर्म डोनर है ही नहीं, स्पर्म तो होता है मेल का, ठीक है, तो मेल तो डोनर है ही नहीं, यहाँ पे फीमेल डोनर है, ठीक है, पहली चीज तो ये। दूसरी चीज जेनेटिक मॉडिफिकेशन है, यहाँ पे कोई genetic modification sperm producing cells में हम नहीं करें, स्पर्म से रिलेटेड है ही नहीं है, सेल से रिलेटेड, एग सेल से रिलेटेड है, ओके। इसके अलावा क्या हम इसमें स्टेम सेल्स डेवलप कर रहे हैं फंक्शनल एम्ब्रियोज में, ऐसा कुछ नहीं कर रहे हैं हम, ओके। तो यहाँ पे एग सेल का हम थोड़ा सा मॉडिफिकेशन कर रहे हैं, उसमें एक डोनर ऐड कर रहे हैं सो दैट माइटोकॉन्ड्रिया उसको हेल्दी मिल सके जो अल्टीमेटली जाइगोट बनेगा उसमें, ओके। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है what is the importance of using pneumococcal conjugate vaccine in India. अब ये न्यूमोकोकल कॉन्जुगेट वैक्सीन है क्या? कॉन्जुगेट का मतलब होता है combination, combination of vaccines, combination of micro organism, इसको आप कह सकते हो कॉन्जुगेट, ओके। न्यूमोकोकल का मतलब क्या है? Pneumococcal conjugate vaccine basically pneumococcal diseases के लिए होती है। न्यूमोकोकल डिसीज यानी कि वो डिसीजेस जो जनरली चिल्ड्रन को और अडल्ट्स को ज्यादा होते हैं, ठीक है। न्यूमोकोकल डिसीज मतलब वो होता है जो कि किसी बैक्टीरिया के कारण हो, और ये बैक्टीरिया का नाम क्या है? इस बैक्टीरिया का नाम ही है स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोकोकस, इस तरह से इसका नाम है। तो इस बैक्टीरिया के कारण होने वाले जितने भी इन्फेक्शन हैं, जिसमें न्यूमोनिया इंक्लूडेड है, जिसमें आप देखते हो साइनस इंक्लूडेड है, मेनिंगिटिस इंक्लूडेड है, इस तरह के जो डिसीजेज है न्यूमोकोकल डिसीज कहते हैं, इनसे बचाने के लिए, इनसे प्रिवेंट करने के लिए आपको लगाई जाती है न्यूमोकोकल कॉन्जुगेट वैक्सीन, ओके। तो इस वैक्सीन के बारे में क्वेश्चन है that these vaccines are effective against pneumonia as well as meningitis and sepsis. ये सही स्टेटमेंट है क्योंकि ये दो तीनों जो है न्यूमोकोकल डिसीजन है, चाहे न्यूमोनिया हो, मेनिंगिटिस हो, सेप्सिस हो, साइनस हो, ये सारे न्यूमोकोकल डिसीजेस हैं। दूसरा, dependence on antibiotics that are not effective against drug resistant bacteria can be reduced. तो यहाँ पे जो डिपेंडेंस है एंटीबायोटिक्स के ऊपर ये रिड्यूस हो सकती है क्योंकि आपने पहले ही वैक्सीन लगा ली है, ये सही है। These vaccine have no side effect and cause no allergic reactions. देखो ये थोड़ा सा एक्सट्रीम हो गया कि कोई साइड इफेक्ट, कोई रिएक्शन नहीं होगा। आप देखते हो जैसे बच्चों को भी वैक्सीन्स लगती है तो वो एक दो दिन बीमार रहते हैं, क्यों? क्योंकि वो उसके साइड इफेक्ट होते हैं। तो वैक्सीन में होता क्या है आप सभी को पता होगा, वैक्सीन में बेसिकली वायरस ही दिया जाता है बॉडी में, लेकिन अटेनुएटेड फॉर्मेट में दिया जाता है या डेड फॉर्मेट में दिया जाता है, ठीक है। तो वो बॉडी को इन्फेक्ट नहीं कर रहा, लेकिन वो इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करने के लिए गया, लेकिन गया तो है, बाहर से आपने कुछ एक्सटर्नल इन्फेक्शन भेजा तो है, तो कुछ ना कुछ साइड इफेक्ट या कुछ ना कुछ एलर्जीज आपको देखने को मिलती है। मोस्ट ऑफ द केसेस में नहीं देखने को मिलती, लेकिन कई बार देखने को मिलती भी है। तो एकदम नो साइड इफेक्ट या नो एलर्जिक रिएक्शंस कह देना थोड़ा सा एक्सट्रीम हो जाता है, इसीलिए इसका सही आंसर होगा one and two only, okay.
बढ़ते हैं आगे, क्वेश्चन नंबर 4, कार्बन नैनो ट्यूब्स के बारे में है ये। कार्बन नैनो ट्यूब्स के बारे में पहला स्टेटमेंट है that they can be used as carriers of drugs and antigen in the human body. तो ह्यूमन बॉडी में कार्बन नैनो ट्यूब्स को आप यूज कर सकते हो एंटीजन या ड्रग प्रोवाइडर के थ्रू। दूसरा है they can be made into artificial blood capillaries for injured part of the human body. तो ह्यूमन बॉडी में आर्टिफिशियल कैपिलरीज के थ्रू इसको आपकी बॉडी में डाला जा सकता है। तीसरा है that they can be used as biochemical sensors and चौथा है कि कार्बन नैनोट्यूब्स आर बायोडिग्रेडेबल, तो ये बायोडिग्रेडेबल भी होते हैं। चार ऑप्शन है आपके सामने, चारों यहाँ पे सही हैं, ठीक है, चारों ये सही ऑप्शन है। क्यों? कार्बन नैनोट्यूब्स होता क्या है पहले बताती हूँ। ये देख रहे हो, ये इस तरह का एक आपको अरेंजमेंट देखने को मिलता है कार्बन नैनोट्यूब्स का। होता क्या है, कार्बन का एक एलोट्रॉप होता है, आपने सुना हो अगर कभी तो इसके बारे में। कार्बन का एक एलोट्रॉप होता है जिसको कहते हैं हम ग्राफीन। ये ग्राफीन की ही एक शीट होती है, इस तरह की एक शीट होती है, और इसको अगर आप ऐसे रोल कर लोगे ना तो ये नैनो ट्यूब बन जाता है। जैसे अगर आपने हाथ में अपने पेपर होल्ड किया और पेपर को इस तरह से रोल कर दिया तो एक ट्यूब बन जाएगा ना, वैसा ही ग्राफीन की एक शीट है, उसको आपने रोल कर दिया तो कार्बन नैनो ट्यूब बन जाता है। ये कार्बन नैनो ट्यूब हमारी बॉडी के अंदर जा सकता है, हमारी बॉडी के अंदर जाके ड्रग्स डिलीवर कर सकता है, हमारी बॉडी के अंदर अगर कोई इंजर्ड पार्ट है उसको ठीक कर सकता है। और इसके कारण क्या होता है, कार्बन नैनो ट्यूब अगर आपने अंदर डाला तो ये बायोडिग्रेडेबल भी होता है, ऑटोमेटिकली डिग्रेड होके बाहर आ जाता है ये, ठीक है। तो कार्बन नैनो ट्यूब्स जो होते हैं ये सिलिंड्रिकल मॉलिक्यूल्स होते हैं जिसके अंदर बेसिकली शीट्स होती हैं सिंगल लेयर कार्बन एटम्स की, जिसको ग्राफीन कहते हैं। तो ग्राफीन की शीट से ये कार्बन नैनोट्यूब बनाया गया है। ये बेसिकली रिक्वायर्ड होता है, इसमें हाई स्ट्रेंथ की जरूरत होती है, इलेक्ट्रिसिटी कंडक्टिविटी की जरूरत होती है, ड्यूरेबिलिटी की, लाइट वेट प्रॉपर्टीज की, थर्मल कंडक्टिविटी की जरूरत होती है, ठीक है। अच्छा, इसमें देखो कि रैपिड डिमांड जो है कार्बन नैनोट्यूब्स की बढ़ती जा रही है, कहाँ पे? आईसीज में बढ़ रही है, सोलर सेल्स में बढ़ रही है, फ्यूल्स में बढ़ रही है, और इसको हेल्थ सेक्टर में भी बहुत यूज किया जा रहा है। ओके, तो ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक डिवाइसेस और रेडियोज के फॉर्मेट में भी यूज होते हैं और साथ में ब्रशेज वगैरह में भी यूज किया जाता है, इसको प्लास्टिक मैट्रिक्स के थ्रू भी यूज किया जाता है और ये ड्रग डिलीवरी वगैरह का भी काम करते हैं, बायोडिग्रेडेबल भी होते हैं, ठीक है। चारों ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, question number 5। Question number 5 is genetic changes can be introduced in the cells that produce eggs or sperms of the prospective parents. तो जो पेरेंट्स हैं, वो पेरेंट्स का जो एग्स हैं या स्पर्म हैं, उसमें जेनेटिक चेंजेस क्या किए जा सकते हैं। दूसरा ऑप्शन है a person's genome can be edited before birth at early embryonic stage. तो कोई भी पर्सन का जीनोम जो है, जिसके अंदर उसका जेनेटिक मटेरियल, जेनेटिक इंफॉर्मेशन है, क्या उसको मॉडिफाई किया जा सकता है। तीसरा है human induced pluripotent stem cells can be injected into the embryo of a pig. तो human induced pluripotent stem cells, basically stem cells क्या होते हैं, हमारी बॉडी में कुछ ऐसे सेल्स होते हैं जो थोड़े से स्पेशल सेल्स होते हैं, जिनको आप यूज करके बॉडी का कोई भी ऑर्गन डेवलप कर सकते हो, कोई भी ऑर्गन बना सकते हो। और प्लूरीपोटेंट का मतलब है कि इसकी जो कोई भी स्टेम सेल है, जैसे स्पेसिफिक स्टेम सेल्स होते हैं ना, उसमें क्या होता है कि आप कोई भी स्पेसिफिक स्टेम सेल से कोई स्पेसिफिक ऑर्गन बना पाते हो। लेकिन प्लूरीपोटेंट स्टेम सेल का फायदा ये है कि प्लूरीपोटेंट स्टेम सेल से आप उस स्टेम सेल से कोई भी ऑर्गन बना सकते हो, ठीक है। तो ये ह्यूमन इंड्यूस्ड स्टेम सेल क्या पिग में इंजेक्ट किया जा सकता है? ये तीन ऑप्शन आपके सामने हैं। अब देखो ये सारी जो ऑप्शन हैं ये जेनेटिक एडिटिंग की बात हो रही है, यहाँ पे जीन थेरेपी की या जेनेटिक एडिटिंग की, जेनेटिक मॉडिफिकेशन की बात हो रही है। इसको जर्मलाइन जीन थेरेपी भी कहते हैं। इस थेरेपी में क्या होता है कि डीएनए को ट्रांसफर किया जाता है, ठीक है, into the cells that, uh, produce reproductive cells, eggs और स्पर्म्स। तो जो भी बॉडी है, मेल हो या फीमेल हो, उनके अंदर जो एग्स या स्पर्म्स बन रहे हैं उसके जीन्स को मॉडिफाई किया जा सकता है, एडिट किया जा सकता है, डीएनए इसमें ट्रांसफर किया जा सकता है। इसी को कहते हैं जर्मलाइन जीन थेरेपी, ओके। और इसके कारण जो भी डिसीज कॉजिंग जीन वेरिएंट्स हैं उनको आप करेक्ट कर सकते हो, यहाँ पे करेक्शन किया जा सकता है डिसीज कॉजिंग जीन वेरिएंट्स का, जनरेशन टू जनरेशन पास होने वाले, ओके। तो बेसिकली ये जो जर्मलाइन जीन थेरेपी है इसके थ्रू आप जनरेशन टू जनरेशन होने वाले जो डिसीजेज हैं, जो जेनेटिक डिसीजेज हैं, उनको ठीक कर सकते हो। तो पहला ऑप्शन तो सही है कि आप पहले से जो मदर है या फादर है उनके जो स्पर्म सेल्स हैं या एग सेल्स हैं उनमें आप जेनेटिक मॉडिफिकेशन कर सकते हो, बिल्कुल सही है। दूसरा ऑप्शन भी सही है, एम्ब्रियोनिक स्टेज पे आप जेनेटिक मॉडिफिकेशन कर सकते हो। आपने सुना होगा डिजाइनर बेबी के बारे में। ये डिजाइनर बेबी का इतना बवाल इसलिए मचा हुआ है क्योंकि हमने जीन एडिटिंग वाली टेक्नोलॉजी क्रैक कर ली है और अब हम किसी के भी डीएनए जीन्स को चेंज कर सकते हैं, बदल सकते हैं। इसके कारण लोग कह रहे थे कि ऐसे में तो क्या होगा, सेलिब्रिटीज बोलेंगे भाई हमें अपने बच्चे की आंखें ब्लू चाहिए, हमें अपने बच्चे की हाइट ऐसी चाहिए, हमें अपना बच्चा इस कलर का फेयर चाहिए, डार्क चाहिए, जो भी है, तो वो अपने हिसाब से मॉडिफाई करेंगे। तो जीन एडिटिंग हो सकती है एम्ब्रियोनिक स्टेज पे किसी भी बच्चे की, लेकिन यही कंसेप्ट है बेसिकली डिजाइनर बेबी का, लेकिन ये एथिकल नहीं है, एथिक्स से रिलेटेड है, इसीलिए इसको अभी तक हमने परफॉर्म हमारे देश में नहीं किया गया है, इनफैक्ट वर्ल्ड में भी नहीं किया गया है, ओके। तो सेकंड सेकंड स्टेटमेंट सही हो जाता है। थर्ड स्टेटमेंट भी सही है। Human induced pluripotent stem cell को एक बार पिग में इंसर्ट किया गया था, कोशिश की गई थी कि इस स्टेम सेल के थ्रू हम ह्यूमन ऑर्गन बना सकें पिग्स के अंदर, लेकिन ये पॉसिबल नहीं हो पाया, एक्सपेरिमेंट फेल हो गया। लेकिन इससे ये तो समझ आया कि स्टेम सेल को हम, ह्यूमन स्टेम सेल को हम पिग के अंदर डाल सकते हैं। इनफैक्ट पिग ऐसा एक ऑर्गेनिज्म, एक ऐसा एनिमल है जिसके ऊपर सबसे ज्यादा ट्रायल्स और एक्सपेरिमेंट्स होते हैं ह्यूमंस को लेकर, ओके। तो बेसिकली इसीलिए पिग का ऑप्शन दिया गया, तो पिग के अंदर आप स्टेम सेल डाल सकते हो। तो इसका सही आंसर होगा all three of them, one two three, तीनों ऑप्शन सही है, ओके। बढ़ते हैं आगे, question number six, With the present state of development, artificial intelligence can effectively do which of the following? तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इनमें से क्या-क्या कर सकती है? अब देखो ये वही बात हो गई पॉसिबिलिटी की, है ना, कि आप क्या-क्या कर सकते हो, साइंस क्या-क्या कर सकता है। भाई साइंस तो आप कुछ भी कर सकता है, साइंस का कोई दायरा ही नहीं है। तो पॉसिबिलिटी जहां दिखती है ना वहां सब कुछ को घेरे में ले लेना चाहिए। तो अगर मैं अभी नहीं भी पढ़ती हूँ ये पूरे स्टेटमेंट्स तो भी मैं इसका आंसर, अ, अगर अपने कॉमन सेंस को यूज करूँ तो वन टू थ्री फोर फाइव लगा दूँ, ओके। लेकिन आपको बताने के लिए एक एक करके समझते हैं। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्या है? ये वो इंटेलिजेंस है जिसमें मशीन बेस्ड लर्निंग के थ्रू मशीन जो है वो ह्यूमन इंटेलिजेंस जैसी चीजें करती है। तो जैसे bring, bringing down the electricity consumption in industrial units, तो भाई देखा है अगर इंडस्ट्रियल यूनिट्स में काम नहीं हो रहा है, कोई जरूरत नहीं है, अगर ज़्यादा लेबर नहीं है, ज़्यादा काम नहीं हो रहा है, तो खुद ब खुद आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिस्टम वहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन को कम कर देगा। इसके अलावा शॉर्ट स्टोरीज बनाना, सॉन्ग्स बनाना, ये भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कर सकता है। आजकल एक नया, अ, सॉफ्टवेयर आया हुआ है जिसका नाम है चैट जीपीटी, आपने सुना होगा इसके बारे में। ये बहुत ही खतरनाक सा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सॉफ्टवेयर है। इसमें आप कुछ भी लिखो, कोई भी चीज़ लिखो, कोई भी दुनिया भर की प्रॉब्लम लिखो, ये आपको उसका सॉल्यूशन दे देता है। जैसे अगर आपको इंस्टाग्राम पे कोई कैप्शन लिखना है तो आप लिख दो कि भाई मुझे इसका कैप्शन लिखना है, तो ये आपको लिख के दे देगा। आप इससे बोलोगे कि मुझे एक जोक सुनाओ, ये जोक सुना देगा। आप बोलोगे कि मुझे इस पर्टिकुलर टॉपिक पे एक स्टोरी लिख के दो, ये स्टोरी लिख के दे देगा, सब कुछ कर देगा। ओके, तो ये किया जा सकता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के थ्रू। डिसीज डायग्नोसिस किया जा सकता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के through. Text to speech conversion आप लोग यूज ही करते होगे अपने मोबाइल फोन्स में। ओके, वायरलेस ट्रांसमिशन हो सकता है इलेक्ट्रिकल एनर्जी का, सब कुछ हो सकता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के थ्रू। इसका सही आंसर है D one two three four five. Okay, बढ़ते हैं आगे। Question number 7, With reference to the visible light communication technology, which of the following statements are correct? तो विजिबल लाइट कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, इसको अगर मैं आसान भाषा में आपको बताऊं तो इसका आसान भाषा में नाम आप लाईफाई बोल सकते हो। जैसे आप वाईफाई पढ़ते हो ना, वाईफाई क्या है, यहाँ पे, अ, वाईफाई इंटरनेट को रिप्रेजेंट करता है, है ना, वैसे ही लाईफाई है, लाइट फिडिलिटी। ओके, तो लाइट के बेसिस पे आप कम्युनिकेशन कर पाओ, ये है visible light communication technology. Okay, तो बेसिकली होता क्या है कि मान लो यहाँ पे ये लाइट जल रही है, एलईडी बल्ब जल रहा है, इसके थ्रू इंटरनेट एक्सेस कर सकते हो आप, यहाँ पे रहने वाले लोग भी और यहाँ पे रहने वाले डिवाइसेस भी। तो वीएलसी जो है, विजिबल लाइट कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी जो है, ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम को यूज कर सकती है 375 टू 780 नैनोमीटर्स की, ये सही है। इसका अंदाजा आपको ऐसे भी लग सकता है, अगर आप जानते हो कि विजिबल लाइट का फ्रीक्वेंसी, विजिबल लाइट की वेवलेंथ वगैरह क्या है, अगर आपको ये पता हो तो आप यहाँ पे ये आंसर इसको सही लगाओगे। विजिबल लाइट की जो स्पेक्ट्रम में फ्रीक्वेंसी होती है, वेवलेंथ होती है, वो 400 टू 800 नैनोमीटर के आसपास होती है, तो उस हिसाब से ये विजिबल लाइट कम्युनिकेशन इसमें हो सकता है। विजिबल लाइट की जरूरत है तो उसके हिसाब की वेवलेंथ आप बताओगे ना, तो ये सही स्टेटमेंट है, first statement. Second statement, VLC is known as long range optical wireless communication. तो क्या ये visible light communication long range communication चीज है, कम्युनिकेशन सिस्टम है, क्या ये लॉन्ग रेंज है? देखो भाई, इस, अ, घ-, कमरे के अंदर जहां तक लाइट आ रही है वहां तक इंटरनेट आएगा, लेकिन जैसे ही आप दूसरे कमरे में गए जहां पे ये वाली लाइट नहीं आ रही है, बीच में वॉल बना दी, बीच में दरवाजा बना दिया, जहां दूसरे साइड पे लाइट नहीं आ रही, क्या वहां तक इंटरनेट पहुंचेगा? नहीं पहुंचेगा। तो इसीलिए ये लॉन्ग रेंज नहीं है, ये शॉर्ट रेंज कम्युनिकेशन टेक्निक है। ओके, तो सेकंड स्टेटमेंट गलत हो जाता है। अगर सेकंड गलत है तो उस हिसाब से आप देखोगे तो ये तीनों कट गए, आंसर तो आ गया आपके पास सी।
लेकिन फिर भी देखते हैं। VLC can transmit large amount of data faster than Bluetooth. Bluetooth से ज्यादा तेजी से काम करता है, हाँ जी बिल्कुल सही है। और वीएलसी जो है नो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरफेरेंस इसमें देखने को मिलता है, कोई इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरफेरेंस नहीं है, ये भी सही है। देखो समझना, विजिबल लाइट कम्युनिकेशन जो है ये विजिबल लाइट के अंतर्गत हो रहा है। विजिबल लाइट का फ्रीक्वेंसी, विजिबल लाइट की वेवलेंथ अलग है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक लाइट जो है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है, उसकी वेवलेंथ और फ्रीक्वेंसी अलग है, तो वो इसमें इंटरफेयर ही नहीं कर सकती। ओके, इसीलिए इसमें वीएलसी में कोई इंटरफेरेंस, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरफेरेंस नहीं होता है, इसीलिए इसका सही आंसर होगा 1, 3 एंड 4। ओके, बात करते हैं आगे क्वेश्चन नंबर 9 की। क्वेश्चन नंबर 9 है, in India the term public key infrastructure is used in the context of what? Public key infrastructure बहुत न्यूज में था, क्यों? क्योंकि हमारे देश में पब्लिक की इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर हो रहे थे साइबर अटैक्स एक के बाद एक। ओके, तो बेसिकली क्या है पब्लिक की इंफ्रास्ट्रक्चर, किससे रिलेटेड है? डिजिटल सिक्योरिटी इंफ्रास्ट्रक्चर से, फूड सिक्योरिटी इंफ्रास्ट्रक्चर से, health care and education infrastructure से, या टेलीकम्युनिकेशन एंड ट्रांसपोर्टेशन इंफ्रास्ट्रक्चर से। इसका सही आंसर होगा बेसिकली ए, डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर जो है, डिजिटल सिक्योरिटी इंफ्रास्ट्रक्चर, उससे रिलेटेड है ये पब्लिक की इंफ्रास्ट्रक्चर। बेसिकली हमारा साइबर अटैक इन्हीं के ऊपर हो रहा था, हमारा जितना भी डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर है उसके ऊपर। तो ये साइबर अटैक्स को प्रिवेंट करने के लिए, हटाने के लिए, कम करने के लिए डिजिटल सिस्टम जो है हमारा डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर, उसको सिक्योरिटी एक्स्ट्रा दी गई और इसी को हम कहते हैं पब्लिक की इंफ्रास्ट्रक्चर, क्योंकि ये पब्लिक जो वर्क्स हैं, पब्लिक गवर्नेंस है, उससे रिलेटेड चीजें हैं। ओके, बात करते हैं आगे क्वेश्चन नंबर 10। क्वेश्चन नंबर 10 बात करता है कि इन फॉलोइंग एक्टिविटीज को कंसिडर करो। Spraying pesticides on the crop field, crop field के ऊपर पेस्टिसाइड्स छिड़कना। दूसरा, inspecting the crater of active volcanoes, तो एक्टिव वॉल्केनोज का जो क्रेटर है, क्या वो एक्टिव है, क्या उसमें से अभी वॉल्केनो इरप्ट हो रहा है, नहीं हो रहा है, इस सबको इन्वेस्टिगेट करना। Collecting breath samples of spouting whales of DNA for DNA analysis, तो वेल्स के ब्रेथ सैंपल्स लेना सो that उसका डीएनए एनालिसिस किया जा सके। ये तीन एक्टिविटीज आपको बताई गई है और बोला जा रहा है that at the present level of technology which of the above activities can be successfully carried out using drones. तो ड्रोन्स के थ्रू आप क्या क्या एक्टिविटीज कैरी आउट कर सकते हो, ये पूछा गया है। अब फिर क्या क्वेश्चन हो गया, पॉसिबिलिटी रिलेटेड क्वेश्चन। और मैंने आपको बताया science and tech में पॉसिबिलिटी की कोई सीमा ही नहीं है, क्या क्या कर सकते हो, सब कुछ कर सकते हैं। तो इसका सही आंसर होगा 1 2 3। ड्रोन्स के थ्रू आप इंसेक्टिसाइड्स को क्रॉप फील्ड में डाल सकते हो, ड्रोन्स के थ्रू आप जो क्रेटर्स हैं, वॉल्केनोज के जो क्रेटर्स हैं, उनके ऊपर से आप ड्रोन उड़ा के चेक कर सकते हो कि क्रेटर की अभी क्या स्थिति है, क्या इरप्शन हो रहा है। इसके अलावा डीएनए सैंपल्स, डीएनए एनालिसिस करने के लिए ब्रेथ सैंपल्स भी ले सकते हो वेल्स के, सब कुछ किया जा सकता है। ओके, तो इसलिए इसका आंसर 1 2 एंड 3 होगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है the experiment will employ a trio of spacecraft, मतलब तीन स्पेसक्राफ्ट लगने वाले हैं, flying in the formation in the shape of equilateral triangle. Equilateral triangle के फॉर्म में ये तीन स्पेसक्राफ्ट काम करने वाले हैं।
That has one, uh, that has sides 1 million kilometers, uh, long. मतलब एक साइड जो है दो स्पेसक्राफ्ट के बीच का डिस्टेंस जो है वो 1 मिलियन किलोमीटर्स का डिस्टेंस है, with laser shining between the craft. तो इनके बीच में लेजर एक शाइन कर रहा है, ठीक है। तो ये एक्सपेरिमेंट किससे रिलेटेड है? Voyager 2, New Horizon, LISA Pathfinder या इवॉल्व लीजा? तो इसका सही आंसर है डी, इवॉल्व लीजा। इवॉल्व लीजा में इस तरह से हो रहा है कि तीन स्पेसक्राफ्ट रखे गए हैं, ये दो स्पेसक्राफ्ट जिनको डॉटर स्पेसक्राफ्ट कहा जा रहा है और एक बड़ा स्पेसक्राफ्ट है जिसको मदर स्पेसक्राफ्ट कहा जा रहा है, ठीक है। ये इस तरह से इक्विलेटरल ट्रायंगल के फॉर्म में बनाए गए हैं, एक मिलियन किलोमीटर दूर इनको रखा गया है आपस में, ओके, और अर्थ के बाहर ऑर्बिट पे रखा गया है। एम क्या है इस इवॉल्व लीजा का कि यहाँ पे ग्रेविटेशनल वेव्स वगैरह का पता लगा पाए ये इवॉल्व लीजा, ओके। तो ये पूरा क्वेश्चन था अबाउट द एक्सपेरिमेंट, ओके, कि क्या स्पेस, कौन सा स्पेस एक्सपेरिमेंट या स्पेस प्रोग्राम से रिलेटेड ये पूरा प्रोग्राम है, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, question number 12, with reference to solar water pumps consider the following statement. तो सोलर वाटर पंप से रिलेटेड क्वेश्चन है। Solar power can be used for running surface pumps and not for submersible pumps. Solar power can be used for running centrifugal pumps and not for the ones with piston. तो सोलर पावर को आप, सोलर पावर से आप कौन-कौन से पंप्स को ऑपरेट कर सकते हो। अब देखो पंप्स के बहुत सारे टाइप्स होते हैं। एक पंप तो वो जो बेसिकली रनिंग वाला सरफेस पंप है और दूसरा वो जो सबमर्सिबल यानी कि अंडरग्राउंड है, डूबा हुआ है, पानी के अंदर है। तो आप क्या दोनों को यूज कर सकते हो, दोनों को यहाँ पे पावर दे सकते हो सोलर पावर के थ्रू? हाँ जी, दोनों को पावर दी जा सकती है। ऐसा नहीं कि सबमर्सिबल वाले को नहीं दी जा सकती, ऐसा नहीं है। तो पहला स्टेटमेंट गलत है। दूसरा स्टेटमेंट भी गलत है क्योंकि इसके थ्रू आप दोनों सेंट्रीफ्यूगल पंप हो या पिस्टन वाला पंप हो, दोनों को आप ऑपरेट कर सकते हो। दोनों ही यहाँ पे गलत ऑप्शन है, दोनों ही गलत स्टेटमेंट है, यानी कि आंसर होगा neither one and not two. Okay, बात करते हैं आगे 2019 के क्वेश्चंस देखते हैं। The word Denisovan is sometimes seen in news in media in reference to. तो देखो ये डेनिसोवन उसी साल में 2019 में ही द हिंदू में आया था, इसके ऊपर एक बहुत बड़ा आर्टिकल, इसकी कुछ खोज हुई थी, डिस्कवरी हुई थी। तो डेनिसोवन क्या है? कोई फॉसिल है किसी डायनासोर का, कोई अर्ली ह्यूमन स्पीशीज का टाइप है, नॉर्दर्न ईस्टर्न इंडिया में केव सिस्टम मिला है इस नाम का, या जियोलॉजिकल पीरियड है इंडियन कॉन्टिनेंट, इंडियन सब कॉन्टिनेंट की हिस्ट्री में। इसका सही आंसर है एन अर्ली ह्यूमन स्पीशी। तो डेन, जो डेनिसोवन है ये अर्ली ह्यूमन स्पीशी रहे हैं, इनकी डिस्कवरी बहुत पहले हो चुकी थी 2015 के आसपास। इसके बाद में इस टाइम पे कुछ नई खोजें यहाँ पे हुई थी, डिस्कवरीज हुई थी, इसीलिए ये न्यूज में था और इसीलिए क्वेश्चन पूछा गया डेनिसोवन्स के बारे में। तो it is basically species, early human species, okay, hominoid species ही है ये, okay. Question number 2, with reference to the recent developments in science, which one of the following statement is not correct? कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है? अब देखो जब भी इस तरह के क्वेश्चन दिखे ना, इसके आसपास डब्बा बना लेना, ठीक है, क्योंकि कई बार हमारी टेंडेंसी होती है गलत करने की। तो पहला स्टेटमेंट बोलता है functional chromosomes can be created by joining segments of DNA taken from cells of different species.
Pieces of artificial functional DNA can be created in laboratories. Pieces of DNA taken out from animal cell can be made to replicate outside a living cell in a laboratory. And चौथा है cells taken out from a plant and animal can be made to undergo cell division in laboratory petri dishes. तो ये चार ऑप्शन है, इनमें से क्या नहीं हो सकता है ये पूछा जा रहा है, क्या सही नहीं है, अभी तक हमने क्या अचीव नहीं किया है। तो देखो इसका पहला डी ऑप्शन देखो, सेल्स को प्लांट या एनिमल्स में से निकाल के आप उसको लैब्स में ग्रो कर सकते हो, उनका सेल डिवीजन करा सकते हो। हाँ जी ये सही है, इसी को हम बोलते हैं animal culture and plant culture, ठीक है, animal tissue culture and plant tissue culture, इसी को कहते हैं, ये सही है, ये हो सकता है, ठीक है। दूसरा, piece of DNA is taken from animal cell and can be replicated outside. तो हम एनिमल क्लोनिंग, आपने पढ़ा होगा इसके बारे में, एनिमल क्लोनिंग के बारे में। बेसिकली एक आ, किया भी गया है अभी तक, एक शीप जिसका नाम था डॉली, ठीक है, इसकी बेसिकली क्लोन बनाई गई, इसमें से एक सेल लिया गया, उस सेल को बाहर लेबोरेटरी में रेप्लिकेट करवाया गया और एकदम सेम डॉली की एक डॉटर बनाई गई और ये डॉटर एकदम सेम थी अपनी मदर जैसी। तो यहाँ पे इसको कहते हैं क्लोनिंग। ये क्लोनिंग की जा सकती है, हाँ जी ये की गई है हमारे पूरे वर्ल्ड में अभी तक, साइंस ने इतनी अचीव कर लिया, इतना चीज अचीव कर लिया। इसके अलावा बी ऑप्शन देखो, pieces of artificial functional DNA can be created in labs. तो लैब्स में क्या आर्टिफिशियल फंक्शनल डीएनए क्रिएट किए जा सकते हैं? हाँ जी किए जा सकते हैं, सही है ये भी, ठीक है। और ए ऑप्शन देखो, functional chromosomes can be created by joining segments of DNA taken from cells of different species. अब ये डिफरेंट स्पीशी दिक्कत हो गई, मतलब ऐसा हो सकता है कि एक पर्सन और दूसरे पर्सन के जो डीएनएज हैं उनमें आप चेंजेस कर सकते हो। जैसे मान लो एक पर्सन है, इसका ये डीएनए है, लेकिन इसके डीएनए में यहाँ पे दिक्कत है, यहाँ पे मॉडिफिकेशन अगर कर दें तो कोई डिसीज नहीं होगा, तो इसके इस डीएनए, इसके डीएनए का ये वाला पोर्शन काट के हम इस पर्सन के डीएनए को लगा सकते थे, ये हो सकता था जेनेटिक मॉडिफिकेशन में। लेकिन आप कह रहे हो कि ये ह्यूमन है, ह्यूमन में आप अगर पिग का, एनिमल का डीएनए लगाना चाहो तो क्या वो हो सकता है? नहीं, that is not possible till now, ठीक है, रिसेंट डेवलपमेंट्स में अभी तक ये पॉसिबल नहीं है। तो ए इसका गलत है, मतलब ए गलत ऑप्शन है, ए पॉसिबल नहीं है, इसीलिए नॉट करेक्ट पूछा है तो नॉट करेक्ट के हिसाब से ए ही सही आंसर होगा। ओके, बढ़ते हैं आगे। Question number three, RNA interferences. RNA interferences technology has gained popularity in the last few years. Why? क्यों आरएनए इंटरफेरेंसेस बहुत न्यूज में था? पहला कि ये जीन साइलेंसिंग थेरेपीज को डेवलप कर रहा है, इसको यूज किया जाता है इस जीन साइलेंसिंग थेरेपीज में। दूसरा, इसको कैंसर के ट्रीटमेंट की थेरेपीज में यूज किया जा सकता है, इसको हार्मोन रिप्लेसमेंट थेरेपीज में यूज किया जा सकता है और इसको क्रॉप प्लांट्स को प्रोड्यूस करने में वर्चुअल पैथोजन से रेजिस्ट करवाने में भी यूज किया जा सकता है। तो आरएनए इंटरफेरेंस के बारे में थोड़ा सा देखते हैं।
आरएनए इंटरफेरेंस टेक्नोलॉजी क्या है? एक ऐसी टेक्निक है जो पॉपुलर हुई है because of its use in gene silencing therapies. Basically अगर आपके बॉडी में इस तरह के जीन्स हैं जो कोई डिसीज कॉज कर सकते हैं, कैंसर हो गया या कोई भी ऐसा डिसीज कॉज कर सकते हैं, तो उनको साइलेंस करवाया जा सकता है। बेसिकली उस उस पर्टिकुलर जीन को सप्रेस किया जा सकता है। तो जीन साइलेंसिंग टेक्नोलॉजी का मतलब है कि यहाँ पे उस पर्टिकुलर प्रोटीन या उस पर्टिकुलर सेल को सिंथेसाइज नहीं होने दिया जाए, इनहिबिट कर दें हम उसके प्रोटीन सिंथेसिस को, टारगेट सेल्स के प्रोटीन सिंथेसिस को, ये किया जा सकता है आरएनए इंटरफेरेंस के थ्रू। तो बेसिकली जीन, जीन साइलेंसिंग क्या हो रही है कि वो जो सेल्स, जो दिक्कत वाले सेल्स हैं, जो खराब सेल्स हैं, डिफेक्टेड सेल्स हैं, डिसीज्ड सेल्स हैं, उनको आप उनकी प्रोटीन सिंथेसिस ना होने दो, तो उनको साइलेंस करा के बिठा दिया आपने। That can be done through RNA interference. तो ये पहला स्टेटमेंट जो था हमारा यहाँ पे वो सही हो जाता है, ठीक है। दूसरा स्टेटमेंट देखो, कैंसर्स को प्रिवेंट कर सकता है, कैंसर्स को ठीक कर सकता है बेसिकली, ठीक है, डिसीजेस वगैरह को ठीक कर सकता है, इसको ये सही है, है ना। आर डीएनए सेगमेंट वगैरह को आप यूज कर सकते हो इसमें। इसके अलावा आरएनए इंटरफेरेंस को आप क्रॉप्स को प्रोड्यूस करने में यूज कर सकते हो जिसमें आरएनए और डीएनए वायरसेस ना हो, ठीक है। तो इसमें आप रेजिस्टेंस बना सकते हो प्लांट्स को या क्रॉप्स को इन वायरसेस या इन डिसीजेस से। तीसरा है, ये बेसिकली इससे रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी बनाई जा सकती है जिसके थ्रू आप एक डीएनए सेगमेंट को दूसरे डीएनए सेगमेंट के साथ जोड़ सकते हो, ओके। तो ये बेसिकली अगर आप देखो तो यहाँ पे सेकंड स्टेटमेंट भी सही है और फोर्थ स्टेटमेंट भी सही है, थर्ड स्टेटमेंट सही नहीं है, हार्मोन रिप्लेसमेंट वगैरह इससे नहीं होता है, ओके। बेसिकली आरएनए इंटरफेरेंस से हार्मोन रिप्लेसमेंट थेरेपीज नहीं होती हैं। तो अगर सही आंसर देखोगे तो वन टू फोर इसका सही आंसर है, ओके, ऑलराइट। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, question number four. Which of the following are the reasons of occurrence of multi-drug resistance in microbial pathogens in India? तो आपने सुना होगा मल्टी ड्रग रेजिस्टेंस के बारे में, एंटीबायो, एंटीबायोटिक्स या एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस के बारे में आपने सुना होगा। बेसिकली क्या होता है कि जब हम, हम जनरली हम हमारे नॉर्मल जीवन में क्या होता है कि मान लो मुझे कोल्ड कफ हो गया, वायरल फीवर हो गया, मैं डॉक्टर के पास गई और डॉक्टर ने मुझे कुछ प्रिस्क्रिप्शन दिया, प्रिस्क्रिप्शन में मुझे कुछ दवाइयाँ प्रिस्क्राइब की गई, बोला कि तीन दिन तक आपको लेना है। एक दिन में मान लो मैं ठीक हो गई तो मैंने बाकी दो दिन जो है वो दवाइयाँ नहीं ली, तो एंटीबायोटिक जो डोज मुझे दिया गया था वो मैंने बीच में छोड़ दिया। या फिर मान लो मुझे कुछ भी फीवर वगैरह हुआ और मैंने जाके केमिस्ट से दवाई ले ली, केमिस्ट ने मुझे ज़बरदस्ती की एंटीबायोटिक्स प्रिस्क्राइब कर दी, एंटीबायोटिक्स मैं ले रही हूँ जिसकी मुझे ज़रूरत ज़्यादा है नहीं, लेकिन फिर भी मैं ले रही हूँ, तो बहुत सारी एंटीबायोटिक्स मैंने ले ली। अब इन सब के चक्कर में क्या होता है ना कि जब हमने पहले एंटीबायोटिक्स बहुत ज़्यादा ले ली या इरेगुलर तरीके से ले ली, तो बाद में जब हमें ज़रूरत है उन एंटीबायोटिक्स की किसी डिसीज़ को ठीक करने के लिए, हील करने के लिए, तब वो एंटीबायोटिक्स हमारी बॉडी पे काम करना बंद कर देती है, हमारी बॉडी उनसे रेजिस्टेंट हो जाती है। इसको बोलते हैं मल्टी ड्रग रेजिस्टेंट या एंटीबायोटिक एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस, ओके। तो अगर इंडिया में बात करें तो क्या रीजन है इसके? पहला है genetic predisposition of some people, क्या जेनेटिक रीजन से ऑटोमेटिक आपको मल्टी ड्रग रेजिस्टेंस हो सकता है। दूसरा है incorrect doses of antibiotic during to cause cure diseases. जैसे मैंने ये बताया ना कि तीन दिन का बोला था लेकिन एक दिन में हमने ठीक होके बंद कर दी दवाई, तो आपने इनकरेक्ट डोसेज लिए हैं, प्रॉपरली डोसेज नहीं लिए हैं एंटीबायोटिक्स के, वो एक रीजन हो सकता है क्या? एंटीबायोटिक्स को लाइव स्टॉक फार्मिंग में यूज करना, आप देखते हो कई सारे कैटल्स को एंटीबायोटिक्स दिए जाते हैं। अब ये मान लो कैटल हो गए या फिशेज हो गए, इन सबको एंटीबायोटिक्स दिए, ओके, लाइव स्टॉक हो गए, इन सबको एंटीबायोटिक्स दिए। अब जैसे मान लो काऊ को एंटीबायोटिक दिया और उसका असर उनके मिल्क में देखने को मिल रहा है, मीट में देखने को मिल रहा है, तो इसके कारण ह्यूमंस तक ये एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस पहुंच रहा है, ओके। इसके अलावा multiple chronic diseases in some people, तो क्रोनिक डिसीजेस के कारण क्या मल्टी, ये मल्टी ड्रग रेजिस्टेंस होता है? नहीं, ऐसा नहीं है। तो देखो यहाँ पे जेनेटिक रीजन से कोई मल्टी ड्रग रेजिस्टेंस आपको नहीं होता है, ठीक है, कोई क्रोनिक डिसीज के कारण नहीं होता है। ये होता है जब आप एंटीबायोटिक गलत तरीके से लेते हो या बहुत एक्सेसिवली लेते हो, या फिर लाइव स्टॉक फार्मिंग में जो एंटीबायोटिक्स का बहुत एक्सेसिव यूज हो रहा है उसके कारण भी। तो इसका सही आंसर होगा B two and three. Okay, question number five, question number five talks about Cas nine protein. ये कैस नाइन प्रोटीन किससे रिलेटेड है? ठीक है, ये मेंशन बहुत बार होता है न्यूज में, तो किससे रिलेटेड है? कैस नाइन प्रोटीन का फुल फॉर्म, फुल अगर आप नाम देखोगे तो इसका नाम है CRISPR Cas nine technology. CRISPR Cas nine technology क्या है? बेसिकली एक जीन एडिटिंग टेक्नोलॉजी है। मैंने बताया था ना आपको कि मान लो एक पर्सन है, उसका ये डीएनए है, ठीक है, और इस डीएनए में उसको समझ में आता है कि यहाँ पे इतना सा जो स्ट्रैंड है ना उसमें दिक्कत है, ठीक है, इसके कारण उसका जो बॉडी है उसमें कुछ जेनेटिक प्रॉब्लम है और इस जेनेटिक प्रॉब्लम के कारण उसको कुछ डिसीज हो रहा है, कुछ भी इशू है, ठीक है। तो क्या किया जा सकता है, क्रिस्पार कैस नाइन टेक्नोलॉजी को लेकर एक सिजर की तरह क्रिस्पार कैस नाइन टेक्नोलॉजी को यूज किया जा सकता है। इतना पार्ट डीएनए का काट लिया, इसको हटा दिया यहाँ से और कोई हेल्दी डीएनए का इतना पार्ट लाकर इधर लगा दिया, सो दैट जेनेटिक डिसऑर्डर यहाँ पे ना हो। तो जीन एडिटिंग टेक्नोलॉजी है ये, ठीक है। क्रिस्पार का फुल फॉर्म है clustered regularly interspaced short palindromic repeats, okay. तो ये एक जीनोम को ठीक करने की टेक्नोलॉजी है, ओके। कैस नाइन बेसिकली एक मॉलिक्यूलर सीजर के तौर पे काम करता है यहाँ पे। कैस नाइन प्रोटीन एक एंजाइम है जो बेसिकली डबल स्टैंडर्ड स्ट्रैंड्स जो हैं डबल हेलिक्स डीएनए के, उसको काट के उसको ठीक करता है, उसको आप हटा के दूसरा डीएनए लगा सकते हो। कैस नाइन एक बैक्टीरियल आरएनए गाइडेड एंडोन्यूक्लियस भी है, ठीक है। यहाँ पे बेस पेयरिंग को यूज किया जाता है कट्स वगैरह लगाने के लिए और दूसरे डीएनए को लगाने के लिए। तो कैस नाइन बेसिकली क्या है, एक सिजर की तरह काम करता है, जेनेटिक सिजर की तरह, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पे चार ऑप्शन है, molecular scissor used in targeting gene editing, दूसरा बायोसेंसर है, तीसरा है gene that makes plant pest resistance, and चौथा है herbicide substance synthesized in generally modified crops. तो बेसिकली इसका सही आंसर होगा ए, मॉलिक्यूलर सिजर की तरह काम करता है कि जीन्स जहां पे भी प्रॉब्लमेटिक हो रहे हैं उनको काट के दूसरे जीन्स लगा दे, ओके। तो कैस नाइन ये है। Question number six, डिसीजेस से रिलेटेड है, डिसीजेस से कई सारे क्वेश्चन आते हैं, आपको याद रखना है। पहला है क्वेश्चन यहाँ पे कि कौन सा क्वेश्चन जो स्टेटमेंट है वो करेक्ट नहीं है, नॉट करेक्ट पूछा गया है। Hepatitis B virus is transmitted much like HIV. Hepatitis B और एचआईवी का ट्रांसमिशन एक जैसा होता है। Hepatitis B unlike hepatitis C does not have vaccine, तो वैक्सीन नहीं है हेपेटाइटिस बी की। Globally the number of people infected by hepatitis B and C virus are several times more than HIV infected people. तो एचआईवी से जितने लोग इन्फेक्टेड हैं उससे ज्यादा लोग हेपेटाइटिस बी और सी से इन्फेक्टेड हैं। और चौथा है some of those infected with hepatitis B and C do not show the symptoms for many years. तो कई सारे लोग जो हेपेटाइटिस बी या सी है जिनको, उनको कई सालों तक अपने सिम्टम्स ही नहीं दिखते। अब इसमें से करेक्ट क्या नहीं है? करेक्ट नहीं है बी ऑप्शन। हेपेटाइटिस बी की वैक्सीन है, हेपेटाइटिस सी की वैक्सीन नहीं है। ओके, तो देखो हेपेटाइटिस क्या है, एक इन्फ्लेमेशन होता है लीवर में, तो ये लीवर को इन्फेक्ट करने वाला एक डिसीज है जिसमें इन्फ्लेमेशन होता है, वायरल डिसीज है, वायरस के कारण होता है, हेपेटाइटिस वायरस होता है, उसी के कारण ही वायरल डिसीज होता है। इसके अलावा ये जो लीवर इन्फेक्शन होता है इसको हेपेटाइटिस बी वायरस कॉज करता है। ओके, हेपेटाइटिस बी जो है ये ब्लड बॉर्न वायरस है, वायरस है और सेक्सुअली ट्रांसमिट होता है। जैसे एचआईवी भी क्या होता है, सेक्सुअली ट्रांसमिट होता है, वैसे ही हेपेटाइटिस बी भी सेक्सुअली ट्रांसमिट हो सकता है। ओके, तो काफी सिमिलैरिटी है। पहला ऑप्शन तो सही है कि दोनों का ट्रांसमिशन सेम होता है। इसके अलावा वैक्सीन हैं हेपेटाइटिस बी को प्रिवेंट करने के, लेकिन सी को प्रिवेंट करने के लिए नहीं है, इसीलिए सेकंड ऑप्शन गलत हो जाता है। थर्ड देखो यहाँ पे पढ़ो, some of those infected with hepatitis B and C do not show symptoms. बहुत लंबे समय तक कई सारे लोगों को सिम्टम्स ही नहीं होते, और ये भी सच है कि एचआईवी से ज्यादा जो इन्फेक्टेड लोग हैं वो हेपेटाइटिस बी और सी से इन्फेक्टेड हैं। ठीक है, लगभग 325 मिलियन पीपल हैं वर्ल्ड वाइड, जबकि एचआईवी से जो यहाँ पे इन्फेक्टेड हैं वो 9 टाइम्स बेसिकली इन्फेक्शन उनमें ज़्यादा होता है, लेकिन जो हमारे एचआईवी है उनसे रिलेटेड जो इन्फेक्शन है वो कम है than the hepatitis B and C. Okay, तो इसलिए इसका सही आंसर होगा बी। ऑलराइट, क्योंकि नॉट करेक्ट पूछा है। Question number 7, VoLTE and LTE के बीच में डिफरेंस पूछा गया है। तो देखो यहाँ पे LTE is long term evolution and VoLTE basically voice over long term evolution. LTE को हम 4G कहते हैं और वोल्ट जो है बेसिकली एडवांस्ड है एलटीटी का, एलटीई का भी, मतलब इसको आप 4G प्लस या 5G तक ले जा सकते हो। ओके, तो एलटीई पहला स्टेटमेंट देखो, LTE is commonly marketed as 3G and VoLTE is commonly marketed as advance 3G, ये गलत है। एलटीई जो है 3G नहीं है, 4G है। ओके, दूसरा स्टेटमेंट बोल रहा है LTE is data only technology and VoLTE is voice only technology, ये गलत है। एलटीई में क्या सिर्फ आप डाटा भेज सकते हो और वीओएलटीई में क्या सिर्फ आप वॉइस भेज सकते हो, गलत है। देखो वीओएलटीई जो है, वोल्ट जो है, इसमें आप डाटा और वॉइस दोनों भेज सकते हो, दोनों इक्वली काम करेंगे, एडवांस्ड वर्जन है। लेकिन एलटीई में भी आप डाटा और वॉइस दोनों भेज सकते हो, लेकिन जब डाटा चालू है तो आपको वॉइस क्लियरली नहीं आएगी, और अगर वॉइस चालू है तो डाटा क्लियरली नहीं आएगा। मतलब देखते थे ना पहले एक टाइम हुआ करता था जब आप कॉल पे लगे हो, ठीक है, कॉल यूज कर रहे हो, कॉलिंग यूज कर रहे हो, तो डाटा नहीं चलता था, ठीक है, आप इंटरनेट यूज नहीं कर सकते थे कॉल पे लगे हुए रहते हुए भी। और जब आप डाटा आपका चालू है, इंटरनेट चालू है, तो कॉल पे आवाज ढंग से नहीं आती थी, ये होता था एलटीई में। लेकिन दोनों चीजें ट्रांसमिट होती थी, वॉइस भी डाटा भी। ओके, तो इसीलिए इसका सही ऑप्शन होगा, सही आंसर होगा neither one and not two. Okay, तो ये आपको आई होप समझ में आया। बढ़ते हैं नेक्स्ट आगे के क्वेश्चन की तरफ। Question number eight is regarding the digital technologies A R and V R. ठीक है, तो मैं पहले आपको जरा दिखाती हूँ कैसी दिखती है ए आर और वी आर. ये है वर्चुअल रियलिटी। आई थिंक आपने कई सारे गेम्स वगैरह खेले होंगे वर्चुअल रियलिटी को देख देखते हुए, लेकर वर्चुअल रियलिटी को। इसमें क्या होता है कि जैसे मान लो ये एक पर्सन है, इसके सामने एक इस तरह का कुछ चश्मे जैसा ही कुछ लगा दिया जाता है। ये देखो, ये एक इक्विपमेंट है जो लगा दिया जाता है, और ये बिल्कुल जो एक्चुअल वर्ल्ड है ना, रियल वर्ल्ड, उससे कट ऑफ होकर दूसरी दुनिया में पहुंच जाता है इंसान वर्चुअल रियलिटी में। ऑगमेंटेड रियलिटी में आप हो, आसपास की चीजें आपको दिख रही है, लेकिन आप कई सारी डिजिटल चीजें भी देख पा रहे हो। जैसे आपने वो मूवी देखी होगी क्रिश, या कई सारी बॉलीवुड हॉलीवुड मूवीज देखी होंगी जिसमें ह्यूमंस जो हैं वो अपने हाथ से स्क्रीन चला रहे हैं, कोई कुछ नहीं है, हवा में कुछ नहीं है, लेकिन फिर भी वो स्क्रीन चला रहे हैं। ओके, इस तरह से स्क्रीन पे मार्क कर रहे हैं, कंप्यूटर चला रहे हैं इस तरह से अपने सामने, तो ये सब क्या है, ऑगमेंटेड रियलिटी है। ओके, जो आपने देखा होगा वो अभी बीच में एक गेम आया था पोकेमॉन गो, वो भी इसी ऑगमेंटेड रियलिटी पे था कि आप चलते जाओ चलते जाओ, आपको बोलेगा कि कहीं पे पोकेमॉन है तो उसको पकड़ना है। एक्चुअल में नहीं है, लेकिन वो ऑगमेंटेड रियलिटी में आपको दिख रहा है। तो आप रियल वर्ल्ड से कट ऑफ नहीं हुए हो, आप रियल वर्ल्ड में हो, लेकिन आपको एक्चुअल वर्चुअल रियलिटी भी वहां पे दिख रही है। ओके, तो देखो ये डिफरेंस है। अब देखो स्टेटमेंट देखो, ऑगमेंटेड रियलिटी में बेसिकली ऑगमेंटेड रियलिटी में a simulated environment is created and the physical world is completely shut down. तो एक सिमुलेटेड एनवायरनमेंट क्रिएट किया जाता है और फिजिकल वर्ल्ड बिल्कुल शट डाउन हो जाता है। क्या ऐसा होता है ऑगमेंटेड रियलिटी में? नहीं, ऐसा वर्चुअल रियलिटी में होता है। अगर यहाँ पे वर्चुअल रियलिटी होता ना तो ये सही होता, अभी ये गलत है। वर्चुअल रियलिटी में आप बाहर के पूरे वर्ल्ड से कट ऑफ हो जाते हो और एक सिमुलेटेड एनवायरनमेंट, एक आपको जो गाइड किया हुआ एनवायरनमेंट, आप उसको ही देखने लगते हो, सिर्फ आपको वही ध्यान रहता है। जैसे अगर आपने वर्चुअल रियलिटी के गेम्स खेले होंगे कि भाई वो होते हैं ना कई सारे रोलर कोस्टर राइड्स वाले वर्चुअल गेम्स वगैरह होते हैं, तो आपने अपनी आंखों पे वो वर्चुअल रियलिटी वाला इक्विपमेंट लगा दिया और आपको लग रहा है कि आप एक रोलर कोस्टर पे हो, आप चिल्लाते हो, आप गिरते हो, आप इस तरह से चीजें करते हो। आप एक्चुअल में रियल वर्ल्ड से कट ऑफ हो चुके हो, आपको एक सिमुलेटेड एनवायरनमेंट में रखा जा रहा है, वो वर्चुअल रियलिटी है, ऑगमेंटेड रियलिटी नहीं है। तो ये फर्स्ट स्टेटमेंट गलत। दूसरा statement, in virtual reality images generated from the computers are projected into real life objects और सराउंडिंग। ये गलत है, ये वर्चुअल रियलिटी नहीं है, ऑगमेंटेड रियलिटी की बारे में बताया जा रहा है। तो ऑगमेंटेड रियलिटी में क्या होता है कि आप एक्चुअल में रियल वर्ल्ड में ही हो, रियल लाइफ में ही हो, लेकिन आपके कंप्यूटर ने कुछ चीज़ें प्रोजेक्ट की जिसको आप रियल वर्ल्ड में यूज कर पा रहे हो। तो वर्चुअल चीज़ें हैं रियल वर्ल्ड में, ठीक है। वर्चुअल रियलिटी में देखो, वर्चुअल रियलिटी में क्या होता है कि पूरा वर्चुअल वर्ल्ड है, वर्ल्ड ही पूरा का पूरा वर्चुअल है, ठीक है। लेकिन ऑगमेंटेड रियलिटी में क्या है कि आपका फिजिकल वर्ल्ड है, रियल वर्ल्ड है, ठीक है, फिजिकल रियल वर्ल्ड है, लेकिन इसमें कुछ वर्चुअल एलिमेंट्स डाल दिए हमने, ठीक है। तो ये वर्चुअल एलिमेंट्स जो है ये आपके रियलिटी को ऑगमेंटेड रियलिटी बनाते हैं। तो ये सेकंड स्टेटमेंट वर्चुअल रियलिटी के बारे में नहीं, ऑगमेंटेड रियलिटी के बारे में होना चाहिए था। दोनों स्टेटमेंट गलत है, वन और टू, तो उस हिसाब से देखो तो ये भी गलत और ये भी गलत। अब देखते हैं थ्री और फोर में। तो augmented reality allows individuals to be present in the world and improve the experience using the camera of a smartphone और पीसी। तो ऑगमेंटेड रियलिटी आपको बोलता है कि आप यहीं रहो, इसी वर्ल्ड में रहो, लेकिन आपका एक्सपीरियंस हम और अच्छा बढ़ाना चाहते हैं स्मार्टफोन और पीसी को यूज करते हुए। ये सही है। Virtual reality closes the world, virtual reality world को बिल्कुल क्लोज कर देता है और इंडिविजुअल को किसी तीसरे ही इमर्सिव एक्सपीरियंस में ले जाता है, तो ये भी सही है। थ्री एंड फोर ऑप्शन आर सही, okay, three and four option are correct here, alright. तो देखो जरा वर्चुअल रियलिटी के बारे में अगर जानना है ज्यादा तो कंप्यूटर जनरेटेड सिमुलेशन होता है, ठीक है। ये इस तरह से कंप्यूटर जनरेटेड सिमुलेशन है। यहाँ पे एक सिमुलेटेड एनवायरनमेंट क्रिएट किया जाता है वर्चुअल रियलिटी में, ओके। और यहाँ पे आपको थ्री डी वर्ल्ड में ले जाया जाता है, अलग ही वर्ल्ड में जो एक्चुअल वर्ल्ड से बिल्कुल अलग है। तो वर्चुअल रियलिटी में आप देखते हो ट्रेनिंग के लिए, एजुकेशन के लिए, साइंस के लिए, एंटरटेनमेंट पर्पज के लिए आजकल यूज हो रही है। ऑगमेंटेड रियलिटी जो है इसमें कंप्यूटर से आपने कुछ प्रोजेक्ट किया है रियल वर्ल्ड में, रियल लाइफ में, ओके, स्मार्टफोन और पीसी के थ्रू। तो बेसिकली आप फिजिकल एनवायरनमेंट में ही हो, रियल एनवायरनमेंट में ही हो, लेकिन आपने कुछ वर्चुअल एलिमेंट्स ऐड कर दिए किसमें, ऑगमेंटेड रियलिटी में, ओके। तो ये दोनों डिफरेंस है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Consider the following statement about digital signature. Digital signature के बारे में क्वेश्चन है, क्या है सही इसमें से? ये एक इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड है that identifies the certifying authority issuing it. तो देखो ये एक इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड है जो ये बताता है कि किसने इसको इशू किया है। नहीं, ये नहीं है, ये डिजिटल सर्टिफिकेट की बात हो रही है। अगर ये स्टेटमेंट के बारे में अगर देखो तो ये डिजिटल सर्टिफिकेट की बात हो रही है कि डिजिटल सर्टिफिकेट में क्या होता है कि आपको एक डिजिटल सर्टिफिकेट दिया गया है, एक सॉफ्ट कॉपी है जिसमें साइन वगैरह भी जो की हुई है वो दिखाती है कि ये कौन, किस पर्सन ने इशू किया है आपको सर्टिफिकेट। जो डिजिटल साइन है वो रिकॉर्ड नहीं है, वो रिकॉर्ड का ऑथराइजेशन करती है, रिकॉर्ड को ऑथेंटिफाई करती है डिजिटल सिग्नेचर। अपने आप में डिजिटल सिग्नेचर कोई रिकॉर्ड नहीं है। दूसरी चीज, it is used to serve as proof of identity of an individual to access information of server on the internet. मान लो इंटरनेट पे आपको कोई भी चीज़ चाहिए, इंटरनेट पे आपको कोई भी सर्वर पे कोई एक्सेस चाहिए, इन्फॉर्मेशन चाहिए, तो उसके लिए आपको अपना आईडी कार्ड देना पड़ता है या कोई सर्टिफिकेट देना पड़ता है। आपकी साइन से ये इंफॉर्मेशन या ये सर्वर आपको एक्सेस नहीं मिल जाता। तो ये अगेन डिजिटल सर्टिफिकेट की बात हो रही है सेकंड स्टेटमेंट में भी, डिजिटल सिग्नेचर की बात नहीं हो रही।
थर्ड में डिजिटल सिग्नेचर की बात हो रही है। An electronic method of signing an electronic document and ensuring that original content is unchanged. तो आप बेसिकली साइन कर रहे हो इलेक्ट्रॉनिकली किसी डिजिटल फॉर्मेट पे, किसी डिजिटल सर्टिफिकेट पे, ये चेक करने के लिए कि जो ओरिजिनल कंटेंट है वो अनचेंज्ड रहे। तो ओरिजिनल कंटेंट पे कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। अभी आजकल क्या हो गया, अमेजन वगैरह भी आप अमेजन से भी डिलीवरी लेते हो तो वो आपसे साइन कराते हैं, वो डिजिटल सिग्नेचर कराते हैं। उनके पास एक टैब रहता है या एक मोबाइल रहता है, वहाँ पे आपको बोलते हैं कि आप साइन कर दो, इस तरह से जैसे मैं यहाँ पे साइन कर रही हूँ, तो ये मैं अपनी साइन कर सकती हूँ डिजिटली वहाँ पे। ओके, तो ये इलेक्ट्रॉनिक साइन है, ना ये रिकॉर्ड है किसी तरह का, ना ही ये कोई ऐसा आइडेंटिटी प्रूफ है। ओके, तो इसका सही आंसर होगा सी, थ्री ओनली। ओके, बढ़ते हैं आगे, question number ten. In the context of wearable technology, which of the following tasks are accomplished by wearable technologies or devices? तो wearable technology या wearable devices के थ्रू आप क्या-क्या कर सकते हो? पहला, आप किसी भी पर्सन की लोकेशन आइडेंटिफाई कर सकते हो, बिल्कुल कर सकते हो, जीपीएस वगैरह के थ्रू आप कर सकते हो। आजकल तो आ गई ना स्मार्ट वॉचेस, स्मार्ट वॉचेस के थ्रू आप किसी की भी लोकेशन ट्रेस कर सकते हो। दूसरा, आप किसी के भी स्लीप मॉनिटर कर सकते हो, स्मार्ट वॉचेस में ये भी है। इसके अलावा आप किसी हियरिंग इम्पेयर्ड पर्सन को असिस्ट कर सकते हो वियरेबल टेक्नोलॉजी। जैसे आप देखते हो ना आजकल वो वियरेबल टेक्नोलॉजी में कान की डिवाइसेस आते हैं जिसमें आपको हियरिंग असिस्टेंस मिलता है। अगर कोई कम सुनता है या ऊँचा सुनता है तो उसके लिए हियरेबल, अ, एड्स आते हैं, वो यूज कर सकते हो। ये सब वियरेबल टेक्नोलॉजीज में आता है। तो इसका सही आंसर होगा डी की ये तीनों काम किए जा सकते हैं वियरेबल डिवाइसेस के थ्रू। ओके, देन देखो question number eleven. Recently, scientists observed the merger of giant black holes billions of light years away from the Earth. What is the significance of this observation? इसी टाइम पे जब ये क्वेश्चन आया था उसी के पहले एक, अ, ब्लैक होल वगैरह को डिस्कवर किया गया था। तो क्या इसकी इंपॉर्टेंस है? ब्लैक होल अगर हमने डिस्कवर किया, इंपॉर्टेंस क्या है? उस टाइम पे जब ये ब्लैक होल डिस्कवर किया था तब हमने ग्रेविटेशनल वेव्स को डिटेक्ट किया था। तो उस टाइम का न्यूज था ये करंट अफेयर से रिलेटेड कि हमने ग्रेविटेशनल वेव्स को भी डिटेक्ट किया है इन ब्लैक होल्स के साथ में, ये इंपॉर्टेंस है। ओके, और ये ग्रेविटेशनल वेव्स के बारे में अल्बर्ट आइंस्टाइन जो कि एक महान साइंटिस्ट रहे हैं, इन्होंने बहुत पहले लगभग 1916 में ही हमें प्रिडिक्ट करके बता दिया था कि there are gravitational waves in the space. Okay, तो ये ग्रेविटेशनल वेव्स को हम डिटेक्ट कर सकते हैं ब्लैक होल्स के थ्रू, और ये अल्बर्ट आइंस्टाइन ने बताया था अपनी थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी में। ओके, ऑलराइट, देन बात करते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। 2018 के क्वेश्चंस शुरू करते हैं। Consider the following phenomena. Light is affected by gravity, the universe is constantly expanding, matter warps its uh, surrounding space and time. Which of the above are predictions of Albert Einstein's general theory of relativity often discussed in media? तो अभी अभी हम अल्बर्ट आइंस्टाइन के बारे में बात कर रहे थे, है ना, ग्रेविटेशनल वेव्स के टाइम पे, तो उसी से रिलेटेड क्वेश्चन है कि जो अल्बर्ट आइंस्टाइन की थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी है उसमें क्या-क्या चीज़ें क्लेम की गई हैं कि क्या लाइट, अ, ग्रेविटी से अफेक्ट होती है। हाँ जी, ये चीज़ क्लेम की गई है अल्बर्ट आइंस्टाइन के थ्रू। दूसरा, यूनिवर्स एक्सपांड कर रहा है, कॉन्स्टेंटली एक्सपांड कर रहा है, ये भी सच है। और थर्ड भी सच है कि मैटर जो है अपनी स्पेस टाइम से, अ, स्पेस टाइम को रैप करते हुए चलता है। तो तीनों स्टेटमेंट सही है, इसका आंसर होगा D, one, two and three.
क्वेश्चन नंबर टू, यहाँ पे देखो, which of the following pairs of terms sometimes seen in news versus context और टॉपिक आर करेक्टली मैच्ड। तो यहाँ पे आपको बताना है ये जो टर्म है और कॉन्टेक्स्ट है ये आपस में कौन कौन से सही मैच्ड है। पहला है Belle two experiment, artificial intelligence, blockchain technology, digital crypto currency, CRISPR Cas nine, particle physics. अब देखो ब्लॉकचेन और क्रिप्टो करेंसी मैंने स्टार्टिंग में बताया था ना, इस तरह का एक क्वेश्चन आया था 2018 के क्वेश्चन है ये। तो क्रिप्टो करेंसी इस ब्लॉकचेन के ऊपर काम करती है, ये तो बिल्कुल सही है, है ना, मतलब सेकंड स्टेटमेंट सही है, इस हिसाब से ये वाला गलत। क्रिस्पार कैस नाइन के बारे में अभी हमने बात करी, क्रिस्पार कैस नाइन क्या है, जीन एडिटिंग टेक्नोलॉजी है, जेनेटिक एडिटिंग टेक्नोलॉजी है, है ना, ये कोई पार्टिकल फिजिक्स से रिलेटेड नहीं है। तो थर्ड ऑप्शन गलत हो जाता है, थर्ड गलत मतलब ये भी गलत, ये भी गलत, आंसर तो आ गया हमारे पास बी। लेकिन बेले टू एक्सपेरिमेंट आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से रिलेटेड है क्या? नहीं, ये रिलेटेड नहीं है इससे, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से रिलेटेड नहीं है, ये काफी कुछ पार्टिकल फिजिक्स से रिलेटेड है बेले टू। ओके, तो इसलिए इसका आंसर होगा बी टू ओनली। ऑलराइट, बढ़ते हैं आगे। Consider the following statement. Earth की मैग्नेटिक फील्ड के बारे में क्वेश्चन है, तो earth magnetic field has reversed every few hundred thousand years. Earth की मैग्नेटिक फील्ड बार बार चेंज होती है, ये सही स्टेटमेंट है। अभी तक हंड्रेड्स ऑफ टाइम्स अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड शिफ्ट हुई है, शफल हुई है। पहले जो नॉर्थ पोल था वो साउथ पोल हो गया, साउथ पोल नॉर्थ पोल हो गया। ऐसा हर कुछ सालों में, थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स में ये चीज रिपीट होती है, ये सही स्टेटमेंट है। दूसरा स्टेटमेंट है, when the earth was created more than 4000 million years ago, there was 54% oxygen and no carbon dioxide. तो देखो सेकंड स्टेटमेंट बोल रहा है कि जब अर्थ 4000 मिलियन ईयर्स अगो जब बना था, क्रिएट हुआ था, उस टाइम पे हमारे अर्थ पे 54% ऑक्सीजन थी, कार्बन डाइऑक्साइड थी नहीं। उल्टा बोला जा रहा है, उस टाइम पे ऑक्सीजन बिल्कुल नहीं थी, कार्बन डाइऑक्साइड थी, ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड था, मीथेन थी, ये सारी गैसेस थी, ठीक है, बहुत बाद में ऑक्सीजन वगैरह आया है। ऑलराइट, इसके बाद when living organism originated they modified the early atmosphere of earth. जब नए नए ऑर्गेनिज्म निकल कर आए तब उन्होंने अर्थ के एटमॉस्फेयर को मॉडिफाई किया। क्यों? देखो जब यहाँ पे नए लिविंग ऑर्गेनिज्म वगैरह आए तो इन्होंने कार्बन डाइऑक्साइड वगैरह को, पहले क्या हुआ, पहले तो प्लांट्स वगैरह आए, प्लांट्स वगैरह जो लिविंग ऑर्गेनिज्म आए इन्होंने क्या किया, यहाँ पे ऑक्सीजन डेवलप करना शुरू किया फोटोसिंथेसिस वगैरह के थ्रू। तो ऑक्सीजन डेवलप करने के साथ क्या हुआ कि ऑक्सीजन के साथ हमारा अर्ली एटमॉस्फेयर में चेंजेस आने लगे, हमारा कार्बन डाइऑक्साइड कम होने लगा, ऑक्सीजन बढ़ने लगा, ठीक है। तो ये चेंजेस आए। फिर दूसरे लिविंग ऑर्गेनिज्म आए जो ऑक्सीजन को इनहेल करते थे, कार्बन डाइऑक्साइड एक्सहेल करते थे, तो एटमॉस्फेयर में चेंजेस हुए हैं शुरुआती लिविंग ऑर्गेनिजम्स के आने से। ओके, तो इस हिसाब से देखो तो फर्स्ट स्टेटमेंट तो सही है, सेकंड स्टेटमेंट गलत है क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड था ऑक्सीजन नहीं था, और थर्ड स्टेटमेंट भी सही है। इस हिसाब से देखो तो सी ऑप्शन सही है, वन एंड थ्री। ओके, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
Question number 4, consider the following, birds, dust blowing, rain, wind blowing. ये चार चीजें हैं, इन चारों में से कौन-कौन सी चीजें ऐसी हैं जो प्लांट डिसीजेस को स्प्रेड करती हैं? तो देखो प्लांट डिसीजेस तो बर्ड्स भी स्प्रेड करती हैं, डस्ट ब्लोइंग भी स्प्रेड करती है, रेन्स भी और विंड ब्लोइंग भी, चारों ही चीजें जो हैं प्लांट्स के डिसीजेस को स्प्रेड करती है एक से दूसरी तरफ, ठीक है। ये ऐसे भी समझ सकते हो कि जो भी सीड्स के डिस्पर्जल में हेल्पफुल होते हैं, ठीक है, सीड्स का डिस्पर्जल में जो भी हेल्पफुल हैं वो सब प्लांट्स के डिसीजेस को भी डिस्पर्स बेसिकली स्प्रेड करते हैं। जैसे बर्ड्स की बात करें तो बर्ड एक प्लांट से बेसिकली सीड को या जो भी उसका नेक्टर है वो सब लेकर फिर दूसरे प्लांट पे जाती है, दूसरे क्रॉप पे, तो वहाँ से सीड को ले जाके दूसरे के प्लांट के सीड पे रखना, दूसरे के प्लांट के फ्लावर पे रखना उसको, यहाँ से सीड डिस्पर्सल हुआ और इसी के साथ यहाँ पे प्लांट का जो डिसीज है वो भी स्प्रेड हो सकता है। डस्ट भी सेम करती है, रेन भी और विंड भी सेम करती है। तो 1 2 3 4 चारों ऑप्शन करेक्ट है। Okay, next question, question number 5 is about genetic modified mustard. Genetically modified mustard develop in India, इसके बारे में आपको सही स्टेटमेंट बताना है। पहला, GM mustard has the genes of soil bacterium that give the plant the property of pest resistance to a wide variety of pest. तो GM mustard, genetically modified mustard, क्या इसमें जो यहाँ पे जीन्स इसको दिए गए सॉइल बैक्टीरियम के, क्या वो इसलिए दिए गए कि ये पेस्ट रेजिस्टेंट बने? नहीं, इसके लिए नहीं दिए गए थे। क्यों नहीं दिए गए थे मैं बताती हूँ, ठीक है। तो पहला स्टेटमेंट गलत है। दूसरा, GM mustard has the genes that allow the plant cross pollination and hybridization. तो प्लांट का क्रॉस पॉलिनेशन और प्लांट का हाइब्रिडाइजेशन के लिए जीएम मस्टर्ड को जीन्स दिए गए हैं, इसका ये अलाउ करता है क्रॉस पॉलिनेशन और हाइब्रिडाइजेशन, ये सही है, ठीक है। तीसरा स्टेटमेंट है, GM mustard has developed jointly by IARI Punjab agriculture university. ये स्टेटमेंट फिर से गलत है। इसमें देखो अलग-अलग लोग इन्वॉल्व हैं, डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक वगैरह भी इन्वॉल्व हैं, तो ये पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी तो कहीं से कहीं तक इसमें नहीं है इन्वॉल्व। तो इस हिसाब से सही आंसर होता है बी, टू ओनली। जरा इसके बारे में देखते हैं जीएम मस्टर्ड के बारे में। जीएम मस्टर्ड जो है इसमें सॉइल बैक्टीरियम के जीन्स डाले गए थे, लेकिन वो डाले गए थे इसीलिए सो that hybridisation proper हो सके, ना कि पेस्ट रेजिस्टेंट बनाने के लिए इसको, ठीक है। इसके अलावा दो जीन्स इसमें डाले गए, बार्नेस और बर्स्टार। ओके, बारस्टार और बार्नेस, इसमें दो जीन्स डाले गए। इनका एम था कि क्रॉस पॉलिनेशन हो सके और हाइब्रिडाइजेशन हो सके मस्टर्ड में, सेल्फ पॉलिनेशन वगैरह भी हो सकता है इस मस्टर्ड में। अभी तक सेल्फ पॉलिनेशन ही हो रहा था, लेकिन क्रॉस पॉलिनेशन हाइब्रिडाइजेशन हो सके so that better yield better effectivity मिले। ओके, अच्छा, इसके अलावा दिल्ली यूनिवर्सिटी और साथ में डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी ने मिलकर इसको डेवलप किया जीएम मस्टर्ड को, ना कि पंजाब यूनिवर्सिटी या पंजाब का कोई कॉलेज ने। ओके, दिल्ली यूनिवर्सिटी और डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक इसमें इन्वॉल्व था। ओके, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number six. Question number six says Which of the following leaf modification occurs in the desert areas to inhibit water loss? तो वाटर लॉस को खत्म करने के लिए या वाटर लॉस को रोकने के लिए कौन-कौन से लीफ मॉडिफिकेशन डेजर्ट एरियाज में प्लांट्स में होते हैं? आपने देखा होगा प्लांट्स में जो डेजर्ट्स, अ, डेजर्ट्स होते हैं, सॉरी डेजर्ट में जो प्लांट्स होते हैं वहाँ पे आप देखते हो कैक्टस आपको मिलता है, एकदम ऐसे थॉर्नी से प्लांट्स मिलते हैं, ऐसे श्रंक से उनकी लीव्स होती हैं, ठीक है। लीव्स तो आपको ऑटोमेटिक दिखती ही नहीं है, थॉर्न्स आपको बहुत ज़्यादा दिखते हैं, ठीक है, और ऐसे फ्लैशी से, अ, आपको प्लांट्स दिखते हैं। उनकी जो कोटिंग होती है अबव कोटिंग बहुत ही ऐसी ऑयली सी ग्रीसी सी होती है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको देखने को मिलती है डेजर्ट्स में, ओके। तो इसमें बोला गया कि लीफ मॉडिफिकेशन कैसे होते हैं। देखो हार्ड एंड वैक्सी लीव्स देखने को मिलती है डेजर्ट में, हाँ जी। टाइनी लीव्स भी देखने को मिलती है, हाँ जी। थॉर्न्स देखने को मिलते हैं लीव्स की जगह, हाँ जी। तीनों चीजें देखने को मिलती है डेजर्ट्स में लीव मॉडिफिकेशन के फॉर्म में, ये तीनों सही है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि डेजर्ट में ऑलरेडी पानी की कमी होती है, मॉइस्चर की कमी होती है। अगर ये ऐसी ऐसी बड़ी बड़ी लीव्स यहाँ पे डेजर्ट में भी होंगी तो यहाँ पे डेजर्ट में ये लीव्स का जो सरफेस एरिया है वो बहुत बड़ा होगा, और सरफेस एरिया अगर बड़ा होगा तो इसमें से इवेपोरेशन भी ज़्यादा होगा। इवेपोरेशन ज़्यादा होगा तो प्लांट के पास जो थोड़ा बहुत बचा हुआ पानी है वो भी इवेपोरेट हो जाएगा, तो प्लांट जिंदा कैसे रहेगा, मर ही जाएगा। तो इसीलिए ऐसी, अ, लीव्स ना होके इस तरह की लीव्स होती हैं, thorny, fleshy, hard, waxy leaves होती हैं, सो दैट यहाँ से इवेपोरेशन कम से कम हो। ओके, बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन नंबर 7 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 7 एक कहानी जैसे है, ठीक है, एक फैंटेसी लाइफ आप स-, समझ लो, वैसा एक कहानी है कि देखो समझना, when an alarm of your smartphone rings in the morning you wake up. आपका अलार्म बजा, आप उठे, आपका जैसे ही अलार्म बजा आपने उसको टैप किया, अलार्म को स्विच ऑफ किया, तो वैसे ही जैसे ही आपने स्टॉप किया अलार्म को, वैसे ही आपकी बाथरूम में जाके आपका गीजर शुरू हो जाता है, गीजर से गर्म पानी आना शुरू हो जाता है। गीजर के सामने स्मार्ट मिरर है, इस स्मार्ट मिरर पे आपका वेदर दिख रहा है और ये दिख रहा है कि आपके ऊपर की जो ओवरहेड टैंक है, जो टंकी है, उसमें कितना पानी बचा है। इसके अलावा आप ग्रोसरीज निकालने जाते हो फ्रिज में से, वहाँ पे भी एक अप-, अपडेट है कि भाई ग्रोसरीज इसमें से निकाल ली तो ग्रोसरीज बाकी बची नहीं है, तो ऑटोमेटिकली आपकी फ्रिज में ऐसा सिस्टम है जो ऑटोमेटिकली ग्रोसरीज ऑर्डर कर देता है आपके लिए। ओके, इसके अलावा जब आप घर से बाहर निकलते हो, आप अपना डोर बस लॉक करते हो, जैसे ही डोर लॉक करते हो वैसे ही सारे lights, fans, geyser, AC machine सब ऑटोमेटिकली स्विच ऑफ हो जाता है। इसके अलावा जैसे ही आप घर जा, अपने ऑफिस जाते हो, आप अपनी your car warn you about the traffic congestion, आपकी ट्र-, कार में ऑटोमेटिकली ये सिस्टम आ जाता है कि इस रूट से नहीं इस रूट से जाओ क्योंकि इस रूट पे ज़्यादा ट्रैफिक आपको मिलेगा। तो आपको अल्टरनेटिव रूट भी आपकी कार का ही अंदर का सिस्टम एक बता रहा होता है। ये सब कुछ, ये मैसेज वगैरह कि आप अगर लेट हो रहे हो तो आपके ऑफिस में एक मैसेज भेजना कि हम लेट हो जाएँगे, ये सारा ऑटोमेटेड सिस्टम जो है, ये टेक्नोलॉजी, ये कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी जो इमर्ज हो रही है किस सिनेरियो को दिखा रही है? क्या ये बॉर्डर गेटवे प्रोटोकॉल को दिखा रही है, क्या ये इंटरनेट ऑफ थिंग्स को दिखा रही है, क्या ये इंटरनेट प्रोटोकॉल या क्या वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क को दिखा रही है?
ये है एग्जाम्पल इंटरनेट ऑफ थिंग्स का। मतलब सारी जो भी आपकी थिंग्स हैं आपके घर में, आपकी जितनी भी मशीन्स आप यूज कर रहे हो, वो सब इंटरनेट के थ्रू कनेक्टेड है, एक नेटवर्क में बंधे हुए हैं। अगर एक चीज में कुछ होता है तो दूसरी चीज उसके साथ अफेक्ट होती है। जैसे आपने अलार्म क्लॉक को बंद किया, उसी के साथ आपका गीजर शुरू हो गया, तो ये इंटरनेट ऑफ थिंग्स है। दो मशीन आपस में कम्युनिकेट करें यूजिंग इंटरनेट। अगर आप, आपकी कार चल रही है, आपकी कार को रूट पता है कि ये वाले रूट से जाने वाले हैं, उस रूट पर ट्रैफिक है, तो आपके जीपीएस ने ऑटोमेटिकली आपको बता दिया कि इस रूट से नहीं इस रूट से जाओ, आपका जीपीएस आपको गाइड कर रहा है। तो ये सारी चीजें आपस में कनेक्टेड हैं, that is internet of thing. Okay, तो ये क्वेश्चन आया था, अ, 2018 में। उसके अलावा एक और क्वेश्चन है, in which of the following areas GPS technologies can be used. GPS technology कहाँ कहाँ पे यूज हो सकती है? देखो अगेन ये पॉसिबिलिटी बेस्ड क्वेश्चन है और मैंने बताया science and tech में कोई पॉसिबिलिटी का अंत नहीं है, तो पॉसिबिलिटी वाले आंसर्स ऑलमोस्ट 1 2 3 सारे ही होते हैं। फिर भी देख लेते हैं, जीपीएस टेक्नोलॉजी क्या मोबाइल फोन्स में यूज हो सकती है? बिल्कुल हो सकती है, आप कर ही रहे हो। बैंकिंग ऑपरेशंस में भी यूज होती है और पावर ग्रिड्स को कंट्रोल करने में भी यूज होती है, सभी जगह यूज होती है जीपीएस टेक्नोलॉजी, इसीलिए इसका आंसर होगा 1 2 and 3। Alright, question number 9, WannaCry, Petya, Eternal Blue ये क्या है? ये बहुत ही कॉमन, बहुत ही इजी क्वेश्चन था उस टाइम पे। वानाक्राई, पेटिया और एटर्नल ब्लू क्या है? ये साइबर अटैक्स थे, ठीक है। उस टाइम पे साइबर अटैक्स हो रहे थे। वानाक्राई, पेटिया का तो अभी तक चल रहा है, स्पाईवेयर था बेसिकली ये, तो इसके ऊपर तो अभी तक सुप्रीम कोर्ट कुछ ना कुछ यहाँ पे आदेश देता रहता है। तो पेटिया भी साइबर अटैक था और एटर्नल ब्लू भी एक साइबर अटैक था। Okay, question number 10, three D printing has application in which of the following. Three D printing को कहाँ कहाँ पे यूज कर सकते हैं? Again a possibility based question कि कहाँ कहाँ पे इसका यूसेज पॉसिबल है। तो साइंस में तो सब कुछ पॉसिबल है, तो अगर आप क्वेश्चन को पढ़ोगे नहीं तो भी आप आंसर दे सकते हो जनरल कॉमन सेंस से, लेकिन आई वुड नॉट से कि बिल्कुल पढ़ो मत, पढ़ो और फिर कंफर्म करके आंसर दो। तो देखो यहाँ पे कॉन्फेक्शनरी आइटम्स बना सकते हो थ्री डी प्रिंटिंग से, बिल्कुल। बायोनिक ईयर्स बना सकते हो, बिल्कुल। ऑटोमेटिव इंडस्ट्रीज का यूज हो सकता है, बिल्कुल। रिकंस्ट्रक्टिव सर्जरीज कर सकते हो, डाटा प्रोसेसिंग टेक्नोलॉजीज में यूज कर सकते हो, सब जगह यूज कर सकते हो। तो इसका आंसर होगा 1 2 3 4 5। Okay, next question, identity platform Aadhaar provides an open application programming interface, what does it imply? तो बेसिकली, uh, जो आधार है, आधार एक ऐसा प्लेटफॉर्म है, आइडेंटिटी प्लेटफॉर्म, जिसमें ओपन एप्लीकेशन प्रोग्रामिंग इंटरफेस लग रहा है। इसका क्या मतलब है? It can be integrated into any electronic device and online authentication using iris is possible. क्या इसका सही आंसर होगा, समझते हैं। तो देखिए, अ, आधार जो बेसिकली आधार आइडेंटिटी प्लेटफॉर्म है, इसमें क्या आप इसको दूसरे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस के साथ इंटीग्रेट कर सकते हो? बिल्कुल इंटीग्रेट कर सकते हो। आधार आजकल हर जगह इंटीग्रेट हो रहा है। और दूसरा, क्या इसमें ऑनलाइन ऑथेंटिकेशन आइरिस, आपकी आंख के थ्रू ऑथेंटिकेशन होता है, आपका स्कैन किया जाता है ना, आइरिस बायोमेट्रिक डाटा भी लिया जाता है। तो दोनों यहाँ पे सही स्टेटमेंट है, both 1 and 2 would be the correct options. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
Question number 12, IRNSS, Indian regional navigation satellite system से रिलेटेड क्वेश्चन है। आई आर एन एस में 3 सैटेलाइट्स होती हैं जियो स्टेशनरी और चार स्टेशनरी, चार सैटेलाइट्स होती हैं जियो सिंक्रोनस। क्या ये सही ऑप्शन है? ये सही है। 7 सैटेलाइट्स हैं बेसिकली हमारे इंडियन नेविगेशन सिस्टम में, 7 सैटेलाइट्स हैं, 4 हैं जो जियो स्टेशनरी हैं, तीन हैं, अ, सॉरी, तीन हैं जो जियो, अ, स्टेशनरी हैं और 4 हैं जो जियो सिंक्रोनस हैं। इसके अलावा आई आर एन एस जो है ये पा-, 5500 स्क्वायर किलोमीटर का एरिया कवर करता है क्या इंडिया के आसपास? नहीं, ये इंडिया को कवर करता है और इंडिया के आसपास 1500 स्क्वायर किलोमीटर का एरिया भी कवर करता है ये, ठीक है। तो इतना एरिया 5500 नहीं 1500 है। इसके अलावा इंडिया की अपनी खुद की सैटेलाइट नेविगेशन सिस्टम है जो फुल ग्लोबल कवरेज होने वाला है 2019 तक। तो क्या हमने ऐसी कोई डेडलाइन रखी थी, अभी तक बन गया है क्या ऐसा कोई फुल कवरेज वाला कोई सैटेलाइट नेविगेशन सिस्टम? ऐसा नहीं है, कोई हमने डेडलाइन नहीं रखी थी कि बाय द मिडिल ऑफ 2019 हम ये फुल कवरेज कर लेंगे, ऐसा कुछ नहीं है। ओके, तो यहाँ पे ये सेकंड और थर्ड स्टेटमेंट गलत है, इस हिसाब से only one is the correct statement, only one is the correct option. Okay, 13 question देखो, पीएसएलवी और जीएसएलवी के बीच में क्वेश्चन है, डिफरेंस पूछा गया है। PSLV launch satellite useful for earth resource monitoring and GSLV is use for communication satellite. बिल्कुल सही। देखो पीएसएलवी का मतलब है polar satellite launch vehicle, GSLV का मतलब है geosynchronous, uh, satellite launch vehicle. PSLV जो है ना वो कोई भी सैटेलाइट को लो अर्थ ऑर्बिट में डालती है। लो अर्थ ऑर्बिट में अगर कोई सैटेलाइट डल रही है तो वो ज्यादा से ज्यादा क्या काम कर सकती है, अर्थ को ऑब्जर्व करने का काम कर सकती है, है ना। तभी यहाँ पे इसको डाला जा रहा है, तो अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट्स इसको कह सकते हो, मॉनिटरिंग अर्थ रिसोर्सेज को ऑब्जर्व करना, ये काम कर सकती है। जीएसएलवी जो है ये हायर ऑर्बिट्स में 3600 किलोमीटर की हाइट पे जाके हायर ऑर्बिट्स में सैटेलाइट्स को प्लेस करती है, जो कि जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट्स होती हैं, ठीक है। जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट्स जो होती हैं ये कैसी सैटेलाइट्स होती हैं जो एकदम स्टेशनरी रहती हैं, कभी भी देखो एक ही जगह पे दिखेंगी। ये जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट्स जीएसएलवी के थ्रू हायर ऑर्बिट्स में प्लेस की जाती हैं और इनका काम होता है कम्युनिकेशन को ईजी बनाना, कम्युनिकेशन को फैसिलिटेट करना, ठीक है, क्योंकि जितनी ऊपर सैटेलाइट होगी उतना उसका कवरेज एरिया बड़ा होगा। ओके, जैसे मान लो ये अर्थ है, अर्थ पे यहाँ लगाओगे तो ये इतना सा कवरेज होगा, लेकिन ऊपर लगाओगे तो ये पूरा का पूरा अर्थ कवरेज हो जाएगा, है ना। तो इसी तरह से कम्युनिकेशन सैटेलाइट्स भी काम करती हैं। तो इसीलिए पीएसएलवी जो है वो अर्थ रिसोर्सेज को ऑब्जर्व करने के सैटेलाइट लॉन्च करता है और जीएसएलवी कम्युनिकेशन वाली, ये सही है। सेकेंड स्टेटमेंट है satellites launch by PSLV appear to remain permanently fixed. जो पीएसएलवी सैटेलाइट्स लॉन्च करता है वो क्या परमानेंटली फिक्स्ड दिखती हैं? ऐसा नहीं है, ये जीएसएलवी वाली की बात हो रही है। जीएसएलवी वाली जो सैटेलाइट्स होती है वो जियो सिंक्रोनस होती है, तो आप कभी भी कहीं पे भी देखो वो आपको एक ही जगह पे देखने को मिलेगी, पर्टिकुलर लोकेशन पे, पर्टिकुलर टाइम पे, सेम पोजीशन पे देखने को मिलेगी जीएसएलवी वाली सैटेलाइट्स, ना कि पीएसएलवी वाली सैटेलाइट्स। इसके अलावा थर्ड स्टेटमेंट क्या है, GSLV mark three is a 4 stage launch vehicle. GSLV mark three जो है हमारा देश का सबसे भारी, सबसे बढ़िया, सबसे ऊंचे लेवल वाला लॉन्च व्हीकल है। तो G S L V Mark three जो है इसके थ्रू हमने चंद्रयान वगैरह भेजा था। G S L V Mark three में तीन स्टेजेस हैं, ना कि चार स्टेजेस हैं। तीन स्टेजेस कौन सी है? पहली है सॉलिड, दूसरी है लिक्विड और तीसरी है क्रायोजेनिक इंजन वाली, ठीक है। तो चार स्टेज नहीं है, तीन स्टेजेस हैं इसमें। तो ये थर्ड स्टेटमेंट भी गलत हो जाता है। इसका मतलब कि only one is correct, first statement ही सही है, A is the right option. तो इतने ही थे हमारे क्वेश्चंस 2018 से 2022 के बीच। लगभग लगभग 11 से 15 क्वेश्चन हर बार आ रहे हैं हमारे यूपीएससी प्रीलिम्स में फ्रॉम science and tech. इसीलिए आई वुड हाईली रिकमेंड कि science and tech को आपको बिल्कुल भी मिस आउट नहीं करना है। स्टैटिक को भी कवर करो और करंट अफेयर्स को मेजरली कवर करो। And that was all. Thank you for watching. I think, I hope that this video, this lecture, this session was very helpful for you. And अगर कोई भी डाउट हो प्लीज कमेंट डाउन, नीचे आप कमेंट कर सकते हो and I'll, uh, try to resolve them all. Okay, so that was all. Thank you for watching and have a very good day.